हलो फ्रेंड्स शानु हेर दोस्तो आज आप सुनेंगे क्राइम थ्रिलर और सस्पेंस से भरपूर कहानी दोस्तो ये कहानी तक्रीबन 14 घंटे लंबी है और इतनी लंबी वीडियो अलाउड नहीं है अप्लोड करना इसलिए मैं इस कहानी को दो पार्ट्स में डिवाइट कर आज आप इसका फर्स पार्ट सुनेंगे बहुत ही जल्द इसका सेकेंड पार्ट अप्लोड हो जाएगा चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी सोमवार 19 जनवरी जालानी बिग बॉस पहुँचा बार में उल्लू बोल रहे थे केवल बार से दूर एक कोने की टेबल पर एक लड़का लड़की अगल बगल यूँ बैठे थे जैसे दाउन लगता या होसला जोर मारता तो वहीं गुत्थम गुत्था हो जाते दोनों के सामने बेर के गिलास थे जिनकी तरफ उनकी कोई खास तवज्जो नहीं जान पड़ती थी वो बार में पहुचा और स्चूर पर जम गया बार में उसके सामने पहुचा ये सर वो बोला जालानी ने उतर नहीं दिया उसने बार के पिछवाड़ी में बाजू के बंद दर्वाजे पर निगाँ डाली वो दर्वाजा कैसा है वो बोला क्यूं पूछते हैं साहब भाई ये एकदम बंद हॉल है ऐसी जगा कस्चमर्स के सेफटी के लिए निकासी का कोई दूसरा दर्वाजा होना चाहिए इसलिए सोचा की वैसा दर्वाजा पीछे टॉइलेट्स के बाजू में है ये ओफिस का दर्वाजा है प्रोप्राइटर के ओफिस का हाँ आप कल भी आये थे क्या क्यूं भाई किसी बार में रोज आने पर कोई पाबंदी है क्या मेरा मतलब है कल तो आपको ऐसे सवाल पूछने ना सूझे ये नहीं सूझे मजाप कर रहे हैं हाँ ओर्डर बोलिए बात में पहले प्रोप्राइटर से मिलने का है प्रोप्राइटर बीजी है तेरे को क्या मालूम वो बोला मेरे को अभी नहीं थोड़ा टैम पहले फिर क्या वांदा है अभी फारीख हो गया होगा पन देख भीडू, जालानी तनिक करकर स्वर में बोला, तेरा काम ओर्डर लेना है और ओर्डर सर्व करना है, जाके बोल मैं जालानी, एक्सप्रेस का रिपोर्टर इधर है और खाली दो मिनट उससे बात करना मांगता है, वो मिलने को नक्की बोलेगा तो मैं शिकायत नहीं करू समझा, बुन बुनाता हुआ बार्मेन आफिस के दर्वाजे पर पहुँचा और उसे खोल कर भीतर दाखिल हुआ, जब वो वापिस बाहर निकला, तो शेक मुनीर उसके साथ था, वो बार की अपनी तरफ जालानी के सामने पहुँचा, बार्मेन परे ही ठिटक गया, फिर प्रुदरी ठेरा नैपकिन से गिलास चमकाने में मगन हो गया, अब क्या है, शेक मुनीर अप्रसन भाव से बोला, आपका सवाल बताता है कि आपने मुझे पहचाना है, जलानी शांती से बोला, यार, तुम तो पीछे ही पढ़ गए हो, मैं खाली दो मिनट लूँगा, वो कन्फ्यूजन क्लियर करना चाहता हूँ, करो, पुलिस का कहना है कि कतल बारा और साड़े बारा के बीच में हुआ था, पोस्मार्टम की रिपोर्ट से इस बात की तस्दीक हुई है, एक गवान गोली चलने की आवास बारा बीस पर सुनी थी, इसलिए कतल का वक्त और भी प गयान में, जो कि अखबारों में भी चपा है, पुलिस को बताया था कि ये जगा, जो बार है, लेकिन जिसे आप समधान्त लोगों की प्राइवेट क्लब कहना पसंद करते हैं, बंद होने से जरा भी पहले, इतने टोन हालत में केकी मिस्त्री यहां से रुक्सत हुआ था, क तो आपका जाना पहचाना था, और जो बार बंद होने पर आपके साथ ही यहां से रुक्सत हुआ था, और आप दोनों ने केकी मिस्त्री को बेहोशी की हालत में बाहर, फुट पार्थ पर लोड़का पाया था, हाँ, आपके बार का क्लोजिंग टाइम तो रात एक बज़े है केकी मिस्त्री कतल होने के लिए? कतल होने के लिए नहीं, शेक मुनीर एतराज भरे लहजे से बोला, अपनी बेवकोफी से बाई एकसिडेंट जान से हाथ धोने के लिए, जान से जाने के लिए, मरने के लिए, बारा बेस पर यहां से थोड़ी दूर, बोनी जादव के फ बढ़ाया और फिर लापरवाही से बोला ऐसा कोई रूल नहीं है कि बार का क्लोजिंग टाइम से पहले बंद नहीं किया जा सकता सरकारी रूल ये है कि क्लोजिंग टाइम के बाद बार ना खुला रहे ये नहीं कि पहले बंद ना हो जाए आप ये कहना चाहते हैं कि आपका ये बार शनिवार रात को क्लोजिंग टाइम से पहले बंद हो गया था हाँ एक घंटा पहली उस रोज धंदा बिल्कुल ठंडा था इसलिए मैंने बार एक घंटा पहले बंद कर दिया था बारा बजी हाँ कहते हैं मौत और ग्राहक का कोई भरोसा नहीं होता कभी भी आ सकती है नीचे वाला रूप सी नाम का बार भी अपना ही है कोई एक आद आ भी जाता तो उधर चला जाता लिहाज़ा एक दिन के लिए वो कॉम्प्रोमाइस कर लेता कि वो संभरांथ लोग नहीं था क्या मतलब आप ही कहते हैं कि ये एक हाई क्लास प्राइविट क्लब जैसा हाई क्लास लोगों का संभरांथ लोगों का बार है यार तुम तो बाल की खाल निकाल दे हो शेक मुनिर चिट कर बोला इतनी बाते इसलिए कह रहे हो कि मैंने एक बार एक घंटा पहले बंद करा दिया ये नहीं सोचते कि अच्छा किया बंद कर दिया ना करता तो वो केकी मिस्तरी और पीता और फिर जैसे बाहस बेहोश पड़ा मिला था कोई बड़ी बात नहीं कि वैसे मरा पड़ा मिलता तो आपने उसके खातिर बार एक घंटा पहले बंद किया नहीं इसलिए किया कि कोई ग्राहक नहीं था और आने की उमीद नहीं थी दो तो थे ना वो ने जादव तक तक बिल चुकता कर चुका था और केकी को बोल गया था कि बार बंद हो रहा था वो क्लोजिंग टाइम से पहले बार बंद किये जाने पर एतरास करता तो ऐसा कोई एतरास करने लायक होशो हवास में था कहा वो आपने अपने बयान में ये भी कहा था कि आप मरने वाले के एम्प्लॉयर से फुल हाउस के प्रोप्राइटर शाह नवास खान से वाकिफ थे इसलिए आपको केकी का लिहास आया था हाँ कैसे वाकिफ है आप शाह नवास खान से क्योंकि वो आपका हम पेशा है और जादभाई है दोस्त है जिगरी है गुड अपने जिगरी की बात पर यकीन लाएंगे जनाब किस बात पर? इस बात पर की केकी पी कर बेहोश हो जाने जितनी पीने वाला शक्स नहीं था नहीं होगा इसका ये मतलब किधर है कि जो काम किसी ने पहले कभी नहीं किया वो उसे अब भी नहीं करेगा बजा फरमाया आपने लेकिन ये हकीकत भी तो सामने आई है कि जो नशा उसे था, वो शराब का नहीं था तो किस बात का था? ड्रग का ड्रग का? कौन से ड्रग का? S जैसी नाम के ड्रग का ये क्या बला है? गोली होती है सफेद रंग की 200 रुपे की एक आती है बहुत नशा करती है शराब के साथ जुगल बंदी हो तो बहुत ही ज्यादा नशा करती है शेक मुनिर सननाटे में आ गिया तो ये वज़ा थी केकी की नशे में बदहाली की जो सफेद गोली बोनी जादव ने उसे केकी के ड्रिंक पे मिलाने के लिए दी थी वो बेहोशी की दवा की गोली नहीं थी किसी मौडर्ण नशे की गोली थी बोनी जादव ने उसे धोके में रखा धोका दे चुकने के बाद भी उसे हकीकत नहीं बताई ऐसी हकीकत जिससे ये अकबार वाला वाकिफ था तुम्हें कैसे मालुम? प्रत्यक्ष्ट है वो बोला क्या? यही कि वो किसी ड्रग के नशे में था? है मालुम किसी तरीके से? किस तरीके से? छोड़िये जनाब अकबार वाले नियूस के अपने साधन किसी को नहीं बताते था तो क्या हुआ? ड्रग्स का नशा करने लगा होगा? आपके जिगरी का ये भी दावा है कि ड्रग्स का नशा करने वाला कोई शक्स उसकी मुलाजमत में नहीं रह सकता और ना ही उससे छुपा रह सकता है अब मैं इस बारे में क्या कह सकता हूँ? हो सकता है उसने हाल ही में वो सबक सीखा हो हो सकता है वो पहला ही मौका हो जबकि उसने ऐसा कोई ड्रग ट्राइ किया हो अच्छा हाँ शायद इसलिए उसका वो बुरा हाल हुआ क्योंकि उसे खुद अंदाजा नहीं होगा कि ऐसे किसी नशे की गोली उसके पेट में जाकर जहां पहले ही विसकी भरी थी क्या गुल खिला सकती थी हो तो सकता है शेक मुनीर की जान में जान आई तो परसो रात आप लोग जब बोनी जादव के फ्लैट पर पहुंचे थे तो साथ में कोई लड़की नहीं थी क्या कैसे होगी क्योंकर होगी मैं कल ही नहीं बोला की फ्लैट से आती जनाना चीको की आवाजे सुनी गई थी ये भी मैं कल ही बोला कि वो आवाजे टीवी में से निकल कर आ रही थी टीवी से क्यों निकल रही थी कोई प्रोग्राम आ रहा था कोई ड्रामा आ रहा था उसमें कोई किरदार थी वो चीखने वाली लड़की आपने वहाँ पहुँशते ही टीवी चालू क्यूं किया था? ऐसे ही कोई खास वज़ा नहीं थी बंद क्यूं किया था? क्यूंकि चीखती लड़की का जो प्रोग्राम आ रहा था वो मेरे को जचा नहीं था और लगता था कि होश में आने लगा था जब चलाया तो फूल फॉल्लियूम पर क्यूं चलाया? मैंने नहीं चलाया वो पहले से ही फूल वॉल्लियूम पर था आपके पास हर बात का जवाब है क्यूं नहों? जो जवाब सच्चा होता है उसे कहीं ढूणने जाना पड़ता है क्या गोलियां कितनी चली थी क्या वाहियात सवाल है अरे पुलिस ने स्चेट्मेंट इशू की है तुम लोगों ने चापे में चापा है हर किसी को मालुम है कि दो गोलियां चली थी जो कि लाश में धसी पाई गई थी उस इमारत में रहते कुछ गवाहों का कहना है कि उन्होंने तीन गोलियां चलने की आवाज सुनी थी पागल है साले, पीनक में होंगे जरूर यही बात होगी पीनक में नहीं होंगे तो रात की उस घड़ी नीन में होंगे है ना? हाँ आप कब तक मौकाई वारदात पर ठेहरे थे? पुलिस के पहुँशने तक पुलिस के जिक्र पर एक बात ध्यान में आई पुलिस को फोन गोलियों और जनाना चीकों की आवाज सुन कर एक पडोसी ने किया बोनी जाधव ने क्यूं नहीं किया जिसके साथ मरने वाले की कतित धिर्गा मुश्टी की वज़ा से वो हाथसा हुआ था और जिसका की मौकाई वारदात पर फ्लैट में था आपने फोन क्यूं नहीं किया जो वारदात के चश्मदीद गवा थे? हम घबरा गए थे घबरा क्या गए थे? सकते में आ कए थे अपने सामने मरे पड़े केकी को देख कर कितनी ही देर तो हमें लगा था कि हम भी सदमे से मरने वाले थे फिर जब तक हम सदमे से उबरे तब तक पुलिस वहां पहुँच भी चुकी थी पुलिस यानि कि एक सब इंस्पेक्टर और एक हवलदार हाँ इंस्पेक्टर का नाम तो मुझे याद है कि गोखले था हवलदार का नाम मुझे नहीं मालूम मुझे भी नहीं मालूम उन लोगों ने आपको चले जाने दिया चले नहीं जाने दिया भेश दिया फिर तो आपको खबर नहीं होगी कि बात में साधे कपड़ों में दो पुलिस वाले वहां और पहुंचे थे। नहीं, मुझे खबर नहीं। क्या वहां कोई लड़की नहीं थी। भीडू, एक बात बता मेरे को। शेक मुनीर फिर चड़कर बोला। मैंने तेरे को मुझे लगा लिया। बावजुद पुलिस की हिदायत के कि चापे वालों से कोई बात नहीं करनी थी। तेरे को मुझे लगा लिया। तो तू अब मेरे को उल्लू बनाएगा। एक ही बात दस-दस बार पूछेगा और बात का तब पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक अपनी मर्जी का जवाब नहीं निकलवा लेगा। सौरी बोलता है सौरी वो क्या है कि लड़की की बात बार मेरे जहन में इसलिए आती है क्यूंकि मेरे को मालुम हुआ है कि वो फ्लैट बोनी जादव का रेजिडंस नहीं रेजिडंस तो सायन में है ठाय है। ठिया, अयाशी का अड़ा, चोकरी बाजी का ठिकाना, अरे, क्या बोलता है बीडू, जो कोई ऐसा बोला, जरूर उसको बोनी जादव से कोई खुनस होएंगा, कोई नोजवान एश करता है, मस्ती मारता है, बढ़िया लाइफ एंजॉय करता है, तो लोग बाग उससे रश्क करते हैं, और फिर उसकी बाबत, उल्टा सीधा बोल कर भडास निकालते हैं, हो सकता है, अब तसली हो गई क्या, मैं जाए अपने आफिस में, एक आखरी बात और प्लीस, वो भी बोलो, कल मैंने सवाल किया था, कि आप बदरिनात नाम के किसी शक्स को जानते थे, तो आपन जवाब इंकार में दिया था, याद आया, हाँ, कल मुझे मालूम नहीं था, कि पीछे काउंटर के सिरे के करीब, वो जो बंद दर्वाजा है, उसके पीछे आपका आफिस था, तो जिस शक्स के साथ, आप दस मिनट अपने आफिस में बंद रहे, क्या ये मुम्किन है कि आ आप उसको जानते ना हो, क्या मतलब, नौ दस से लेकर नौ बेस तक, काले सूट वाला वो शक्स, आपके साथ, आपके आफिस में बंद रहा था, इतना अर्सा तो उस शक्स को जान जाने के लिए भी काफी होता, जिससे पहले कभी ना देखा जाना हो, फिर भी आपने कहा, कि आप उसे नहीं जानते थे, ऐसा क्यूं, शेक मुनीर गट बढ़ाया, उसके दिमाग की चर्की तेजी से घूमी, भीडू, तेरे भेजे में जाला, वो बोला, जी, अपना सवाल याद कर, क्या पूछा था तूने मेरे को, याद है मेरे को, क्या पूछा था, मैंने मुनी जादव को, या केकी मिस्त्री को जानते थे, वैसे किसी बदरीनाथ को भी जानते थे क्या, और मैं बोला था, मैं किसी बदरीनाथ को नहीं जानता था, अप ये कहना चाहते हैं, कि कल जIS काले सूट वाले से आपने 10 मिनट, अपने आफिस में मुलाकात की थी, उसका नाम बदरीनात नहीं था। यहीच कहना चाहता हूं मैं। लेकिन मुझे पक्का मालुम हुआ है कि उस शक्स का नाम बदरीनात है। भिडू तेरा कच्छा पक्का तू जाने। आप उसे किस नाम से जानते हैं। शेक मुनिर फिर गट बढ़ाया। क्या उसे जीत सिंग का ना जीत सिंग वो बोला। कैसे जानते हैं। जानता नहीं हूं, खाली कल ही जाना था। कैसे, क्या चाहता था वो। बार के धंदे के बारे में जानना चाहता था, कि उधर उसके क्या गुंजाईश थी। ओ, वो भी बार खोलना चाहता था। वो नहीं, उसका कोई पैसे वाला वाकिफकार जो बार खोलता तो उसे मैनेजर रखता एक जीत सिंग तारदेव के सूपर स्चोर में पड़ी डकैती का मुल्जिम भी बताया जाता है वो कोई और जीत सिंग होगा जीत सिंग एक आम नाम है दस भेडूओं का हो सकता है क्या आप शुरू से इस धंदे में है अरे मैंने कल ही बोला था कि मैंने ये नवा बार खोला है धंदे में आप फिर भी हो सकते है नहीं धंदा भी नवा पकड़ा है पहले क्या करते थे पीजा पारलर चलाता था किधर इधर मुंबाई में ही भई और किधर? मेरा मतलब है मुंबई में किधर? माटूंगा में. वो क्यों बंद कर दिया? मेरे को ये धन्दा पसंद. आपका मतलब है कि एका एक पसंद आने लगा था क्या? यही चमशले. एक डिबबा करके भेडू भी माटूंगा में पीजा पारलर चला था पर असल में फैंस था. फैंस क्या होता है? चोरी के माल की खरीद फरोग करने वाले को कहते हैं. तो मैं तेरे को चोरी के माल की खरीद फरोग करने वाला लगता है क्या? लगते तो नहीं. पंड हो सकता है. गोद में बैट के दाड़ी मूनता हूँ. सॉरी. तो आप इधर के ऐसे किसी प कैसे होईगा, वो इतना बड़ा इलाका है, उपर से आज कल तो पिज़ा पारलर साला घर घर गली गली चलता है, सही फर्माया, मैंने तो सही फर्माया भीडू, अभी तेरा फर्माना मुकमल हुआ या नहीं, हो गया, जालानी हसा, नौकरी कर ली मैंने अपनी, अब बैर्मेन को भी नौकरी करने दे, ओर्डर बोल, अभी नहीं, वज़ा, किधर जाने का है, लौट के आउंगा, आना, पंड सवाल पूछने ना आना, ताकीद है, मैं इस से ज्यादा मू नहीं लगा सकता तेरे को, खास मेरे को, किसी चापे वाले को, मैं याद रखूंगा, स्चोल से उदरता जालानी बोला, शुक्रिया, वो वहाँ से रुकसत हो गया, डिबा अपने आफिस में आ उसने कोनिया मेस पर टिका ली, आखे बंद कर ली, और हाथों में माथा थाम लिया, वो मामला जो निपट भी चुका बताया जा रहा था, वही अब उसे खौफ जदा करने लगा था, जालानी के सवाल सुनने में आम और मामुली लगते थे, वो ऐसे थे, तो उसकी मंशा उ वो डिबा हो सकता था, जो कि असल में पिज़ा पारलर की ओट में फैंस का धंदा चलाता था, अब उसके सामने सवाल ये था, कि क्या अब भी उसे जालानी की बाबत बड़ा बटाटा से बात करना चाहिए था, या नहीं, वो बड़ा बटाटा से खौफ खाता था, उसे अ पहले क्यों नहीं बोला, बड़ा बटाटा की जगा, उसने बोनी से बात करने का फैसला किया, उसने ढून कर उसका मुबाइल नमबर निकाला, जो कि उसने उसे परसुर रात तारदेव थाने में मौजूद की केदारान दिया था, उसने उस नमबर पर कॉल लगाई, तक का बोनी जादव की आवाद सुनाई थी, कौन है? मैं शेक मुनीर बोलता है, बिग बॉस से, क्या मांगता है? अरे, बोनी बाबा, ये तुने मेरे को किस जहमत में फसाद या? क्या? मेरे को मालूम था तू छोकरी बास था, मालूम था कि दारू बास था, पर नहीं मालूम था की ड्रग बास भी था, क्या बकता है? पर सो रात इधर चो सफेद गोली तुने मुझे केकी मिस्त्री के ड्रिंक पे मिलाने को दी थी, और बोला था, वो बेहोशी की दवा थी, वो बेहोशी की दवा किधर थी? वो तो, वो तो S.J.C. करके हिलोईन जैसे नशे की गोली थी वो गोली तेरे पास पहले से थी, तो तू लेता ही होगा ना? केकी को छोकरी को देखके, जादू के जोर से तो तेरे पास नहीं आ गई? दोसरे तरफ खामोशी चागई, अरे भीडू, लाइन पर है की नहीं? कौन बोला ऐसा? बोनी जादव ने पूछा, छापे का एक भी हुआ? वो नहीं बताया, बोला अकबार वाले ऐसी जानकारी का अपना जरिया किसी को नहीं बताते, उसे ये बात नहीं मालूम हो सकती, बराबर मालूम थी, तुक्का लगाया, खाली ड्रग्स बोला होता तो मान लेता, पर वो तो ड्रग्स का नाम भी बोला, स्टेसी, फि जिक्र नहीं करने का है, फिर आवास आई, पोस्मार्टम की रिपोर्ट जारी हो चुकी है, उसमें एस्टेसी का कोई जिक्र नहीं है, उसकी लाश उसके सगे वाले टावर ओफ साइलेंस पर मिलते ही लख भी आए थे, और अभी तक उसका कुछ भी नहीं बचा होगा, अब दुनिया की कोई ताकत नहीं साबित कर सकती कि मरने से पहले केकी स्चेसी के नशे में था, पोस्मार्टम करने वाले डॉक्टर को तो मालूम होगा ना, अरे उसी ने तो सर्टिफिकेट बनाया, पर मालूम तो होगा, सर्टिफिकेट जारी कर चुकने के बाद जो उसे उसकी कोई कीमत नहीं, वैसे भी उसकी मजाल नहीं हो सकती इस बाबत मुझ खोलने की, काहे, पचास अजार रुपे लिए उसने पोस्मार्टम रिपोर्ट में से एस्टेसी का सिक्र गायब करने के, ओ, घबराने का नहीं है, बड़ा बटाटा सब सेट किया, वारदात वाल बिल्डिंग में गवा खुसर खुसर करते हैं, अरे, जब पुलिस भी सेट है तो उनकी खुसर खुसर को कौन सुनेगा, वो चापे वाला भी भीडु सुना ना, खाली एक, उसे भी पता नहीं कोई और काम क्यों नहीं है, पता नहीं कौन बोला कि कुछ गडबर, तु नाम बोल उसका, जालानी, पच्चा कौन सा है, एक्सप्रेस, कोई वांदा नहीं, बड़ा बटाटा उसे भी सेट करेगा, क्या तु बात करेगा इस बाबत बड़ा बटाटा से, हाँ, फिर ठीक है, कट कर, डिपे ने रिसेवर क्रेडिल पर रखा और चैन की सांस ली, जो बात वो बड़ा बटाटा को बोलने से हिचक रहा था, वो अब उसे बोनी जादब के जरिये मालूम होती, बढ़िया, जालानी तार देव थाने पहुचा, इंस्पेक्टर गोविलकर अपने आफिस में मौजूद था, जालानी ने उसका अभिवादन किया, गोविलकर ने सेर उ पूछा, पोस्मार्टम की बाबत पता करने आया था, क्या पता करना है, मैंने कल ही बोला था, कि वो महज एक फॉर्मेलिटी थी, हो गया क्या, हाँ हो गया, रिपोर्ट भी पहुँच गई इधर, कोई नई, कोई अनोकी, कोई चौंकाने वाली बात नहीं निकली उसमें, म यूसी वाली क्या बात है, आपने तो कल ही घोशना कर दी थी, कि ऐसा कुछ नहीं निकलने वाला था, हाँ, कुछ नहीं निकला, खाली तस्दीक हुई, प्रोसीजर मुकमल हुआ, कि मरने वाले की गोली लगने से जान गई थी, और आपका काम आसान हुआ, क्या, कोई लीप देख सकता हूँ, क्यूं, मेरी जुबान पर एत्बार नहीं किया, जालानी खामोश रहा, गोविलकर ने दरास में से एक लिफावा बरामत किया, उसमें से एक तै किया हुआ कागस निकाला, और उसे सीधा करके जालानी के सामने डाल दिया, उसके उस एक्षन नहीं, रिप रिपोर्ट में कोई पेच वाली बात होती, तो वो इतनी आसानी से उसे कभी नहीं दिखाता, फिर भी एक सरसरी निगा उसने रिपोर्ट पर डाली, कुछ नहीं रखा था रिपोर्ट में, जो रखा था, वो तो गायक किया जा भी चुका था, एक बात तो निश्चित थी, कि पोस्ट मार्टम रिपोर्ट के साथ हुई, हेरा फेरे में गोविलकर भी शामिल था, वरना एक बार जारी हो चुकी, और उसके अधिकार में आ चुके रिपोर्ट को डॉक्टर द्वारा तब्दिल किये जाने के लिए वापिस ना लोटा दिया होता, खास इसी वज़ा स उसे रिपोर्ट की बाबत उसे कुरेदना जलानी को ठीक नहीं लगा, वो उसके गले पड़ सकता था, ये जानने के लिए कि वो बात उसे कैसे मालूम होई, और फिर उसके सब खिलाफ हो सकता था, उस मुखालफत से फिलहाल बचे रहने का यही तरीका था, कि उसे जो अकबार पढ़कर मालूम होता, उसने रिपोर्ट लोटा दी, ऐसी रिपोर्ट, वो बोला, बेल स्चिक्स एक्सपर्ट की भी तो आती है, क्या, गोविलकर सक पकाया, जो ये बताती है कि गोली फासले से चली, या करीब से चली, जो ये कन्फरम करती है, कि जो गोलिया चश्मदीद गवाज हो है हमारे पास, जब वो कहता है कि गोली उन दोनों के आपस में गुथम गुता हुए होने के दोरान चली, तो वो फासले से कैसे चली हो सकती है, और गोली तो गण का मालिक खुद कबूल करता है कि उसकी गन से चली, और चश्मदीद गवाज के सामन चली यानि कि पुलिस का मुकमल केस एक चश्मदीर गवा की गवाही पर टिकब हुआ है क्या कहना चाहते हो आपने केस को पोस्मार्टम की रिपोर्ट आने से पहले ही हल हो चुका घोशित कर दिया था क्यूंकि आपकी निगाह में पोस्मार्टम महस एक फॉर्मैलिटी थी ज अभी तो लाश में से गोलिया निकाली गई है वो तनिक जुझलाई स्वर में बोला बैलेस्टिक्स एक्सपर्ट का काम पोस्मार्टम से पहले थोड़े ही हो जाएगा लेकिन होगा क्या क्यों नहीं होगा जरूर होगा लेकिन एक्सपर्ट की रिपोर्ट में ऐसा कुछ न नहीं मालूम? हाँ, जैसे ये रिपोर्ट आपकी मन माफिक है, वैसे वो भी आपकी मन माफिक होगी क्या? क्यों नहीं होगी? दूप निकली हुई हो तो क्या मुझे वैदर ब्यूरो से रिपोर्ट मागनी पड़ेगी कि आस्मान में सूरज है, चान नहीं है? वाह, क्या बात कही है? गोविलकर खामोश रहा, कल हमारे बीच जालानी ने बात बदली, सूपर स्चोर के डकैती के मुलसिम का जिक्र आया था, जिसकी की आपने बताया था, जमानत हो चुकी थी. हाँ, नाम क्या बताया था? जीत सिंग, क्या उसे सजा हो पाएकी? अगली तारीक पर देखना, यानि की होगी? देखना, जो गवा मुक्रा था, उसकी तरफ ध्यान देने का, अभी मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन अगली तारीक पर, कोट के ही ओर्डर से छूटी गवाही देने के इल्जाम में, वो भी गिरफतार होगा. यानि की जमानत खारिज, जब्द, और वो फिर गिरफतार, जब जमानत जब्द हो जाएगी तो अंदर ही होगा ना? क्या मैं उसकी तस्वीर देख सकता हूँ? तस्वीर? वो गिरफतार हुआ था, उस पर चार्ज लगाकर उसे कोट में पेश किया गिया था, तो बुक तो हुआ ही होगा, इसलिए तस्वीर भी खिजी ही होगी. क्यूं देखना चाते हो? ऐसे ही, जिस सालिया वार्दात के पीछे पड़े हो, उसे चोड़ कर उस पुरानी वार्दात में एका एक दिल्चस्पी की वज़ा? कोई खास वज़ा नहीं, ऐसे ही देखना चाता था, उस शक्स की सूरत जिसने ऐसे डियर डैवल डकैती को अन्जाम दिया था. तुम्हारे अकबार में जब उसकी गिरफतारी की खबर चपी थी, तो साथ में फोटो नहीं चपी थी किया? पुलिस की प्रेस की दो फोटो भी चपी थी, जिसकी तरफ मैंने ध्यान नहीं दिया था. आजकर मुल्सिम वैसे तो फोटो खिंचने नहीं देते, मूँ पर कपड़ा लपेट लेते हैं. गोविलकर उटकर एक फाइलिंग कैबिनेट के पास पहुँचा और वहां से एक फाइल निकाल कर लाया. उसने फाइल को एक स्थान से खोला और घुमाकर उसे जहलानी के सामने कर दिया. फाइल से फ्रन्ट पोस्ट और राइट और लेट प्रोफाइल से जांती सूरत को जहलानी ने फॉरण पहचाना. वो वही शक्स था जिसे उसने पिश्वी रात बिग बॉस में बार पर बैठे देखा था. काले सूर्ट में फिल्म स्चार्स की माफिक सज़ा धजा, जो कम से कम दस मिनट बिग बॉस के प्रोप्राइटर शेक मुनीर के साथ उसकी ऑफिस में बंद रहा था, जिसका नाम उसने जीत सिंग बताया था. लेकिन जो नाक पाड़ा के राश्टीप होटल के कमरा नंबर 204 में ठहला बदरी नाथ था, जिसने खुद को हिमाचल से आया बताया था, और जिसकी बाबत होटल के मैनेचर आलोप नायक का अंदाजा था, कि फिल्म स्चार बनने की कोशिश में मुंबई पहुंचा था. जरूर वो बेगुना था, और इस्पेक्टर गोविल कर उस पर नाहक जुर्म धा रहा था, मानवाधिकार आयोग वालों की दकल अंदाजी की वज़ा से ही, हुई अपनी फजीहत की वज़ा से, जो और उस नौजवान के खिलाफ हो गया था, और अब भड़का हुआ, वो क उसे गुमनाम टिप देने वाला बद्रीनात नाम का वो शक्स था, जो कि होटल राजदीब के 204 नंबर कमरे में ठहरा हुआ था, जो धारा प्रवा मुंबईया जुबान बोलता था, और ऐसे लहचे में बोलता था, जो सालों मुंबई में रहते रहने के बाद ही जुबान पर चड़ता है, ऐसा शक्स मुश्किल से दो हफ़ते पहले हिमाचल से आया नहीं हो सकता था, और अब फाइल में लगी उसकी तस्वीर, बता रही थी, कि असल में वो सूपर स्चोर की डकैती का मुल्जिम जीत सिंग था, वो बद्रीनात को संदे लाब भी देता, कि उसकी शकल इतिफाक से जीत सिंग से मिलती थी, तो भी बात नहीं बनती थी, जो गुमनाम टेलीफोन कॉल उसे आई थी, उससे हासिल कुछ संकेत उस भात की मुखालफत करते थी, मसलन, फोन करने वाले ने अपनी हस्ती बहुत छोटी बताई थी, और साफ संकेत दिया था, कि हाल ही में पुलिस से उसकी भारी डंडा परेड होकर हटी थी, वो इंस्पेक्टर गोविलकर को जानता मालूम होता था, और साफ उसके खिलाफ जान पड़ता था, इससे लगता था कि उसकी डंडा परेड गोविलकर की वज़ा से हुई थी, या उसने खुद की थी, वो खुद को खोटा सिक्का बोलता था इस से साफ जाहिर होता था कि वो जिंदगी से खता-खाया शक्स था उन तमाम बातों से उसने यही सामोहिक नतीजा निकाला कि बदरीनाथ और जीत सिंग कोई दो शक्स नहीं थे असल जिंदगी में ऐसा कोई डबल रोल मुम्किन नहीं था वो ए केकी मिस्तरी के अंजाम के मुकमल ड्रामे का नहीं तो किसी एक एपिसोड का बराबर चश्मदीद गवा था और केकी मिस्तरी के अंजाम से वो इसलिए विचलित था क्यूंकि उसकी बातों से साफ जाहिर होता था कि केकी मिस्तरी उसका परिचित था वो खुद मजलूम था, ऐसा ही शक्स दूसरे पर होते जुर्म से अंदोलित होता है इसी वज़ा से उसे ये अंदेशा था कि क्यूंकि बोनी जादव रसूख वाले लोगों का सदा वाला था इसलिए साफ बच निकलने वाला था इसी वज़ा से वो सामने आकर हकीकत बयान करने से ड़ता था वो खुले आम मिली भगत की जो की बराबर थी अब उसकी तफ्तीश ही जाहिर कर रही थी दुहाई देता तो मिली भगत में शामिल लोग खास तोर से उसके सामने बैठा पुलिस या उसकी हस्ती मिटा देते इतना मुकमल जुल्म उस पर ना भी ढाया जाता तो नकार खाने में तूती की आवाज कौन सुनता एक जराइन पेशा शक्स का जिसको अपनी जान के लाले पड़े थे जो कभी भी जेल जा सकता था कौन यकीन करता वही विकल्ब था उसके सामने जो कि उसने आसमाया था अकबार के दफ्तर में फोन लगाने का उसे अब यकीन था कि बदरी ना थी जीत सिंग को रूबरू देख पाता तो वो यकीन गारेंटी में बदल सकता था रात को सोए नहीं क्या अगर नेंद यही पूरी करने का इरादा है तो ओ सौरी लाज के सुबुर्दकी की कारेवाही हो गई क्या हाँ कब की रहता कहा था मनने वाला गाट कोपर में पूना वाला एस्चेट करके एक हाउसिंग सोसाइटी है जिसमें तकरीबन सभी पार्सी रहते हैं वही रहता था अपनी बेहन के साथ हम्, सब इंस्पेक्टर गोकले थानी में है क्या क्यों पूछ रहे हो कुछ पूछूंगा उससे क्या पूछोगे जो पूछना है मेरे से पूछो गोकले जब अपनी बीवी के साथ हम बिस्तर होता है तो वान गो में एवरिश कितना टाइम लगाता है गोविलकर की शकल पर ऐसे भाव आई जैसे फट पढ़ने लगा हो फिर बड़े जब्द के साथ बोला बाहर गल्यारे के सेरे पर पहुँचो उसके नाम का साइन बोट दिखाई दे जाएगा थैंक यू वहां से निकल कर उसने बाहर गल्यारे में कदम रखा वो गल्यारे के सेरे पर पहुँचा वहाँ जिस दर्वाजे पर गोकले की नेम प्लेट लटक रही थी, वो खुला था भीतर दाकिल होने से पहले ही उसे गोकले दिखाई दे गिया जो कि चेहरे पर गंभीर भाव लिये, फोन का रिसीवर कांग से लगाई था जालानी पर निगाप पड़ते ही, उसने रिसीवर वापिस क्रेडिल पर रख दिया हिदायत मिल गई क्या, जालानी बोला क्या, किस से? अपने साहब से, थाना ध्यक्ष इंस्पेक्टर गोविलकर से, जालानी आ रहा है, उससे कोई बात नहीं करनी है ऐसी कोई बात नहीं, फिर तो शुक्र है, क्या चाहते हो, क्या मैं बैठ चाऊँ अरे बैठो भाई, किसने रोका है, मैं मामुली ऐसा आई हूँ, कोई कमिशनर हूँ, जिससे बैठने की इजाज़त मांग रहे हो जालानी हसा, और एक कुरसी पर धेर हुआ क्या कोई चाइवाई पीओगे, गोकले ने पूछा नहीं, सिग्रेट पीओंगा, वो मेरे पास है जालानी ने पैकेट निकाल कर, गोकले की तरफ बढ़ाया उसने इंकार में सेर हिलाया, तो उसने खोद एक सिग्रेट सुलगा लिया तो, धुआ उगलता वो बोला, ग्रांट रोड वाला केस खत्म, तफ्तीश खत्म हाँ, गोकले ला परवाही से बोला, कुछ रखा ही नहीं था उस केस में एन ओपन और शट केस था इसलिए अभी ठीक से ओपन हुआ भी नहीं था कि शट हो गया क्या, मरने वाले के किर्दार की कोई तजदीक तो की होगी क्या मतलब, ये जानने की कोशिश तो की होगी, कि वो वाइलेंट आदमी था, या हैवी ड्रिंकर था वो सब तो वैसे ही जाहिर था, हैवी ड्रिंकर था, तबी तो टोन होकर फुट पाथ पर लुड़का पड़ा था, वाइलेंट नेचर का था, तबी तो बोदल उठा कर बोनी जादव पर हमला कर दिया, उसकी नाक तोर थी, उसकी जेब से गन खींच कर उसे मार डालने में कसर नहीं छोड़ी, वो बोदल तो आप लोगों ने महफोस कर ली होगी ना, किस लिए, उसको हत्यार साबित करने के लिए जिससे हमला करके, केकी मिस्तरी ने बोनी जादव की नाक तोरी थी, उस पर से मरने वाले की उंगलियों के निशान उठाने के लिए, ताकि स्थापित क किया जा पाता कि वो हमलावर्ट था, वो तो वैसे ही स्थापित है, चश्मदित गवा बोला ना ऐसा, सब कुछ गवा बोला, सब कुछ, जब है तो, ऐसी तखतीश का पुलिस प्रोसीजर भी तो कुछ कहता है, या नहीं कहता, कहता है, लेकिन इस मामले में प्रोसीजर खाल नहीं था, क्यूं? बोटल तूट गई थी, हमें टुकडे टुकडे हुए पड़ी मिली थी, कैसे तूट गई? क्या पता कैसे तूट गई? तूटी बोटल का क्या किया? उसके तुकडे में एक प्लास्टिक के थैली में भर कर थाने ले आया था, मैंने इंस्पेक्टर साहब को वो दिखाए थे तो वो बोले थे कि उनमें कुछ नहीं रखा था फिर फिर क्या कच्रे में डाल दिये बोतल साबुत मिलती तो कहानी कुछ और होती जाहिर है मरने वाले के employer का कहना है कि वो social drinker था और शरीव जिम्मेदार, sincere और decent आदमी था कभी कोई पंगे वाला काम नहीं करता था employer को क्या पता वो क्या हमेशा उसकी पूंच से बन्दा रहता था duty hours के बाद कोई क्या करता है कैसे behave करता है ये क्या किसी employer को मालुम पढ़ता है फिर भी कहने वाले कहते हैं कि heavy drinker, trouble maker और एका एक violent हो उठने वाला शक्स वो था जो मरने से बच किया कौन कहता है ऐसा उसे मेरे सामने लाओ मैं क्यों लाओ ये सब तो तुम्हें खुद करना चाहिए था एक कतल के केस में ये कतल का केस नहीं था investigating officers ये जानने की कोशिश तो करता ही है कि कातल का किर्दार क्या था मक्तूल का किर्दार क्या था अरे मैं बोला न थे कि ये कतल का केस नहीं था वाइलेट मेंस से गोली लगने से एक आत्मी की जान गई वो जुकाम से नहीं मरा किसी के मारे भी नहीं मरा अपनी बेहूदगी से मरा खुदकुशी जैसा पंदा किया इसलिए मरा फिर भी फिर भी जितने पूश्टाज जरूरी समझी गई थी वो की गई थी कहां से की गई थी आजू बाजू से क्या पता चला था केकी मिस्त्री को उधर कोई जानता नहीं था बोनी जादव ठीक आदमी था क्या ठीक था उसमें? वो वुमेनाईजर था हैवी ड्रिंकर था ड्रग एडिक भी था शायत ग्रांट रोड का वो फ्लैट उसका अयाशी का डग अड़ा था जहां संदिक्द चरित्र की लड़कियां आती थी और जहां रात रात भर दारू की पार्टियां चलती थी ऐसा आदी पंगे बास था कि कोई टोके तो गन निकाल लेता था कौन बोलता है ऐसा? जो पोश्ताज आजू बाजू की बताते हो उसकी रो में तुम्हें मालूम होना चाहिए मेरे को ऐसा कोई नहीं बोला तुमने या तो ये बात खुद गड़ ली है या किसी ऐसे शक्स की बकवास पर यकीन कर लिया है जिसे बोनी जादव से कोई खुननस होगी शायद केकी मिस्तरी के उधर कोई जानता नहीं था तो उधर पता किया होता जिदर उसे सब जानते थे जैसे कि फुल हाउस से जहां कि वो काम करता था या उस हाउसिंग सोसाइटी से जहां कि वो रहता था ये टाइम खराब करने वाली बाते होती है और पुलिस ने कोई एक ही केस की तफ्दिश नहीं करनी होती मेरे को मालूम है इसलिए थाने पर कोई एक ही पुलिस या तैनात नहीं होता देट सो आदमियों का स्चाफ होता है एक थाने में इसलिए होता है कि थाना किसी एक ही केस की तफ्दिश में ना उल्चा रहे अरे जब एक चश्मदित गवा तमाम वाक्या बयान करने के लिए मौजूद है तो इन बातों की कोई एहमियत नहीं हमारा सरुकार उसी उसके वाक्या के वक्त की हरकतों से है इस बात से हमें कोई लेना देना नहीं है कि वो सोशल ड्रिंकर था या हैवी ड्रिंकर था शरीफ था या बदमाश था जिम्मेदार था या गैर सिम्मेदार था सिंसियर था या इन सिंसियर था क्योंकि तुम्हें चश्मदित गवा के बयान पर सौ फिस्दी एतबार है बे अत्बारी की कोई वज़ा ही नहीं वहाँ के हालात अपने मूँ से बोल रहे थे जो हालात के मूँ से बोला जा रहा था वो तो सुना ही नहीं गया अच्छा, खाम खा एक गवा का कहना है कि गोलियां तीन चली थी उसके कान बचते होंगे या कोई बढ़व होगा जिसके सुनने की ताकत भी कमजोर होगी और भेजा भी उम्र के साथ पिलपिला हो गया होगा या तुम प्रेस वालों की जुबान में कोई सेंसेशन सीकर होगा एक कदरन नौजवान गवा ने भी शक जाहिर किया है कि गोलियां तीन चली थी शक ही जाहिर किया है ना दावा तो नहीं किया यकीन से तो नहीं बोला हो सकता है यही बात हो हो सकता नहीं है है तुम खुद सोचो अगर गोलियां तीन चली थी तो पोस्मार्टम में मरने वाले के जिस्म से दो क्यों निकली तीसरी जिस्म में नहीं लगी होगी इदर उदर छिटक गई होगी ऐसा हुआ होता तो वो कहीं तो जाकर लगी होती जाओ जाकर देखाओ कहीं नहीं लगी लगी तो बोलना कहां लगी वो तो मैं अभी बोल सकता हूँ क्या यही कि अगर गोलियां तीन चली थी, तो तीसरी गोली कहां जाके लगी थी? कहां जाके लगी थी? फ्लैट के दर्वाजे में दर्वाजे में? कौन से दर्वाजे में? प्रवेश द्वार में? में डोर में? जालानी, अगर ऐसी कोई गोली प्रवेश द्वार में लगी थी, तो या तो वहीं धसी हुई होगी, या पार गुजर गई होगी, और यू दर्वाजे में छेद बन गया होगा, मैं क्या अंदा हूँ, जो मुझे नहीं छेद दिखाई दिया, ना ही द्वार में धसी गोली द पतलब तुम्हें मालूम है, क्या मालूम है, नहीं मालूम है तो मालूम करो, अरे क्या मालूम करूँ, ये कि आज सुबा फ्लैट का दर्वाजा बदल दिया किया है, गोकले खामोश हो किया, उसने बेचैनी से कुरसी पर पहलू बदला, कुछ शंट उसकी निगा इदर पटकी और फिर वापिस आकर जलानी पट्टी की, कैसे मालूम वो बोला, आंखों से देखा, गोली लगा दर्वाजा, नया दर्वाजा, ओ, नया दर्वाजा, जलानी को वो चैन की सांस लेता लगा, उसकी होगी कोई वज़ा, फिर वो ला परवाही से बोला, किसकी जलानी की भवे उठी दर्वाजा चेंज कराने की एका एक आनन फानन अब एक सिंपल रोज मर्रा का काम तुमें एका एक आनन फानन हुआ लगता है तो मैं क्या करूँ वजा मालूम करो किस बात की दर्वाजा क्यूं बदला उसमें कोई नुक्स होगा अभी क्यूं वो नुक्स काम होना था ना उसे कहो उत्रा हुआ दर्वासा दिखाई तुम खुद जाके कहलो मुझे जरूर ही दिखाएगा ठीक है मैं कहूंगा कब जब फुर्सत होगी इतनी मामुली बात के लिए अभी उठके चल दूं क्या नहीं पहले उसे फोन करो कि वो दर्वासे को एक पर अरे क्या कह रहे हो तुम्हारा चश्म दीद गवा जिसके चश्म की दीद कुल जहान से अनोकी है ये भी कहता है कि गोलियां चलने की आवास के साथ या आगे पीछे जो जनाना चीखों की आवास सुनी गई थी वो टीवी से निकल रही थी हाँ कहता है टीवी पर ऐसा कोई टैली सीरियल आ रहा था जिसमें एक किरदार ऐसा था जो बे तहाशा चीखता था हाँ एक गवा का कहना है कि गोली बारा बीस पर चली थी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी मौत का वक्त बारा और साड़ी बारा के बीच का दर्श है तो शनीवर बारा और साड़ी बारा के बीच किसी भी चैनल पर ऐसा कोई प्रोग्रेम नहीं आ रहा था जिसमें बारा बीस के आस पास कोई औरत चीखती हो गोकले अवाक उसका मूँ देखने लगा कैसे जाना फिर उसके मूँ से निकला केबल ओपरेटर सारे चैनलों के सारे प्रोग्रेमों की बमिया उनके टेली कास टाइम बुकलेट चापते हैं उस बुकलेट से जाना बुकलेट में क्या टेली सेरियल की कहानी छपी होती है नहीं मैंने हर चैनल के 12 से 12.5 के बीच के प्रोग्रामों की लिस्ट बनाई फिर बाई मेथड ओफ एलिमिनेशन उसे शॉर्ट लिस्ट किया मसलन न्यूज में चीकों का कोई मतलब नहीं म्यूजिक चैनल्स पर चीकों का कोई मतलब नहीं वगेरा वगेरा यूँ मुझे दो चैनलों का पता लगा जिस पर रात के उस वक्त किसी टैली सीरियल का रिपीट टैली कास आ रहा था फिर मैंने दो ऐसे टीवी दर्शक तलाश किये जिन्नोंने उस वक्त वो प्रोग्राम देखा था दोनों से यही जवाब मिला कि उन दोनों टैली सीरियल में ऐसा कोई फीमिल केरेक्टर नहीं था जो कि सीरियल के मिडल में चीखने लगता था गोखले सननाटे में आ गया फैंक रहा है फिर वो दिलेरी से बोला मत मानो तुमने ऐसा किया तो क्यूं किया इसका मतलब यह हुआ कि पुलिस द्वारा पेश किये केस के हल पर तुम्हें श्रक है जलानी खामोश रहा उसने सिग्रेट का आखरी कश लगा कर उसे मेज पर पड़ी एश्रे में डाल दिया जलानी एक भुगत भोगी के जो कि बोनी जादव है बयान के आगे एक चश्मदीद गवा के जो कि शेक मुनीर है बयान के आगे इन छोटी मोटी बातों की कोई एहमियत नहीं जिरे तुम खाम खा सेंसेशनल बनाने की कोशिश कर रहे हो क्यों एहमियत नहीं इससे ये साबित होता है कि तुम्हारा चश्मदीद गवा कम से कम इस बाबत जोट बोल रहा है क्यों? जब वो एक बात पर जोट बोल सकता है तो दूसरी बात पर जोट क्यों नहीं बोल सकता? तीसरी, चौथी, पांच्वी, चटी बात पर जोट क्यों नहीं बोल सकता? अरे क्यूं, क्यूं जूट बोलेगा वो, कोई वज़ा तो दिखाई दे, उसके चीकों की आवास की बाबत जूट बोलने की है ना वज़ा क्या फ्लैट में एक लड़की थी, नशे में बोनी जादव जिसके पीछे पड़ा हुआ था असल में चीकों की आवास उस लड़की के गले से निकली थी अब तो तुम बिल्कुल ही फैंक रहे हो, जालानी खामोश रहा पहले तो हो ही नहीं सकती, फिर भी थी भी तो कहां गई खुन खराबे से खौफ खाकर खिसक गई चश्मतित गवा ने उसका जिक्र क्यों नहीं किया उसी से पूछो पूछूंगा मैं तुम्हारी उस तीवी प्रोग्रामों वाली बात को भी खुद चेक करूंगा बढ़िया, अब एक आखरी बात और वो भी बोलो मौकाई वार्दात पर तुम्हारे और तुम्हारे हवलदार के पहुँचने के बाद वहाँ जो दो जने और पहुँचे थे वो कौन थे कौन बोला ऐसा इमारत का कोई बाशिंदा ही बोला उसके खयाल से वो सादे कपड़ों में पुलिस वाले थे क्योंकि बन दर्वाजे पर तैनात हवलदार ने उन्हें देखते ही दर्वाजा खोल दिया था और उन्हें फ्लैट के बीतर चले जाने दिया था हाँ पुलिस वाले ही थे वो वर्दी में क्यों नहीं थे क्योंकि पुलिस वाले थे पुलिस नहीं थे तो कौन थे? एक डॉक्टर था, दूसरा उसका असिस्टेंट था डॉक्टर का क्या नाम है? किशोर पारिक, असिस्टेंट का नाम खुद मुझे नहीं मालूं डॉक्टर वहां किस लिये? रुटीन है, मृतक को मृत खोशित करना डॉक्टर का काम होता है वो ही लाश के प्रिलिमिनेरी एक्जामिनेशन से अपना अंदाजा बताता है कि मौत हुए कितना वक्ट बीच चुका था और मौत कैसे हुई थी? इस केस में तो ये सब पहले ही स्पश्ट था फिर भी ऐसे मौकाई वारदात पर पुलिस का डॉक्टर पहुँचता है, रुटीन है यू तो फोटोग्रेफर भी पहुँचता है, फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट भी पहुँचता है फोटोग्रेफर वाद बाद में पहुंचा था फिंगर प्रिंट एक्सपर्ट की वहाँ जरूरत नहीं समझी गई थी लाश की कोई फोटो प्रेस को तो रिलिस की नहीं गई थी ऐसा जरूरी नहीं समझा किया था अब दे दो जाकर इंस्पेक्टर साहब से मागो ठीक है शुक्रिया वो वहाँ से रुकसत हो गया उसके पेट फिरते ही गोकले ने टेलिफोन अपनी तरफ घसीटा और उस पर दिलिब भाले कर पुर्फ बड़ा बटाटा का मुबाइल नंबर डाइल करने लगा जालानी गल्यारे में चलता आगे बढ़ा वो इंस्पेक्टर गोविलकर के आफिस के करीब पहुंचा तो दर्वाजा एका एक खुला और गोविलकर ने बाहर कदम रखा जालानी को देखकर वो ठिटका उसके माथे पर बल पड़े उसने कुछ शर्ण अपलग जालानी को देखा और फिर अप्रसन भाव से बोला अभी यही हो हाँ इतिफाक से जालानी जब्रन हस्ता हुआ बोला गोखले से इतनी लंबी बात चित की यूही हो गई आज सुभा में तुम्हारे आफिस में गया था अरे मुझे तो बताया नहीं किसी ने तुम्हारे एडिटर अजीद दथ से मिलकर आया था सुभा में आफिस तो गया था लेकिन बहुत थोड़ी देर वहां ठहरा था दथ साहब से मेरी मुलाकात नहीं होई थी तभी तो क्या तभी तो अभी जाके मिलना क्यों गए थे खुद मालूम करना अपने एडिटर की जुबान तुम बहतर समझोगे मेरी कोई शिकायत तो नहीं कर रहा है उसने उतर नहीं दिया कुछ शर्ण अनिश्चित सा वो जालानी को घूरता रहा और फिर बिना बोले गल्यारे में आगे बढ़ गया जालानी ने कंधे उचकाई और खुद भी आगे बढ़ चला ठाने की इमारत से बाहर आकर उसने मुबाइल पर अपने आफिस का नंबर डाइल किया आपरेटर लाइन पर आई तो वो बोला दत साहब को देना वो आफिस में नहीं है जवाब मिला कहा गए पता नहीं लेकिन ये बोलके गए है कि लौट के नहीं आएंगे ठीक है तुम्हारा एक फोन आया था किसका मैंने लाम लिखा था कहीं ठहरो जरा हाँ शेखर नवलानी बोलता था तुम उसे जानते हो हाँ प्राइवेट डिटेक्टिव है फोन करने की कोई वज़ा बताई किया कोई मैसेश दिया किया खाली इतना बोला कि राट आठ और नौ के बीच वो यॉट क्लब में होगा अगर ये मैसेश है तो दिया ठीक है थांक यू ठीक छे बज़े जेट सिंग बिग बॉस में पहुँच किया उस बार उसने बार काउंटर पर पहुँचने का उपकरम नहीं किया वो एक कोने की टेबल पर जा बैठा उसने एक सिगरेट सुलगा लिया और उसके कश लगा था प्रतिक्षा करने लगा एक वेटर उसके करीब पहुचा दस मिनट रुक वो बोला अभी कोई फिरेंड आने वाला है आया तो ओर्डर करता है सहमती में सिर हिलाता वेटर वहां से हट गया जीट सिंग ने बार की तरफ निगा दोडाई बार्मेन के साथ दिब्बा भी बार पर मौजूद था और विच्चित्र निगाहों से उसे देख रहा था जीट सिंग ने उससे आँख नहीं मिलाई उस घड़ी तीन चार टेबल भरी हुई थी और बार पर भी दो तिन व्यक्ति मौजूद थे तभी एक व्यक्ति वहां पहुँचा उसने दर्वाजे पर से पहली बार पहले बार पर मौजूद लोगों पर निगाह दोडाई जो कि विद्धा वस्ता की योड तेजी से अग्रसर अधेर थे फिर टेबलों की तरफ निगाह दोडाई जेद सिंग की टेबल के इलावा जहां सब आपस में बत्या रहे थे वो जेद सिंग की और बढ़ा जेद सिंग करीब आकर वो बोला हाँ, गाड़ी लाया है मेरे वास्ते? हाँ, बड़ा बटाटा भेजा ओ, बड़ा बटाटा भेजा, किधर जाने का है? बोलेंगा ठीक है, जेद सिंग उसके साथ हो लिया नीचे सडक पर एक इंडी का खड़ी थी जिसे जेद सिंग ने बड़ा बटाटा की गाड़ी के तौर पर साफ पहचाना जिसका पिछला दर्वाजा उस शक्स ने खोला जेद सिंग पीछे सवार हो गया तो उसने दर्वाजा बंद किया और खुद ड्राइविंग सीट पर बैठा उसने गाड़ी को गेर में डाल के आगे बढ़ाया देशर जाने का है बाप वो बोला उधर क्या है? एक पिराइविट गैस शाओ से पिराइविट पार्टी है अखा पार्टी के लिए बुक है आज रात का वास्ते ओ वो दक्ष ड्राइवर था टाम के ट्रैफिक के लिहाज से उसने असाधारन दक्षता और तेजी से गाड़ी चलाई आखिरकार जब गाड़ी मन्जिल पर पहुंची तो उसने उसे एक कदरन उजार इलाके में स्थित एक दो मन्जिला इमारत के कंपाउंड में ले जाकर रोका जीत सिंग दर्वाजा खोल कर बाहर निकला भीतर बच्टे म्यूजिक की आवास बाहर ही पहुंच रही थी ड्राइवर भी बाहर निकला उसने जीत सिंग को साथ आने का इशारा किया किस बात की पार्टी है उसके साथ चलते जीत सिंग ने पूछा किसी बात की नहीं ड्राइवर बोला ऐसा ही छे हाँ बाग लोगों का कोई बड़ा काम बड़ा बटाटा फिट करता है तो इनाम में ऐसी पार्टी भी शामिल होती है जीत सिंग ने नहीं पूछा कि इस बार बड़ा बटाटा ने कौन सा बड़ा काम फिट किया था बोनी जादव का खोन के इलजाम से बचाया था इससे बड़ा काम और क्या हो सकता था शिकारी कुत्ते शिकार करके जश्न मना रहे थे उन्होंने इमारत में कदम रखा भीतर एक छोटा सा हॉल था जहां रोश्नियों वाला टेंप्ररी डांस फ्लोर बनाया गया था जहां रिकॉर्डिड म्यूजिक बच रहा था और उसकी धुन पर नौजवान लड़कियां डांस कर रही थी दर्शकों में हर उम्र के पंद्रा सोला भीडू थे जिन में से कुछ खड़े थे, कुछ बैटे थे लेकिन सब के हाथ में विस्की के गिलास थे उसके देखते देखते एक मोटी तोन्द वाला आदमी स्टेज पर चड़ गया और अपने खाली हाथ से एक लड़की के साथ डांस करने की कोशिश करने लगा उसके गिलास के विस्की चलक कर लड़की के उपर गिर गई लेकिन उसे कोई एतरास नहीं जान पड़ता था उसकी पकट से मुक थोने की जगा वो मोटा, मोटे को और उत्साहित करती जान पड़ती थी उसी भीड में बटाटा भी मौजूद था बड़ा बटाटा की निगा उन पर पड़ी तो ड्राइवर वहां से रुक्सत हो गया बड़ा बटाटा दिली भाले कर बाहे फैलाए उसकी तरफ बढ़ा करीब पहुंचकर वो जीत सिंग से यूँ बगलगीर होकर मिला जैसे बर्सों से उसे जानता हो आ गया उसने निरर्थक प्रश्न किया हाँ जीत सिंग ने वैसा ही निरर्थक जवाब दिया कैसा लगी पार्टी बढ़िया अभी किधर से बढ़िया अभी तो आगे आएंगा आगे होईंगा एक वेटर उनके करीब पहुंचा उसने उसकी ट्रे में से विस्की के दो गिलास उठाई और एक जीत सिंग को थमाया चीर्स बोल अंग्रेश का माफिक तो बोला चीर्स जीत सिंग बोला मौच ले मैं आता है जीत सिंग ने सहमती में सेर हिलाया भाले कर उसके करीब से हट गया जीत सिंग ने स्चेश की तरफ निगा दोड़ाई तो मौटा और उसके साथ की लड़की उसे वहां नहीं दिखाई दिए फिर उसके निगा हॉल से उपर जाती अर्ट गोलाकार सेरियों पर पड़ी तो वो दोनों उसे वहां दिखाई दिए अब मोटे के दोनों हाथ खाली थे उसने लड़की को मुर्गी की तरह दबोचा हुआ था और जिस इरादे से वो दोनों उपर कहीं जा रहे थे वो प्रत्यक्ष था उसकी निगार डांस फ्लोर पर लोटी थोड़ी ही देर में वहां टिकी और फिर हॉल में भटक गई हॉल के पिछवारे के एक अध कुले दर्वासे पर उसे बड़ा बटाटा दिखाई दिया वो एक नौजवान लड़की से बात कर रहा था जिसके बाल बहुत छोटे कटे हुए थे और मुश्किल से घुटनों तक पहुँचने वाली स्कर्ट पहने थी बड़ा बटाटा के बोलने के अंदाज से ऐसा लग रहा था जैसे वो उसे कुछ समझा रहा था जीत सिंग ने उधर से निगा हटा ली और डांस और ड्रिंक में दिलजस्पी लेने की कोशिश करने लगा बड़ा बटाटा का खौफ उसे उस पार्टी में लाया था इसलिए कि उनका ठीक से आनद नहीं ले पा रहा था उसका गिलास खाली देखकर वेटर खोदी उसके पास पहुँच किया जीत सिंग ने नया ड्रिंक ले लिया विसकी उमदा थी और अपना अच्छा असर दिखा रही थी तभी वो लड़की उसके सामने आँ खड़ी हुई जिसे उसने बड़ा बटाटा से बात करते देखा था करीब से देखने पर जीत सिंग ने मैसूस किया कि वो उसके अंदाजे से कहीं ज्यादा खूपसूरत थी और टपोरियों की उस पार्टी में इतनी खूपसूरत लड़की की मौजूदगी हैरानी की बात थी कद में वो जीत सिंग जितनी ही लंबी थी उसके छोटे कटे बालों की वज़ा से उसके चेहरे पर किसी खिलंदड़े शरार्ती किशोर जैसे भाव थे उसकी आंखों में बिलौरी चमक थी और अत्खुले लाल होंट निमंतरण देते जान पड़ते थी जीत सिंग ने उसकी उम्र का अंदाजा बीस साथ बीस साल का लगाया लेकिन जैसे उसने बाड़ी निकाली थी उस लिहास से वो सूला की भी हो सकती थी और पच्चिस की भी हो सकती थी उसके वहां मौजूदगी एक ही बात सिद करती थी हाई क्लास बाई थी हलो वो बड़े चिता करशक भाव से बोली जीत सिंग मशीनी अंदाज से मुस्कुराया मैं डिमपल वो बोली जीत सिंग ने जवाब में अपना नाम बताने का उपकरम नहीं किया मज़ा आ रहा है क्या वो अपना निचला होन बड़ी अदा से दान्तों में दबाती बोली आना शुरू तो हुआ है क्या पी रहे हो विस्की मेरे को तो वोट का पसंद है वो वेटर आओ उधर बैठे उधर किधर उसने डांस चेज से विपरीद दिशा में इशारा किया जहां दिवार के साथ एक टू सीटर सोफा लगा था और जो खाली था जीट सिंग ने सहमती में सिर हिलाया उसने बड़ी आत्मियता से उसकी बां में बां पिरोई और उधर बढ़ी बैठो सोफे के करीब पहुँचकर वो बोली मैं आती हूँ हम वो चली गई जब वापिस लोटी तो दोनों हाथों में दो गिलास थामे थी साफ पता चल रहा था कि एक में विस्की सोडा था और दूसरे में आइस क्यूप्स के साथ जो तरल पदार था वो जब वोट का थी उसने विस्की का गिलास जीत सिंग की और बढ़ा थिया जीत सिंग ने तनी खड़ बढ़ाए भाफ से हाथ का गिलास खाली करके सोफे के बाजु में पड़ी तिपाई पर रखा और नया जाम थाम लिया लड़की सोफे पर उसके साथ सट कर बैट गई शियर्स वो बोली शियर्स जीत सिंग बोला पियो और जीओ ना जी सको तो मर जाओ मेरे साथ कोई नहीं मर सकता वो अपने रेशमी जिस्म का और भार उस पर डालती होई बोली मैं तो मर्तों में प्राणफोग देती हूँ मुझे यकीन है क्या मैं पसंद आई बहुत साबित करके दिखाओ क्या यही कि मैं पसंद आई जीत सिंग ने अपना खाली हाथ उसकी कमर में डाल दिया हौल में इतने लोग है जीत सिंग बोला खास मेरे पर ये महर्बानी क्यों? क्या तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा? अच्छा तो लग रहा है पर अभी और अच्छा लगेगा तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया वो, वो क्या है कि तुम मुझे अच्छे लगे? या फिर बड़ा बटाटा ऐसा बोला? क्या? कैसा बोला? मेरे पर खास महर्बान होकर दिखाना था तुम खास मेहमान हो? इसलिए खास खिद्मत? हाँ क्योंकि बड़ा बटाटा ऐसा बोला? अरे बोला भी तो क्या हुआ? वो तनिक जुन्ज लाई तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि उसने अपने खास मेहमान के खिद्मत के लिए खास मुझे चुना है ना मैं खुश गिलास खाली करो क्या जल्दी है? अरे वो फिल्म देखने का है या नहीं? जिसका मैंने अभी ट्रेलर भी ठीक से नहीं दिखाया देखने का है स्पेचल शो खाली एक दर्शक बढ़िया गिलास खाली करो उसने किया और खाली गिलास तिपाई पर रख दिया उसने अपना जाम होंडो से लगाया एक छोटा सा सिप लिया और उसे अपनी तरफ की तिपाई पर रख दिया उसने अपनी गोरी सुडोल बाहे जीत सिंग के गले में डाल दी और लता की तरह उसके साथ लिपट गई लोग देख रहे हैं जीत सिंग फसे कंट से बोला कोई नहीं देख रहा सब स्चेश की तरफ देख रहे हैं वो उसके कान की लौच उभलाती फुस्फुसाई सबकी पीठ है इधर सबकी नहीं फिर भी कोई वांदा नहीं इधर की पार्टी में सब चलता है लेकिन चुप वो पता नहीं क्या क्या करने लगी अरे सुनो तो वो हाफता सा बोला क्या सुनू वो इठ लाकर बोली बस काफी है काफी है अरे अभी तो कुछ भी नहीं हुआ इधर काफी है ओ कुछ शर्ण खामोशी रही ठीक है मैं समझ गई फिर वो बोली क्या समझ गई अभी मालूम होता है उसने उसे बंदन मुप किया और उठ खड़ी हुई उठो वो उठा आओ कहा बेडरूम में बेडरूम में कौई न कोई खाली होगा देखते हैं चलो उसने घड़ी पर निगार डाली साथ बीस ठीक नौ बजे उसने बिग बॉस में होना था कोता ही उसका खाना खराब कर सकती थी कल इंस्पेक्टर गोविलकर का गुस्सा गाली गलोट से ही ठंडा पड़ गया था आज उसका कहल उस पर बुरी थरा तोट सकता था उसकी बाँ था में लड़की उस दर्वाजे पर पहुँची जिस पर खड़े बड़ा बटाटा को उसने उससे बात करते देखा था उसने हौले से दर्वाजे को धका देकर थोड़ा सा खूला जेद सिंग ने उसके एक अंदे पर से भीतर चांका भीतर बड़ा बटाटा मौचूद था वो एक सोफे पर यूँ बैटा हुआ था कि उसका मुँ दर्वाजे की और होने की जगा बाई दिवार की यॉड था उसके सामने कार्पेट पर एक नौजवान लड़की यूँ उकडू बैठी हुई थी कि उसका सिल बड़ा बटाटा की गोद में था उसकी आँखे बंद थी मुख खुला था और उसने दाई हाथ से लड़की का सिल यूँ मजबूती से थामा हुआ था कि वो चाकर भी उसे उसकी गोद में से उठा नहीं सकती थी डिमपल ने जैसे हौले से दर्वाजा खोला था वैसे ही हौले से बंद कर दिया उसने अगला दर्वाजा ट्राई किया तो उसमें भी वैसा ही नजारा हुआ पता नहीं दर्वाजे को भीतर से बंद करना लोग बाग नशे में बूल जाते थे या किसी को परवा ही नहीं थी नीचे एक ही और रूम है डिमपल बोली वो भी ओक्यूपाइड हुआ तो उपर जाना पड़ेगा जीत सिंग खामोश रहा उसने अगले दर्वाजी को धक्ता दिया तो कमरा खाली पाया आओ जीत सिंग उसके साथ भीतर धाखिल हुआ वो दर्वाजा बंद करनी की बाबत सोची रहा था कि डिमपल ने खुद भीतर की दोनों चिटक्मिया चड़ा दी भीतर एक डबल ट्यूब लाइट जल रही थी जिसकी वहाँ भरपूर रोशनी थी उसने जीत सिंग को पलंग पर धकेल दिया और मादक स्वर में बोली तयार हो जाओ मैं भी तयार होकर आती हूँ जीत सिंग ने सहमती में सिर हिलाया वो बात्रूम में चली गई उसके पीछे दर्वाजा बंद हो गया थोड़ी देर बाद दर्वाजा खुला तो वो एक तॉलिया लपेटे बाहर निकली एक हाथ से वो तॉलिये को मुठी में जक्रे थी और दूसरे में एक विसकी का गिलास था अरे वो हैरानी से बोली तयार नहीं हुए यहाँ विसकी नलके से निकलती है जीत सिंग ने पूछा अरे नहीं भई बात्रूम में कैबिनेट है जिसमें बोतल थी ओ वो करीब आई उसने गिलास जीत सिंग के तरफ बढ़ाया लो वो बोली बात में जीत सिंग बोला ओ बात में उसने गिलास साई टेबल पर रख दिया जीत सिंग का कलेजा मूँ को आने लगा कितनी शांदार बनी हुई थी अनायास ही उसके मानस पटल पर सुशमीता का अक सुभरा ऐसे ही वो भी पुरसुमल के सामने खड़ी हो जाती होगी मिसिस जो ठहरी मिसिस चंगुलानी जो ठहरी बोर जो लगा था उस पर सुशमीता चंगुलानी सोल प्रोप्राइटर पुरसुमल चंगुलानी इस डिपार्टमेंट स्चोर की ये आइटम विक्री के लिए नहीं है यहाँ कोई सुशमीता नहीं रहती ये मिसिस चंगुलानी का घर है मिसिस चंगुलानी इसलिए मिसिस थी क्योंकि सेफ फेक ग्राहक के लिए धंदा करती थी अरे कुछ दिखाई दे रहा है या नहीं डिम्पल जुंज लाई दिखाई दे रहा है जीत सिंग बोला जन्नत का नजारा दिखाई दे रहा है तो फिर मैं चाहता हूँ कि ना दिखाई दे क्या बतिया बंद करो सब बातरूम की भी अरे पागल हो क्या लोग मेरी एक जलक पाने को तरस्ते हैं और तुम हो की मैं बड़ा बटाटा को बोलेंगा क्या बोलेंगा कम्पलेंट करेंगा क्या कंप्लेंट करेंगा सर्विस चीक नहीं है अरे अभी सर्विस हुई किधर है मन माफिक नहीं हुजद बहुत है कमाल का अदमी है उसने तमाम बतियां बंद की उस दौरान जीत सिंग ने जी भरके उसके जिस्म का नजारा किया कमरे में अंधेरा चा किया जीत सिंग उठ खड़ा हुआ वो पलंग के करीब पहुंची तो वो उस पर बाच की तरफ जपटा जी भरके नोच खसोट कर चुकने के बाद वो उसके उपर से उठा ऐसे इच पड़ी रहने का है उसने आदेश दिया वो पलंग पर से उत्रा अंधेरे में ही उसने खामोशी से कपड़े पहने फिर बातरूम में जाकर टाइट ठीकी और बालों में कंगी फिराई वहां से निकल कर उसने कमरे की लाइट टॉन की डिमपल की उस पर निगा पड़ी तो वो उठकर बैठ गई उसके गुटने मुड कर उसकी धोड़ी से जुड़ गए अरे उसके मूँ से निकला क्या हुआ क्या हुआ जेत सिंग निर्विकार भाफ से बोला You are dressed up तो एक ही बार में बोर हो गए मेरे से त्रिप्त हो गया एक ही बार में त्रिप्त हो गया फिर भी जल्दी क्या है? इधर तो तुम्हारे लिए लंबा प्रोग्रेम चॉक्ट अप है लंबा प्रोग्रेम? जैसे हनी मूनिंग कपल्स का होता है क्या बोला? नई शादी बनाए जोड़ों का होता है मैं शादी किधर बनाया? हनी मून किया, अभी और करेंगा मैं देखना 15 डेज कैसे गुजरता है? 15 डेज, 15 दिन ज्यादा भी हो सकता है? तुम्हारे साथ? हाँ, यहाँ अरे इधर से तो और एक या दो घंटे में निकल लेंगे एक बीच रिजॉर्ट पर हमारा 15 डेज का बुकिंग है, कमाल है जिन्दगी का ऐसा मज़ा आएंगा, जैसे ना पहले कभी आया होएंगा, ना आगे कभी आएंगा बढ़िया, पर मेरे को नहीं जाने का है क्यों? ज्यादा मेठा कड़वा लगने लगता है कैसी बाते करते हो? कैसी बाते करता हूँ? तुम समझते नहीं हो? क्या नहीं समझता? जाना जरूरी किस लिए? तुम्हारे लिए और किस के लिए? मेरे को तो खाली कंपनी देने का है, कैसी कंपनी देने का है? अभी देखा कौन बोला ऐसा? बड़ा बटाटा उसे बोल, क्या बोला? बोला तुम्हें फोल लेश कराने का था, अब मैं तुम्हें पसंद ही नहीं आई तो? किसी का भेजा ही खाली होगा, जो बोलेगा कि तु उसे पसंद नहीं. तो फिर, मेरे को किदर और हासरी भरने का है? किसी और लड़की के पास? नहीं. फिर क्या है? मत जाओ. नहीं हो सकता. क्यों नहीं हो सकता? नहीं जाओंगा तो जिन्दगी की डोर तूट जाएगी. क्या? खत्म खलास. भालेकर तु ऐसा कुछ नहीं बोला? उसे मालूम होता तो जरूर बोलता, अभी जादा है. मैं भालेकर को क्या बोलूँगी? उसे मेरा शुक्रिया बोलना. बोलना मेरे को दावत बहुत पसंद. त्रिप्थ हो गया मैं. वो भड़केगा. क्या वांदा है? जो मेरे साथ किया उसके साथ करना ठंडा परचाएगा. तुम? तुम समझते नहीं हो. बहुत याद आएंगा तु मेरे को. अभी जाता है. उसने दर्वाजा खोला और वहां से बाहर निकल गया. डिम्पल उस कमरे के दर्वाजे पर पहुँची. जिसमें उसने भालेकर को बैठा देखा था. उसने जिजगते हुए हौले से दर्वाजा खोल कर भीतर जांका. ये देखकर उसने राहत महसूस की कि भीतर भालेकर के सिवाए कोई नहीं था. वो उसी सोफे पर बैठा हुआ था. और लगता था कि बैठा बैठा सो गया था. वो उसके करीब पहुँची. मिस्टर भालेकर. कोई जवाब नहीं. उसने हौले से उसका कंदा हिलाया और फिर नाम लेकर पुकारा. भालेकर ने आँखे खोली. सिर उठाकर आगंतु की तरफ देखा. उसके चेहरे पर सक पकाहट के भाव आए. यहां क्या कर रही है? फिर वो करकश्ष्वर में बोला. वो, वो. डेमपल तनिक भावीद भाव से बोली. चला गिया. चला गिया? कहां चला गिया? इधर से चला गिया. तेरा मतलब है पकाही चला गिया? हां. तुने जाने दिया उसे? मैंने बहुत रोका. ओनेस्ट. बहुत रोका. पर वो नहीं रुका. अरे क्यूं? बोला किधर और जाने का था? तो भी रोका होता. तो तो कहती थी तेरे साथ जो होता था. वो देन दुनिया को भूल जाता था. वो क्या है की? अभी क्या टैम है? आठ बचे को है. एक घंटा भी नहीं रोक के रख सकी? वो. वो वो की बच्ची. बोलती थी उसे पता भी नहीं चलेगा कि कब पंद्रा दिन गुजर गए और बीच रिजॉर्ट पर और रुपने को तडपेगा? वो आदमी ही अजीब था. अजीब बाते करता था. अजीब हरकते करता था. वन गो ही में ही मेरी हर्टी पसली एक करती उसने. इसलिए तुने उसे जाने दिया? बाई गॉड नहीं. मैंने पूरी कोशिश की थी उसे रोकने की. पूरी कोशिश की होती तो चला कैसे गया होता? अब क्या मैं उसे बांग के रखती? क्या वांदा था? तेरे जैसे औरतों को मर्द लोगों को कहीं रसी से बांग कर रखना पड़ता है? मैंने हर कोशिश कर देखी थी. लेकिन वो तो… दफ़ा हो जा. मेरा रोकड़ा? कैसा रोकड़ा? काम तो हुआ नहीं. लेकिन… पीछे भाले कर कितनी ही देर खामोश बैठा सोचता रहा. फिर उसने करीब पड़ा फोन उठाया. और उस पर एक नमबर डाइल किया. लाइन लगी तो वो संभल कर बैठ गया. और माउख पेस में बोला. बड़ा जादव साहब भाले कर बोलता है. क्या मानता है? शगन जादव की आवाज आई. आप से मिलना मानता है. किस बाबत? बोनी बाबत बाबा की बाबत. अभी क्या बाकी है उस बाबत मिलने को? अब तो सब फिट हो गया. लगता है. क्या बोला? कभी एकदम परफेक्ट नहीं होती बाप, कही न कहीं कोई न कोई जोल रह जाता है। अभी ऐसा है क्या? लगता है, तभी तो मिलना मांगता है। अभी मुम्किन नहीं, अभी मुझे कहीं बहुत जरूरी काम से जाने का है। कब खाली होएंगा? दो घंटे बात, ग्यारा पास पहुँशना उधर मुलाकात होगी। बात क्या है? कोई हिंट तो दे। एक रिपोर्टर पीछा नहीं छोड़ रहा वारदात का, एक गवा सेक नहीं हो सका, जो कि पुलिस की कहानी की पोल खोल सकता है, और उनके चश्म दिद गवा को जूटा साबित कर सकता है। खला पासी नहीं होता, ऐसे तो आधी मुंबई खत्म हो जाएगी, होता भी है तो टैम लगता है ऐसे कामु में। फिर तु काहे का ट्रॉबल शूटर है? मैं करेंगा अपना काम, जैसे हमेशा करता है, करेंगा, जैसे हमेशा पास होके दिखाता है, दिखाएंगा, पन टैम लिए बोनी बाबा को मुंबई से बाहर किधर भेजो उसका नाग तूटेला है पूछने पर बोलना नाग जुड़ने तक रेस्ट करने गया किधर जाए किधर भी जाए थोड़ा टैम इधर से जाए ताकि वो किसी को कुछ चुल्टा सीधा ना बोल दे ताकि कोई उससे लवा ना ले मैं दादर पहुंचेगा उधर बात करेंगे पड़ ये जरूरी हाँ हाँ जरूरी कट कर भालेकर ने लाइन काटी और एक नया नंबर डाइल किया डॉक्टर को दे जवाब मिलने पर वो बोला तकार डॉक्टर महता लाइन पर आया अरे डॉक्टर भालेकर ब अरे किस हालत में है सोती है उसको जगाने का है और बात करने लायक बनाने का है मेरे से उससे बात करना मानता है क्या कोई नया लफ़रा अभी हुआ नहीं है पर न हो सकता है इस वास्ते चोकरी को जरब फास गेर पर लगाना पड़ेगा अभी भेजे में आया कुछ आया एक गंटे में आता है यॉर्ट कलब अपोलो पायर रोड पर थी जहां की आठ बचे के बाद जालानी पहुंचा उसने मोटर साइकल को पारकिंग में खड़ा किया और कलब में कदम रखा शेकर नवलानी उसे बारवाले हॉल में अकेला बैठा दिखाई दिया जालानी उसके पास पहुंचा नवलानी ने उठकर बहुत गरम जोशी से उससे हाथ मिलाया और फिर दोनों आमने सामने बैठ गए कोई उनको ऐसे गरम जोशी से मिलता देखता तो उसे मुगालता लगता कि उस गरम जोशी की वज़ा दोस्ती नहीं थी ये थी कि वो जात भाई थे लेकिन वो बाद गलत थी जालानी राजस्थानी था जबकि नवलानी सिंधी था कैसा चल रहा है नवलानी बोला अरे ब्रदर जालानी बोला नौकरी में कैसा चलना है तुम धंदे वाले हो तुम बताओ कैसे चल रहा है ठीक चल रहा है कोई शिकायत नहीं और क्या चाहिए कैसे याद किया तुम्हें जल्दी है कहीं जाने की नहीं तो नौकरी से फारी गो कर आया हूं क्यों पूछा इसलिए कि जल्दी हो तो जल्दी बात करें वरना आराम से बात करें कोई जल्दी नहीं तो पहले ड्रिंक्स मंगाएं वा नेकी और पूछ पूछ नवलानी ने ड्रिंक्स का और्डर दिया। और्डर सर्व होने के इंतजार में दोनों ने सिग्रेट सुलगा लिये। और्डर सर्व हुआ तो दोनों ने चेर्ज बोला। पंकच फिर नवलानी संजीत की से बोला। मैं तेरे से ग्रांट रोड वाले केस की बाबत बात करना चाता हूँ यार। क्या ऐसा कोई शक्स तुम्हारा क्लाइंट है? यही समझ लो लेकिन उससे कोई फिस चार्च नहीं की है। क्या बात में करोगे? नहीं। क्या गरीब आदनी है? फिस नहीं भर सकता? मूह मांगी फिस भर सकता है एडवांस में भरने को तयार था। तुमने ले ली? नहीं। यकीन नहीं आता, ये तो घोड़े की घास से यारी वाली बात हुई। एक ही बार तो हुई, एक बार घोड़ा घास नहीं खाएगा तो मर जाएगा क्या। नहीं। बहुत पिगलाया मुझे उनकी बातों ने, इसलिए किसी अंथ प्रेड़ना ने मुझे उससे फिस चार्ज क करने से रुका। कमाल है। चलता है यार, कभी-कभी इनसान जजबाती हो ही जाता है। इनसान में जजबात ना हूँ, तो उसमें और जानमर में फर्क क्या हुआ। बात तो तुम्हारी ठीक है। क्या काम है उसका। काम ग्रैंट रोड़ पर हुई उस वादात से ही तालु हुआ है। तुम उस काम पर काम कर रहे हो, इसलिए मैं तुम्हारे साथ नोट से एक्चेंज करना चाहता हूँ। कौन बोला मैं उस केस पर काम कर रहा हूँ। जासू सहब, कहीं मेरी ही जासूसी में तो नहीं लगे हुए हो। ऐसा होता तो मैं तुम से ये मिटिंग फिक् केस है जिसमें तफ्तीश के लिए कुछ नहीं लखा, प्रेस में भी इस केस का कोई चरचा नहीं हुआ और ना ही किसी ने केस के पुलिस के वर्षन को पर कोई शक किया। लेकिन तुम्हें पुलिस के वर्षन पर शक है? हाँ, क्यूंकि तुम्हें उस बाबत कोई ठीप मिल ही है कि वो एक्सिडेंटल डेथ का नहीं, कतल का केस है, जिसे खुद पुलिस ही कवर अप करने की कोशिश कर रही है? ठीक, लेकिन ये बात मेरे एडिटर के सिवाई किसी को नहीं मालूम और उसे भी इस लिए मालूम है क्योंकि मैंने बताई, अब मेरा सवाल ये है कि तु मिले थे क्या? नहीं, तो कबोल करो कि जिस यक्स ने मुझे टिप दी, वही तुम्हारा क्लाइंट है, किया, उसका नाम जीत सिंग है ना, वो बद्रीनात के नाम से भी जाना जाता है, नवलानी ने हैरानी से उसकी तरफ देखा, जान भी चुके, उसके मुँ से निकला, ज काहे का जासूस हूसाई, जासूस तो तुम हो, तुम्हारे पास क्यूं पहुंच किया, तुम्हारे पास पहुंचना था, तो मुझे गुमनाम कॉल क्यूं की, प्रेस में हलचल मचाने के लिए, प्रेस के जरिये पुलिस पर इल्जाम लगाती, उंगले उठाने के लिए, और उनके केस के हल पर सवाल या निशान लगाने के लिए. तुम्हारे पास क्यूं पहुँँ पहुँचा? एक ऐसे काम के लिए उसके निगाह में जो कोई प्राइवेट डिक्टेक्टिव ही कर सकता था. क्या है वो काम? बोलूँगा, पहले तुम बोलो. वारदाद की जो कहानी पुलिस ने अकबारों को परोसी है, क्या वो चीक हो सकती है? हर्गिस नहीं. पुलिस की कहानी में छेध ही छेध है, जिन में से कुछ तो अंधे को भी दिखाई देते हैं. क्या पुलिस की कहानी लिपप होती है? हाँ. वो एक्सिडेंटल डेथ का केस नहीं है क्या? हर्गिस भी नहीं. तो पुलिस की ये जिद क्यूं है? लिश्वत खाई है क्या? कथित एक्सिडेंट में इन्वाल्व्ड, दूसरा लड़का बड़े नईते का सागे वाला बताया जाता है. उन्होंने पॉलिटिकल प्रेशर डाला है क्या? दोनों ही बाते हो सकती है. लेकिन मुझे पैसे का खेल ज्यादा लगता है. क्यूंकि मर्डर के कवर अप में कोई एक जन नहीं. कई जन मिले हुए हैं. खुला पैसा लुटाया गया जान पड़ता है. उस बोनी जादव नाग के लड़के को बचाने के लिए. क्या तुम साबित कर सकते हो कि ये कतल का केस है? अरे मेरे भाई, केस तो खुद अपने आपको साबित कर रहा है. लेकिन कोई देखे तो, कोई सुने तो. कैसे कर रहा है? मैं सुन रहा हूँ. सुनो. पहले पुलिस का पहला कदम ही देखो. कैसे पुलिस की बदनियती की चुगली कर रहा है? गोलियां चलने और किसी औरत के चीखने की आवाज सुनी जाने की रिपोर्ट के जवाब में, पुलिस मौकाई वारदात पर यूँ पहुँचती है, जैसे कहीं चोर घुसता है. ऐसी बातों की पुलिस का पी आरो मीडिया को खबर करता है, और मीडिया को, प्रेस को, टीवी की नियूस चैनल्स को वारदात को कबर करने का मौका दिया जाता है. इस केस में ऐसा कुछ नहीं हुआ. पुल्टे पुलिस ने मौकाई वारदात को सील कर दिया, आउट ओफ बाउंड कर दिया, हिमारत के जो लोग वहां मौजूद थे, उनको चलता कर दिया. किसी से कोई पूश्टाश नहीं हुई, किसी का कोई बयान लेने की कोशिश नहीं की गई. लाश को मोर्ग भिजवाया गया, और उसके बाद मौकाई वारदात को सील करने तक की कोशिश नहीं की गई. फ्लैट को लाश के वहां से रुक्सत होते ही, उसी शक्स के हवाले कर दिया गया, जिसका की वो था. कमाल है, ऐसे आनन फानन तो पुलिस वाले सडक पर लावारिस पड़ी लाश नहीं उठवाते? कहां उठवाते हैं? आकर पहले लाश का मौईना करते हैं, शिनाक करते हैं, कि औरत की है, कि मर्ट की, जवान की है कि बुड़े की, मौत की वज़ा तलाश करते हैं, कतल हुआ तो अलाई कतल तलाश करते हैं, दाई बाई और उपलब्द क्लियू तलाश करते हैं, लाश के गिर्द चौक से खिंच कर उसकी पोजिशन मार करते हैं, तस्वीरे खिंचते हैं, गवाहों के बयान लेते हैं गवा ना भी हूँ तो दाइम बाइम पूश्टाच करते हैं तब कहीं जाकर लाश को पोस्ट मार्टम के लिए भिजवाने का सामान करते हैं खेल फिल फिर थाने के अध्यक्ष नहीं रात के सवा दो बजे प्रेस कॉंफरेंस की वारदात का फैब्रिकेटिड वर्शन पेश किया कि वो एक एक्सिडेंटल डैथ का केश था वारदात का एक चश्मिदेद गवा पेश किया जिसका बयान मरने वालों को ही मौत का जिम्मेदार ठहराता था और छुटी जिसकी गन चली जिसके फ्लैट में गन चली वो हवा की तरह आजाद केस क्लोस्ट अगले रोज में धाना ध्यक्ष से मिला तो वो भी बोला केस क्लोस्ट मैंने उसे याद दिलाया कि अभी पोस्मार्टम की रिपोर्ट आना बाकी था बैलिस्टिक से एक्सपर्ट की रिपोर्ट आना बाकी था बड़े इत्मिनान से बोला महस फॉर्मैलिटीस थी वो एक ओपनेंट शर्ट एक्सिडेंटल डेथ का केस था जिसमें केकी मिस्तरी का नाम नौजवान भरपूर नशे में वाइलेंट हो उठा था की जाती है कि मरने वाला वाइलेंट नेचर का था और हैवी ड्रिंकर था पुलिस ने ऐसी कोई कोशिश नहीं की इसलिए नहीं की कि करते तो मरने वाले की बाबत जो जानकारी उन्हें हासिल होती वो उनकी कहानी की पॉलिश उतार देती वो पूश्टाच मैंने की तो सुनो क्या पता चला पता चला कि मरने वाला एक शरीफ जिम्मेदार सिंसियर और डेसेंट बिहेवियर वाला आत्मी था सोशल ड्रिंकर था जिसका मतलब है कि मर्यादा में पीता था और पीकर कभी आपे से बाहर नहीं होता था लिहाजा वो इस बात पर बोनी जादव और चश्मिदी गवा शेक मुनिर से नहीं जगड़ा हो सकता था कि उन लोगों ने उसे लूटने की कोशिश की थी आई सी उसके विपरित अब सुनो बोनी जादव का नया केरेक्टर सामने आया है वो हैवी ड्रिंकर था वो मिनाईसर था ब्रक्स का शौक भी रगता था आदी पंगे बास था ग्रांट रोड वाला फ्लैट उसका ठीया था अयाशी का अट्टा था जहां ओल नाइट ड्रिंक्स पार्टिया और संदिग्द चरित्र की लड़कियों का आना जाना आम बात थी ऐसी पार्टियों में मचने वाले हुड़दंग की वज़ा से उसे टोका जाता था तो गन निकाल लिता था और टोकने वाले को जांग से मार देने की धमकी देने लगता था इतनी क्वालिफिकेशन्स है उस चोकरे में लेकिन पुलिस को एक की भी खबर नहीं क्यूं खबर नहीं क्यूंकि ऐसी किसी खबर से खबरदार होने की उनकी मंशा नहीं और क्यूं मंशा नहीं क्यूंकि उस लड़के का ऐसा किरदार सामने आने पर प्रेस को परोसे गए उनके हल पर सवाल या निशान लगता है ओ! पुलिस की कहानी गोली इतिफाक से चली बताती है तक चली बताती है जब वो दो जने गुत्थम गुत्था थे फिर भी गोलियां मरने वाले के जिस्म पर दो मुक्तलिफ जगों पर लगी पुलिस ने इस रुटीन को भी नजर अंदास कर दिया कि बैलेस्टिक्स एक्सपर्ट ने ये स्थापित करना होता था कि गोली फासले से चली या क्लोज रेंज से चली और तज़्दीक इस बात की इसलिए नहीं हो सकेगी क्योंकि लाश का पार्सी रिती रिवास से संसकार हो भी चुका है गोली क्लोज रेंज से चली हो तो गोली खाने वाले के कपड़ों पर गन पाउडर के निशान बनते हैं जितने क्लोज रेंज से चली बताई जाती है दोनों की गुतम गुता हाल में चली बताई जाती है उसमें तो गन बाउडर के निशान बोने जादव के कपड़ों पर भी पाई जा सकते हैं लेकिन पुलिस ने जादव के कपड़ों को काबू में करने की कोशिश नहीं की और केकी मिस्त्री के कपड़ों की किसी को हवा भी मिल जाए तो बोलना I see उपर से गोविन माने नाम का एक गवा शंका जाहिर करता है और दूसरा भीडे दावे से कहता है कि गोलिया तीन चली पुलिस का इन्वेस्टिगेटिंग आफिसर इस बात पर कान से मक्की उड़ाता है तीन चली तो तीसरी गोली कहां गई फ्लैट के एंटर स्टोर में गई जिसे कि फ्लैट के मालिक ने आनन फानन बदलवा दिया और गोली वाला दर्वासा गायब कर दिया ये महद तुम्हारा अंदाजा है कुबूल लेकिन किसी बन्याद पर ठिका हुआ अंदाजा है क्यों खड़े पैर बोनी जादव ने अपने फ्लैट का दर्वासा तबदील कराया कोई नुक्स होगा होगा लेकिन जब ये बात पुलिस की तवज्जों में लाई गई तो तब तो उन्हें बोनी जादव से इस बाबत कोई सवाल करना चाहिए था और पुराने बदले गए दर्वासे की बरामदगी के लिए कोई कदम उठाना चाहिए था या नहीं चाहिए था इस बाबत वो कुछ करना नहीं चाहते क्या करेंगे इन्वेस्टिगेटिंग ओफिसर सब इंस्पेक्टर गोखले बोलता है जब फुर्सत होगी तो करेगा करेगा बराबर करेगा लेकिन ऐसे कोई फुर्सत होने से पहले बोने जादव को खबरदार करेगा दर्वाजे की बाबत कोई सजदी सी कहानी उसे तयार रखने को कहेगा या कहानी खुद गड़ेगा और उसे उसका रिहर्सल कराईगा पुराने दर्वाजे का वजूद मिटा देने का उसे मौका देगा और जब इतना कुछ हो चुका होगा तो तब कहीं जाकर इस काम को अंजाम देने के लिए उसे फुरसत होगी ठीक अब चश्मिदित गवा की सुनो उसका नाम शेक मौनीर है जो की एक संदिग्द चरीतर का आत्मी है जो की पहले माटूंगा में एक पीज़ा पार्लर चलाता था और उसकी ओट में चोरी के माल की खरीत फरोग का धंदा करता था क्या वो फैंस था? हाँ मैंने खुद पता किया है कि जराइन पेशा लोगों में वो डिबे के नाम से मशूर है और सब को मालूम है कि वो फैंस है पिछले दिनों माटूंगा में उस पर पुलिस की रेड भी पड़ी थी लेकिन वो फसने से बच गया था क्योंकि रेड में पुलिस के कुछ हाथ नहीं आया था उस रेड के बाद ही वो बार के धंदे में पड़ा था और ग्रैंट रोड पर उसने उपर नीचे दो बार बार खोले थे बार का क्लोजिंग टाइम एक बजे है लेकिन कहता है कि वारदात वाले रोज यानि कि शनी वार रात को उसने बार बारा बजे ही बंद कर दिया था क्यों कहता है क्योंकि ये स्थापित है कि घातक गोलियां बारा बीस पर चली थी अपनी गवाही के लिए उस टाइम के मताबिक उसने कहने को बार का क्लोसिंग टाइम एड़्जस कर लिया क्योंकि अपनी गवाही में उसने केकी मिस्तरी को पूरी तरह टोन बताना था और उसके साथ जो आगे भी थी उसके चश्मदित गवाह के रोल में अपने आपको फिट करना था तुम जासूस हो, खुब समझते हो कि कोशिश की जाए तो बिग बॉस से ये शेक मुनीर के फैंसी बार का नाम है कोई न कोई ऐसा गवाह, कोई वेटर, कोई दूसरा स्चाफ, कोई कस्चमर खोद कर निकाला जा सकता है, जो इस बात की तस्दीक करेगा कि उस रोज भी बार अपने रुटीन टाइम पर ही एक बचे ही बंद हुआ था ना कि बारा बचे जैसा कि शेक मुनीर कहता है लेकिन पुलिस ऐसा क्यूं करेगी, ऐसा करके क्यूं वो अपने चश्मदीद गवा के बयान को कमजोर करना चाहेगी दबाव में ऐसा कर सकती है किसके दबाव में फर्स करू मीडिया के दबाव में जब तक उस दबाव के तहट पुलिस की किसी हिलडूल की नौबत आएकी तब तक बहुत देर हो चुकी होगी तब तक किसी को क्या यात रहेगा ऐसा गवा तो हाथ के हाथ ढूना जाए तो मिलता है, वर्ना नहीं मिलता हम ढूनेंगे चीक है, मिलकर ये काम करेंगी अभी ज़रा बोनी जादव को बचाने की व्यापक मिली भक्त के इस चार आइटम की बाबत सुनो वो क्या है पोस्मार्टम करने वाले डॉक्टर का नाम किशोर पारिक है जिसने पहले कर्रेक्ट रिपोर्ट जारी की और उसे पुलिस के पास भिजवाया तभी दिलिब भाले कर नाम का एक मवाली उसके पास पहुँच गिया जो कि अंडर वर्ड में बड़ा बटाटा के नाम से जाना जाता है और जो और जो मराठा मंच नामत पोलिटिकल पार्टी के एमपी मदुकर राव साबले का खास बताया जाता है तुम्हें कैसे मालूम कि वो डॉक्टर के पास पहुचा था आंखों से देखा डॉक्टर से कॉन्फरेंस के बाद डॉक्टर के ओफिस से निकलते मैंने उसे अपनी आंखों से देखा ओ उस conference के बाद ही डॉक्टर ने आनन फानन थाने से अपने रिपोर्ट वापिस मंगवाई और उसकी जगा नई रिपोर्ट जारी की क्यूं? क्योंकि पहली रिपोर्ट में जो की इमानदारी से बनाई गई थी दर्श था कि मरने वाले के जिस्म में S.J.C. नाम के ड्रग के अफशेश पाई गए थे S.J.C. हेरोईन जैसी L.S.G. जैसी नशे की खतरनाग गोली है जो की इतनी महंगी है और 200 रुपए की एक की हर कोई उसे नहीं अफोर्ट कर सकता और ना हासिल कर सकता है वो रिपोर्ट जारी होने का मतलब ये होता कि केकी मिस्तरी शनिवार रात को विस्की के नहीं S.J.C. के नशे में था जबकि पुलिस के कहानी में सारा जोर इस बात पर है कि बिग बॉस बार में वो इतनी पी गया था कि होश खो बैठा और बार से बाहर आकर फुट पात पर बेहोश होकर गिर पड़ा दूसरे उसका एमप्लॉयर शाह नवास खान गैरंटी करके कहता है कि केकी मिस्तरी ड्रग एडिक नहीं था लेहाज़ा पुलिस की कहानी में विश्वस्नियता बनाई रखने के लिए यह जरूरी था कि पोस्मार्टम के रिपोर्ट में एस्टेसी का जिक्र ना आता इसलिए डॉक्टर को रिश्वत देकर रिपोर्ट तबदिल कराई गई इंस्पेक्टर ने हाथ आई ओरिश्नल रिपोर्ट लॉटा दी इससे साबित होता है कि रिश्वत के व्यापक माया जाल में वो भी शरीक है तुम्हें ये बात कैसे पता चली? मेरे से हजार रुपए एंटने के तमन नाई मुझे जानते पहचाने पहचानते मोर के एक करमचारी ने इस शर्ट पर मुझे बताई कि उसका नाम बीच में नहीं आएगा उस मवाली को क्या नाम बोला? दिलिब भाले कर उर्फ बड़ा बटाटा उसे एस चैसे की बाबत कुछ कैसे मालुम हुआ? एक ही तरीका मुम्किन है क्या? जरूर बोली जादव ने बताया जरूर वो ड्रग एडिक्ट है जरूर वो गोली किसी तरीके से बार में उसी ने केकी मिस्तरी को खिलाई और बाद में किसी वक्त ये बात बड़ा बटाटा को बताई उसने ऐसा क्यूं किया? ताकि केकी मिस्तरी गंभी नशे की हालत में पहुंच जाए और वो ऐसा क्यूं चाता था? ये मुझे नहीं मालुम नहीं मालुम से मेरा मतलब है कि मुझे कोई फर्स्ट रैंड जानकारी नहीं लेकिन था कोई लड़की का चकर ही मुझे गुमनाम कॉल लगाने वाला जो कि अब मुझे मालुम है कि कौन था? वो बोला कि केकी मिस्तरी के साथ कोई लड़की थी बोनी जादव नशे में जिसके पीछे पड़ा था यहीं बात है जीत सिंग ने उसी लड़की की तलाश के लिए मुझे एंगेस किया है वो चाहता है कि केकी मिस्तरी ने जो कि उसका वाकिफ कार था उसे खुद बताया था कि लड़की उसकी पुरानी वाकिफ थी जो कि पंजी से इधर की किसी नाइट क्लब में या नाइट क्लब जैसी किसी जगा पर एक रात का शुक्रवार रात का स्पेशल शो करने आई थी वो लड़की गायब है गायब है खुद है या फिर उसने तो ऐसा नहीं कहा कर दी गई है दूसरी बात की संभावना इसलिए ज्यादा है कि उसके खुद गायब होने की कोई वज़ा नहीं गायब कर दी गई है तो चाकर भी वो केकी मिस्त्री के साथ हुए हाथ से की बाबत अपना बयान देने के लिए सामने नहीं आ सकती क्या पता अब तक खलास कर दी गई हो हो सकता है मैं कल से अपनी तफ्तिश शुरू करूंगा फिर देखेंगे क्या हाथ आता है जलानी जीप सिंग कहता है कि केकी की मौप के रहस्य की कुन जी वो लड़की है वो कहता है वो लड़की मिल जाएगी तो सब दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा हम् उसका ओर्डर टॉल ओर्डर ये है कि हम दोनों मिलके केकी मिस्त्री के पीछे जो शड़यंत्र है उसे यूँ उजागर करें कि उसका नाम बीच में ना आई ऐसा क्यूं? क्यूंकि तुम्हारा इंस्पेक्टर गोविलकर किसी और केस के सिलसिले में पहले ही उसका दुश्मन बन बैठा है इंस्पेक्टर गोविलकर को खबर लग गई कि जीत सिंग की टांग केकी मिस्त्री वाले केस में भी फसी हुई है तो उसके साथ बहुत बुरी होगी हम बात को चौर कर रहे थे हाँ अब हम सेफली ये मान के चल सकते हैं कि बोनी जादव केकी मिस्त्री के साथ आई लड़की के पीछे पड़ा था और उसने केकी मिस्त्री को आउट आफ एक्शन करने के लिए ही धोके से उसे एस्टेसी की गोली खिला दी थी हाँ लेकिन इस बात में फचर ये है कि शेक मुनिर कहता है कि उस रात बार में केकी मिस्त्री के साथ ऐसी कोई लड़की नहीं थी वो तो ऐसा ही कहेगा अगर वो सिखाया पढ़ाया गया गवा है तो उससे ऐसा कहलवाया जाना जरूरी है और ना केस का तो हुलिया ही बदल जाएगा फिर तो लगेगा कि उस लड़की को हासिल करने की खातिर बोनी जादव ने केकी मिस्तरी के खून से अपने हाथ रंगे बिल्कुल इसी वज़ा से तो वो फ्लैट में गुजी जनाना चीको की आवास को टीवी से निकली आवास बताता है जूट बोलता है लेकिन साबित करना मुहाल है मैंने केस के इन्वेस्टिगेटिंग ओफिसर सब इंस्पेक्टर गोकले के साथ एक बलफ खेला था जिसमें वो फर्स भी गया था घबरा किया था घबरा क्या गया था सन्नाटे में आ किया था क्या बलफ खेला था मैंने बोला था गोली चलने के टाइम के आज पास किसी चैनल पर भी ऐसा कोई प्रोग्रेम नहीं आ रहा था जिसमें कोई इस्तरी पात्र हो जो कि प्रोग्रेम के मिडल में एका एक चीख पढ़ने लगती हो तुम्हारा मतलब है नवलानी हैरानी से बोला यूहीं फटा मार दिया असल में ऐसे कोई वेरिफिकेशन नहीं की हाँ लेकिन लाइन ओफ एक्शन तो ये खराब नहीं की तो जा सकती है हाँ की तो जा सकती है वक्त खाओ काम है लेकिन किया जा सकता है करेंगे वीडियो से आ रही थी, नेता लोगों की तरह पुलिस वाले भी कह देंगे कि प्रेस ने उनके चश्मदित गवा को मिस्स कोट किया था, उसने वीडियो ही कहा था, लेकिन समझा टीवी गया था, ये भी ठीक है, वो जिस भेडे नाम के गवा का मैंने जिक्र किया, वो कहता है कि शनिवार आधी रात को, जो तीन जरे उसने बोनी जादफ के फ्लैट के दर्वाजे पर खड़े देखे थे, उनमें से एक कोई लड़की थी, क्या वो दावे से कहता है? कहता तो दावे से ही है, लेकिन 65 साल का है, बाइफोकल्स लगाता है, और उसकी दूर के निगा ऐस वैसी ही बताई जाती है, उपर से पता चला है कि रात को सेडियों में ज्यादा रोशनी नहीं होती, रोशनी वाली बात इतनी एहम नहीं, वो सूरत पहचानने के मामले में एहम होती है, और अदमी में फर्ट तो साई से भी किया जा सकता है, निगा के बारे में क्या कहता है खुद वो अपनी निगा में कोई नुक्स नहीं मानता, बोलता है नुक्स है तबी तो चश्मा लगाता है, जिससे की नुक्स दूर हो जाता है, बात तो ठीक कहता है, ठीक और खतरनाक, खतरनाक, अगर उसकी बात पर एतबार लाया जाए, तो पुलिस का चश्म दित गवा तो अपने आप ही फर्जी साबित हो जाता है, कैसे? सुनो कैसे, ये तो स्थापित है कि वहाँ तीन जने पहुंचे थे, पुलिस की स्चोरी भी यही कहती है, लेकिन पुलिस की स्चोरी के मताबिक, वो तीन जने केकी मिस्तरी, बोनी जादव और शेक मुनीर थे, अगर भी कीती तो बाकी दो एक मरने वाला और दूसरा मारने वाला तो हुए ही हुए? एक्जेक्टली, तो फिर चश्मदित गवा कहां आस्मान से टपका किया? नहीं टपका, कैसे टपकेगा? तो? तो ये कि वारदात का कोई चश्मदित गवा था ही नहीं? था ना भाई, वो लड़की के वजूद को पुलिस खातिर में नहीं लाना चाहती. लड़की का कई जगा से हिंट मिलने के बावजूद उस बाबत कोई तफ्तिश नहीं की. गवा गोविन माने ने कहा कि उसने नीचे फ्लैट से आती लड़की की चीखों की आवाज सुनी थी. तो अपने लेकिन पुलिस ने उसका बयान दर्च करना जरूरी नहीं समझा. खुद मैंने ये संभावना पुलिस के सामने जाहिर की तो भी कांग से मक्खी उड़ाई. ये गौर तलब बात है कि पुलिस का मुकमल केस एक चश्मिदी गवापर टिका हुआ है. हर बात का, हर एक बात का गवा शेक मुनीर है. केकी मिस्तरी टून था. शेक मुनीर कहता है. मरने वाला फुट पात पर बेहोश लुटका पड़ा था. शेक मुनीर कहता है. उसे उठा कर बोनी जादव के फ्लैट में लाया किया. शेक मुनीर कहता है. वहा केकी मिस्तरी ने बोतल से बोनी जादव प मुनहसर है कोई किसी बात पर सवाल या निशान लगाती उंगली उठाता है तो शेक मुनीर की गवाही के हवाले से पुलिस उंगली वापिस उठाने वाली की और मोर देती है इसे गवा को दर किनार करके हालात का तफसरा करो और फिर देखो कि कैसे पुलिस का केस धेर होता है तुम्हारी बात बिलकुल सही है, मुझे इस सो फिसदी इतिफाक है, लेकिन जब रक्षक ही भक्षक बने हुए हो, तो एरे गेरे की पेश तो नहीं चलती ना, जिसकी पेट पर खुद पुलिस हो, उसे जुटा गवा करार देना, कोई हसी खेल है जीत सिंग जैसा कोई शक्स ऐसी बात जुबान पर लाएका, तो पुलिस लाश का पता लगने नहीं देखी, ऐसे में पुलिस जैसी गुंडों की संगडित जमात से कोई लोहा लेने का होसला कर सकता है, तो वो मीडिया है, पुलिस के किलाफ अब तुम्हारा अकपार ही कारग हत्यार साबित हो सकता है, वो इंस्पेक्टर गोविलकर अकपार की आवास का गलाग घोटने की कोशिश में भी है, क्या मतलब? आज सुबह मेरे एडिटर अजीद दख के पास पहुँच गया, एमपी साबले का हवाला देने लगा, यूनियन लीडर चगन जादव का, जो क प्रेस में ज्यादा ना उचारा जाए, ताकि एक बेगुणा नौजवान लड़का, उसके सगे वाले नेता लोग खाम खा की बदनामी से बच सके, मेरे पर अंकुष लगाए जाने की तो उसने खास तोर से मांग की, फिर तुम्हारा एडिटर क्या बोला, क्या उसने तु स्चोरी को मसबूत बनाओ, वेरी गुड, अब तुम अपनी स्चोरी को कैसा मसबूत महसूस करते हो, तुम बताओ, तुमने भी तो सब सुना है, नहीं, तुम बताओ, बहुत ज्यादा मसबूत नहीं महसूस करता, अपनी स्चोरी से तालुक रखता जो कुछ मैंने तुम् उसकी बुनिया दिया तो हालात हैं, जिनका तर्जुमा मैंने अपने ढंक से किया, कोई दूसरा करेगा, मसलन पुलिस या पबलिक तो अपने ढंक से करेगा, और या वकीलो जैसी दलीले हैं, जो सुनने में बहुत असरदार लगती हैं, लेकिन जिने ओवर रूल किया जा सकत है, मेरी स्चोरी तो मस्बूत तभी बन सकती है, कि या शेक मुनीर अपने बयान से हिल जाए, जो की मौझूदा हालात में नामुम्किन लगता है, हिला, तो उसके शेक मुनीर के शेक मुनीर मरहूम बनने में कोई वक्त नहीं लगेगा, या जीत सिंग सामने आई, और अप भी मुझे अप्रोच किया होता, ये बात भी चीक है, पुलिस को या उनकी स्चार विटनेस को हम छोटी मोटी बात पर जूटा करार दे सकते हैं, लेकिन या तो उसकी लिपपोती हो जाएगी, या उसे एहम नहीं करार दिया जाएगा, मसलन टीवी प्रोग्रेम को पिन के दिखानी की बाबत, तुमने खुदी कहा है, कि चश्मिदित गवा कह देगा, कि वीडियो चल रहा होगा, आखिर वीडियो की आवाज भी तो टीवी से ही निकलती है ना, गोलिया तीन चली होने का दावा करने वाले गवा को, या तो पुलिस की एक ही घुड की चुप कर देगी, या कहेगी कि उसे वहम हुआ था, जो दर्वाजा बदला गया, उसकी बाबत तो मानते ही हो, अब उसकी राक भी बरामत नहीं होने वाली, पोस्मार्टम रिपोर्ट की बाबत डॉक्टर कह देगा, कि उसने रिपोर्ट दो बार नहीं बनाई थी, पहली ही रिपोर तुम्हें पहली रिपोर्ट में स्टेसी के जिक्र की बाबत बताया था तब उसका ऐसा हाल किया जाएगा कि बाकी जिंदगी वो तुम्हारी सूरत पहचाने को तयार नहीं होगा। बैलिस्टिक्स की रिपोर्ट पुलिस के घर की बात है। बाकी मरने वाले का या मारने वाले का किरदार उसका शनीवार रात का बिहेवियर गोली गुत्तम गुत्ता हालत में एक्सिडेंटली चली तो यूँ चली दो गोलियां एक ही जगा क्यों नहीं लगी। ये सब सरकम्स अग्सेंशल बाते हैं जिने किसी कतल के सबूत का दर्जा नहीं दिया जा सकता। अरे मेरे भाई, तुम तो एम पुलिस के प्रवक्ता की तरह बोल रहे हो। तुम्हारी बातों से तो लगता है कि अब तक मैंने अपना टाइम ही बर्बाद किया। नहीं, टाइम तो नहीं बरबाद किया तुम्हारी भाग दोड़ने वैसी हलचल तो बराबर मचाई है जैसी ठहरे पानी में पत्थर फैंगने से मचती है तुम्हारी तफ्तीश ने किसी को फिक्र मन किया होगा किसी को खबरदार किया होगा तो किसी को खौफ जदा किया होगा देख ले न, आइंदा 24 घंटों में कुछ प्रतिक रियाए तो तुम्हारे अकबार में तुम्हारी रिपोर्ट के छपे बिना ही सामने आ जाएंगी वो तो हुआ, लेकिन पुलिस का केस धराशाई हो तो कैसे हो वो तो एक ही तरीके से हो सकता है वो लड़की मिले? हाँ, हालात पुकार पुकार कर कह रहे हैं कि उस वारदात का जैनुवन चश्मदित गवा कोई है तो वो लड़की है इसलिए मुझे लगता है कि वो खौफ जदा होकर भागी नहीं थी उसे मौकाई वारदात से गायब किया गया था ऐसे गवा को कौन जिन्दा छोड़ता है? अभी तो जिन्दा ही होगी वरना 48 घंटे होने को आ रहे हैं वारदात हुए अब तक उसकी लाश बरामत हो गई होती जाने कि मुझे लगता है कि जब होगी लाश ही बरामत होगी लाश भी बहुत कुछ बोलेगी और नहीं तो ये बोलेगी कि वो थी कौन उसकी आइडेंटिटी एक्सपोज होने से भी कोई ऐसी बात मालूम हो सकती है जो कि असलियत की तरफ इशारा बन सके कल से शुरू करोगे उसकी तलाश हाँ दिल लगा के तुमसे फौरण मुलाकात ना हो सकी जो की ज़रूरी थी वरना आज शाम से ही करता क्या मेरी मदद से कुछ बनेगा अभी ज़रूरत नहीं होगी तो बोलूँगा वैसे भी मेरी राए में अभी तुमें पुलिस के कारे कलापों पर उनके कथित चश्मदीद गवा पर और टीवी प्रोग्रेम सच में चेक करके और शनिवार रात का बिग बॉस का क्लोजिंग टाइम चेक करके गवा की बात जोटी साबित करने पर तवज्जो देनी चाहिए बोनी जादब को भी टटोल सको तो बात ही क्या है उससे क्या हात आएगा उससे ड्रग एडिक्ट साबित कर सकोगे तो बहुत कुछ आत आएगा ये बात तो ठीक है अब ये किस्सा बंद करो क्योंकि इसके चलते नशा नहीं हो रहा और गिलास खाली करो ताकि मैं नए ड्रिंक्स ओर्डर करूँ येस बॉस ठीक नौ बजे जेट सिंग बिग बॉस में पहुँचा और पूर्व निर्देशा नुसार बार पर एक खाली स्चोल पर जा बैठा डिबा वहां नहीं था बारमेन उसके करीब पहुचा तो उसने विस्की का ओर्डर दिया उसने एक अनिवारिता के तौर पर उस ड्रिंक का ओर्डर दिया था वास्तव में उसकी उस शाम बहुत बहुत खुश्यार खबरदार रहने की मन्शा थी आज उसकी कोताही की वज़ा से कोई पंगा पढ़ता तो कल इंस्पेक्टर गोविल करके कहर से उसे कोई नहीं बचा पाता बारमेन ने जाम उसके सामने रख दिया जीत सिंग ने एक सिगरेट सुलगा लिया और साथधानी से बार पर और हॉल की टेबल्स पर मौजूद हर सूरत पर निगा दोडाई कोई परिचित चेहरा उसे नहीं दिखाई दिया कोई उसे खुद में दिल्चस्पी लेता नहीं दिखाई दिया पंदरा मिनट गुजरे उतने समय में उसने अपना गिलास जितना खाली किया था उतना सोडे से वापिस भर लिया था आफिस का दर्वासा खुला और डिबा बाहर निकला उसका रुख किसी और ही तरफ था लेकिन जेट सिंग पर निगाँ पढ़ते ही वो ठिटका फिर वो भीतर की तरफ से उसके करीब पहुँचा जेट सिंग ने पेशानी से दाया हाथ लगा कर उसका अभिवादन किया कब से बैठा है वो भवों में बल डालता बोला पंद्रा विस मिनट हो गए जेट सिंग ने सहच भाफ से उतर दिया क्या आज कोई सवाल नहीं मेरे से तू मेरे को गलत समझता है खल तो गले पड़ रहा था अरे नहीं मिया चल नहीं तो नहीं सही एक बात मेरे को बता पूछ ये ठीया बहुत पसंद आने लगा है क्या क्या मतलब रोज आता है तेरे को एतरास तो मैं आना बंद कर देता हूं अरे नहीं कस्चमर से कौन एतरास करता है तो ऐसे इच पूछा शाम को किधर तो जाना ही होता है ये मेरे दोस्त का ठीया इसलिए इधर आने को अपने आप मन करता है आज कर उसके धीमी आवास हो गई काम का आज कोई नहीं निगामे अभी नहीं सच बोले तो अभी काम की मरसी ही नहीं है कैसे होगी पूना वाले काम में मोटा माल जो हाथ लगा यही समझ ले तीस लाक खुला खर्च करे तो भी टैम बहुत लगेगा खलास होने में ऐसा ही छै एश कर भीडू वो वहाँ से हट गया साड़े नो बच गए उस दोरान बार मैन एक बार उसके सामने पहुँचा लेकिन उसने पहले ही इंकार में सिर हिला दिया तभी एक अकेले आदमी ने वहाँ कदम रखा वो प्रवेश द्वार के करीब ही ठिटक गया और उसकी निगा पैन होती सारे हॉल में घूमने लगी आखिरकार वो जीट सिंग पर ठिटकी जीट सिंग की निगा भी उससे मिली वो आदमी लंबे डग भड़ता जीट सिंग के करीब पहुँचा जीट सिंग वो बोला जीट सिंग ने सहमती में सिर हिलाया बड़ा बाप मिलना मांता है कौन बड़ा बाप? जिससे मुलाकात की खातिर इधर बैठेला है जिससे कल मुलाकात नहीं हो सकी क्योंकि नौ दस और नौ बीस के भीतर किधर खिसक गया? पिछले रास का वो रोज का वो हवाला ये सिद करने के लिए काफी था कि इंस्पेक्टर गोविलकर द्वारा प्रस्तावित जो मुलाकात शनिवार और इत्वार नहीं हो सकी थी वो अब होने वाली थी किधर है बड़ा बाप? प्रत्यक्ष्टर जीत सिंग बोला मालुम होएंगा ना? वो आदमी बोला मैं लेने को आया ना? कौन है? वो भी मालुम होएंगा इधर से नक्की कर जल्दी जीत सिंग ने अपना गिलास खाली किया बार्मेन को बिल चुकाया और उठकर उसके साथ थो लिया वो इमारत से बाहर निकले इधर स्टेशन से विप्रेट दिशा में सडक पर इशारा करता वो बोला सेहमती में सेर हिलाता जीत सिंग उसके साथ कदम से कदम मिलाता फुट पाथ पर चलने लगा उसे 200 कदम से ज्यादा नहीं चलना पड़ा आगे फुट पाथ से लग कर एक सिल्वर कलर की फोर्ड आइकोन खड़ी थी एक कदम आगे निकल कर उसके जोड़ीदार ने पीछे का दर्वासा खूला और भीतर की तरफ इशारा किया बैटने से पहले जीत सिंग ने जुक कर भीतर जांका तो पाया कि भीतर जो व्यक्ति बैठा था वो इतना मोटा था कि उस बड़ी गाड़ी में भी दो तेहाई सीट गेरे जान पड़ता था वो सिगरेट पी रहा था जिसका वो कश लगाता था तो होंटों के एर्द गेर्द का हिस्सा थोड़ा रोशन हो जाता था अन्यता अंधेरे में उसकी सूरत देख पाना मुहाल था वो भीतर बैट कया दूसरे व्यक्ती ने उसके पीछे दर्वाज़ा बंद कर दिया और आगे ड्राइविंग सीट के दर्वाज़े की और बढ़ा घूम किया मोटा खर खराती आवास में बोला हौन बचे तो आना उस व्यक्ती ने दर्वाज़े का हैंडल छोड़ दिया पर सहमती में सेर हिलाता फुट पात पर आगे बढ़ चला मोटा सिग्रेट के कश लगा था खामोशी से उसे जाता देखता रहा जब वो काफी दूर निकल गया तो उसने सिग्रेट खिड की से बाहर फैंक दिया और पहलू बदला जेट सिंग वो बोला हाँ जेट सिंग बोला उसने अपना कोई परीचे देने की कोशिश नहीं की जेट सिंग उसके दुबारा बोलने की प्रतिक्षा करता रहा कल तो इधर नहीं था वो बोला चकोर पूरा दस मिनट उपर बार में तेरा वेट किया पंड तो उसे कहीं दिखाई नहीं दिया सौरी बोलता है बाप अपन उधर ही था पंड एन उसी दस मिनट के वास्ते बार में नहीं था मालूम क्यों नहीं था बार का मालिक तेरा फ्रेंड उसके आफिस में उससे बात करता था मिस्चेक हुआ बाप अब उनको बार से उठके जाने का नहीं था अब जो हुआ सो हुआ आज इसी वास्ते टैम से थोड़ा पहले पहुँचा और पक्की करके बैठा कि बार से हिलने का नहीं था ठीक किया क्या अब मतलब की बात करें करो न बाप गोविलकर कुछ बोला क्या नको बोला जो बोलेंगा आप बोलेंगा हाँ उसने पहलू बदला तो जीत सिंग ने खुद को दर्वाजे और उसके बीच में फस्ता महसूस किया फिर थोड़ी विप्ते दिशा में हिलडूल हुई और उसके ठीक से बैट पाने की गुंजाईश बनी वो क्या है कि तेरे को एक भीडू को तपकाने का है तपकाने का है जीत सिंग को उसी बात की उमीद थी फिर भी उसने हड़ बढ़ा कर दिखाया नहीं समझा क्या लुड़काने का है खलास कर दे का है वो तो मैं समझा बाप पन क्या पन मर्डर मतलब फांसी अरे पकड़ा जाएगा तो ना सब इतना सेफ है कि तेरे पकड़े जाने का कोई चांस नहीं जीत सिंग का जी चाहा की बोले मोटे तो खुद क्यों नहीं करता अपने चकोर को क्यों नहीं बोलता लेकिन वो खामोश रहा है कौन वो जीत सिंग बोला क्या जरूरत है जानने की बाप जिसको टपकाना हो उसके बारे में कुछ मालूम तो होना चाहिए कुछ क्या सब कुछ मालूम होना चाहिए काहे बाद में उसके घर में अफसोस करने चाहेगा क्या वो तो नहीं जाएगा पर कुछ नहीं मालूम होना चाहिए कुछ मालूम होना जरूरी नहीं तेरे को एक भीडू दिखाने का है और बोलने का है उसे किधर टपकाने का है फिर खाली तेरे को अपना काम करने का है एक गोली सही ठिकाने पर और तू फ्री बाप मेरे को उसको चिकोटी काटके आने का नहीं है शूट करने का है शूट करने का है तो मेरे को मालुम होना चाहिए कि किसे शूट करने का है और क्यूं शूट करने का है? क्यूं शूट करने का है? यानि कि तेरे को वज़ा भी बतानी पड़ेगी? हाँ, वर्ना, वर्ना क्या? वर्ना जाता है, उसने दर्वाजे का हैंडल थामा. नतीजा मालूम क्या होगा? मोटा सक्टी से बोला. देखेंगा बाप, मैं इंस्पेक्टर गोविलकर से एक सौधा किया. एक काम करने को बोला, जो कि अब मालूम पड़ता है कि तुम्हेरा है और डेंचर काम है. इतना डेंचर की एक कदम गलत पड़ गया, तो दूसरा जेल में और तीसरा फांसी के फंदे पर. खाम खाम, इंस्पेक्टर है ना? इंस्पेक्टर है, कोई कमिशनर नहीं है, चीफ मिनिस्टर नहीं है, गवर्नर नहीं है, वो अपने धाने का शेर है, अक्की मुंबई का मालिक नहीं है. काफी शाना है शाना किधर है बाप मजबूर है शाना होता तो कतल की पेश कर सुनने को इधर तुम्हारे पास बैठा होता तू क्या चाहता है वही जो कुर्बानी का बक्रा चाहता है उसको मालुम तो हो वो क्यों कुर्बान हो रहा है तेरे जो कुछ नहीं होगा तेरे को कुर्बान होना नहीं किसी को कुर्बान करना है सेफ काम है वो भी तभी पक्की होएंगा जब मेरे को इस चोरी का पता चलेंगा हम वो एक शन खामोश रहा और फिर बोला हैंडल छोड़ टिक के बैट जीद सिंग ने हैंडल पर से हाथ हटा लिया गोविलकर मेरे को बोला तू मिलेगा तू बक्री की तरह मिम्याएगा वो बोला तो तू कड़क बोलता है जीद सिंग चुप रहा उसका नाम जॉर्ज डेविस है क्या गोवानी है क्रिश्चियन इसाई हाँ यूनियन लीडर है और अंडरवर्ड के कुछ ताकतवर भाई लोगों के हाथों का खिलोना बना हुआ है भाई लोगों के उससे काम सवरते हैं इसलिए वो उसको आगे आना मांगते हैं यूनियन लीडर तो कई तरह के होते हैं वो किधर का है डॉक वरकर्स का गोदी करमचारियों का उधर बड़ी और ताकतवर यूनियन एक ही है जो कि अलेक्जेंडरा डॉक वरकर्स यूनियन कहलाती है ये यूनियन का पुराना अंग्रेजों के टाइम से चला आ रहा नाम है तब अलेक्जेंडर डॉक के ही गोदी करमचारी इसके मेंबर होते थे अब ये बैलाओट पायर से लेकर हाजी बंदर तक के तमाम गोदी करमचारीयों की सबसे बड़ी यूनियन है कुछ चोटी मोटी यूनियन और भी है उधर लेकिन उन सारी यूनियनों के सारे मेंबरों को भी जमा किया जाए तो वो इस बड़ी यूनियन के मेंबरों का 20% भी नहीं बनते इसलिए इस यूनियन के प्रधान का ओधा कब जाने के लिए हर कोई तडपता है लेकिन मेरे रहते काम्याब कोई नहीं हो पाता अब का प्रधान तुम है बाप? हाँ और अभी नहीं पिछले सत्रा साल से हूँ ये जॉर्ज डेविस पहला बेडू है जिसने मेरे प्रधान की कुर्सी के लिए कोई खत्रा पैदा किया है वो काली अपनी जाती हैसित आजमाए तो मेरे सामने कहीं नहीं ठहरता लेकिन मैंने बोला ही है कि उसे भाई लोगों की मवालियों की समगलरों की सपोर्ट है क्यूं है? क्या बोला? उसे मवालियों की समगलरों की सपोर्ट क्यूं है? क्योंकि वो खुद भी ऐसा ही चै मवाली है, स्मगलर है, भाई है हाँ तभी मैं क्या कह रहा था? हाँ, असल किस्था ये है कि बड़े भाई लोग जो जॉर्ज डेविस की पीट पर है मुझे हटवा कर डॉक पर कहने को जॉर्ज डेविस का लेकिन असल में जॉर्ज डेविस का नहीं उसके जरिये अपना दबदबा बनाना चाहते है ताकि उनके स्मगलिंग के कारूबार सहूलियत से चल सके इस बड़ी यूनियन का प्रधान डॉक पर बहुत ताकत रखता है उसके एक इशारे पर हजारों गोदी करमचारी काम बंद करतेते हैं फिर बंदरगा पर लगे जहाजों पर से ना माल उतारा जाता है ना चड़ाया जाता है इसलिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने वाले बड़े व्यपारियों का भी हकूमत पर दबाव होता है कि इस यूनियन के प्रधान से ना बिगारी जाए भाई लोग प्रधान के इस ताकत को समझते हैं इसलिए इस कुर्सी पर अपना आदमी देखना चाहते हैं जो कि जॉर्च डेविस है बड़े स्मगलरों के जो कि वरकरों को राजी रखने के लिए उन पर खुला पैसा लुटा सकते हैं इस जॉर्च डेविस की पेट पर होने की वज़ा से इसने हाल में इतनी मशूरी हासिल कर ली है कि आएंदा जब भी चुनाफ होगा मेरी जगा उसका यूनियन लीडर चुना जाना पक्का है और मेरे को धक्का दे जाएंगा बाब तुम्हारे हाथ में ताकत है आजमाई काहे नहीं जो कदम अभी मेरे को आगे करके उठाना मानता है वो पहले नहीं उठाया उठाया ना बरोबर उठाया अभी डेर महीना पहले टपकाने का इंतिजाम किया पर्ण साला बच गया कैसे? कैसे क्या? अपना मेरू ठीक काम नहीं कर सका पुलिस की पकड़ में आने से ही बाल-बाल बचा पर ऐसा बचा कि उसके बचने में भी लोचा पुलिस उसको पहचान लिया पकड़ा जाता तो सब पोल खोल देता आखिर मिला वो पुलिस को मिला पर पैरो पर खड़ा नहीं मिला माहिन क्रिक में लाश तैर्टी मिली ओ बहुत किस्मत वाला भीडू जॉश डेविस जो बच किया बच किया तो बहुत शोर मचाया साफ इल्जाम लगाया कि उस पर हुए जान लिवा पुलिस कमिशनर को खुद हुक्म लगाया कि अगर उस इल्जाम में कोई दम था तो सक्त कारेवाही की जाए क्या तुम्हारे खिलाफ और किसके खिलाफ जब इल्जाम मेरे पर था तो मेरे खिलाफ ही तो ओ कमिशनर ने इस बात के लिए एक टास्क फोर्स बनाई जिसका इंचार्ज एक DCP को बनाया टास्क फोर्स ने हर उस भीडू की शिनाक्त की और उससे सक्त पूश्टाश की जो की मेरा करीबी माना जाता था कोई मेरे खिलाफ तो नहीं बोला पर ऐसे मेरे सारे करीबी और भरोसे के आदमियों की पुलिस को शिनाक्त हो गई अब वो तमाम आदमी पुलिस के निगाह में है इसलिए उस भीडू को टपकाने को उनमें से किसी को नहीं बोला जा सकता जबकि ये काम जल्दी होना ज़रूरी है क्योंकि इलेक्शन करीब है अब ये ज़रूरी है कि ये काम कोई ऐसा भीडू करे जिसका मेरे साथ कोई दूर दरास का भी रिष्टा ना जोड़ा जा सके और ऐसा भीडू मैं है हाँ मेरे को चुना इस काम के वास्ते हाँ मैं काहे क्या तेरे को नहीं मालूम क्या नहीं मालू गविल कर क्या बोला तेरे को कुछ नहीं बोला खाले इतना बोला किसी का कोई काम करने का था ये नहीं बोला कि खोन से हाथ रंगने का था अरे तेरे को बोला तो तेरे को खोद समझना चाहिए था या नहीं से चाहिए था क्या समझना चाहिए था यही कि तो इस काम के लिए fit तेरे को कतल का तजुर्बा है और तेरे में कतल करने का होसला है गोविलकर बोला तो पहले ही कई कतल कर चुका है अभी हाल ही में धारावी में चार किये नहीं किये तेरे पर कतल का इल्जाम है इल्जाम होना और कतल किया होने का सबूत नहीं होता अरे, क्यों बॉम मारता है, क्यों मेरे से जुबान लडाता है तू फसा हुआ है, तू गोविलकर से बाहर नहीं जा सकता अभी नहीं फसा हुआ, पंखून से हाथ रंगेगा तो फसेंगा फिर मेरी लाश भी समंदर में तैड़ता होएंगा ऐसा नहीं होएंगा उस भीडू के साथ क्यों हुआ ऐसा क्यूंकि वो फेल हुआ पास भी होता तो यही छोता बाप जो खत्रा उसके फेल होके पकड़े जाने से तुम्हारे को था वो पास होके पकड़े जाने से नहीं था क्या वो चुप रहा तुम बोला कि बद जाने पर वो जॉर्ज करके भीडू इतना शोर मचाया कि आवाज होम मिनिस्चर तक गई होम मिनिस्चर ने कुद पुलिस कमिशनर को इस बाबत हड़काया तुम मेरे को बोलो बाब जो भेडू बड़ा यूनियन लीडर है जो एक काती लाना हमले से बाल-बाल बचा उसको पुलिस कोई प्रोटेक्शन नहीं दिया होएंगा क्या वो तो दिया उसके मुँ से निकला अभी बोला ना अंदर की बात क्या किया एक हत्यार बंध हवलदार दिया बस खाना पूरी की उसको भी ऐसा इश लगा इसलिए एक प्राइविट सेक्यॉरिटी कंपनी से वो अपने वास्ते दो कमेंडो स्चाइल गर्मेंट ठीक किया जो जिधर भी वो जाता है उसके साथ होते है और पुलिस वाला रात को उसके घर पर डियूटी भरता है डियूटी क्या भरता है सोने आता है एक तरह से उसके डियूटी तभी शुरू होती है जब जॉर्ज डेविस घर लोटता है और अगली सुबह उसके घर से निकलते ही खत्म हो जाती है क्योंकि तब तक उसके प्राइविट गण मैन आ जाती है जो अक्खा टैम आजू बाजू उसके साथ होते होएंगे मैं टपकाने के इरादे से उसके करीब भी फटकेंगा तो वो मेरे को भून के रख देंगे अक्खा टैम नहीं, हर जगा नहीं क्या बोला बाप? तु मेरे को बोलने तो देता नहीं, बीच में टोक देता है वह इस तो मैं बोलने लगा था, जब तु बात को किधर और ही ले उड़ा था सौरी बोलता है बाप एक टैम, एक जगा ऐसी है जिदर उसके गण मैन, उसके साथ नहीं होते कौन सा टैम, कौन सी जगा? इसाईयों का कब्रिस्तान, जिसे वो लोग सिमेट्री बोलते हैं किधर? कांदी वली में, जहां वो हर शुकरवार शाम को अपनी मा की कब्र पर फूल चड़ाने जाता है हर हफते? अभी तीन महीना पहले मरीना, इसलिए अभी जजबात जोर मारते हैं वहीं अंडर्टेकर का फ्यूनरल पार्लर है, एक बाजू में जिदर जलाने का वास्ते बिजली की भटी है और दफनाने के वास्ते ताबूत मिलते हैं वो काफी बड़ा कब्रिस्तान है और उसकी मा की कब्र गेट से काफी दूर है वह इच एक जगा है, जहां वो किसी गन मैन को लेकर नहीं जाता क्यूंकि वो अपनी मा के साथ अखेला होना मांगता है इसलिए उन दोनों को गेट पर छोड़के जाता है सिमिट्री में फ्यूंडर पार्लर के रास्ते में दाखिल भी हुआ जा सकता है और फ्यूंडर पार्लर में दाखिले पर कोई पाबंदी नहीं है शाम को जबकि सूरज डूबने की तयारी कर रहा होता है वो उधर जाता है अपनी मा की कब्रे के करीब आठ दस मिनट ठहरता है और उधर फूल चड़ा कर लौट आता है तुम्हारे लिए उसे उधर शूट कर देना इजी पन बाप मैं कभी गन नहीं चलाया बंडल मारिला है कभी हाथ में नहीं थामा अरे गोविलकर बोलता है कि चार में से दो खून तुने मैं कोई खून नहीं किया बाप अब बस कर गोविलकर बोलता है तु किया तो किया नको फिर भी कोई वांदा नहीं अभी बहुँआट टैम है अभी बेच में चार दिन है गन थाम भी लेना और चलाना भी सीख लेना मेरे पास गन किधर से आएंगा आज आएंगा अब बोल क्या कहता है मैं फांसी पर नहीं जूलना मांगता ये बिलकुल सेफ काम है मैं समंदर में डूप कर नहीं मरना मांगता अरे मैं बोला ना मैं फर्जी एंकाउंटर में नहीं मरना मांगता वो तो तू बरोबर मरेगा इंकार करेगा तो इंकार नहीं करेगा तो और क्या करेगा बाप तू मेरे को धमकाता है गोविलकर मेरा बहुत बुरा करेगा पर तुम्हारे कहने पर जो मैं करेगा वो भी तो मेरा बहुत बुरा करेंगा अजकर का निवाला बनने से बचने के लिए शेर की गोद में जा बैठना किधर की समझतारी है एक भीडु को मैं जानता नहीं मेरा उतसे कोई अदावत नहीं कोई लेना देना नहीं मैं भलक क्यूं उसका खून करेंगा मैं का कोई सुपारी किलर है नहीं है न बाप तुम बोलता है तुम्हारे सब आदमी पुलिस के निगाह में है इसलिए तुम किसी ऐसे भीडु से ये काम कराना मानता है जिसका तुम्हारे से कोई दूर दरास का रिष्टा भी ना जोड़ा जा सके जो कि तु है मैं काहे सुपारी लगाओ न बाप उसका नहीं क्यूं? रोकड़ा नहीं भरना मानता फोकट में काम कराना मानता है तु समझता नहीं है आजकल सुपारी किलर भी पुलिस की जानकारी में होते है बाहर से बुला लो वो चक्कर का काम है जब एक आसान तरीका मेरे सामने है तो बाप इधर कोई सुनने वाला नहीं है इसलिए बोलता है मैं मैं एक मामुली ताला तोड़ है कोई सेफ तोड़वाना हो कोई वाल्ड खुलवाना हो तो मेरे को बोलो जरूर खिद्मत करेंगा पन कतल नको तो पागल है बात को समझता नहीं बरोबर समझता है बाप अभी मैं कुछ भी नहीं किये लाहे अभी इंस्पेक्टर गोविलकर के पास मेरे खिलाफ कुछ भी नहीं है तो मेरा मुंडी उसके हाथ में है कुछ करेंगा तो इतना बड़ा काम करेंगा तो तब तो वो मेरे को क्या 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 नहीं करने को बोलेंगा सोच के मेरी रूख कामती है तो सच में पागल है वो तेरे को बोला कि नहीं बोला कि ये काम करने के बाद तू आजाद बोला, साथ में ये भी बोला कि कोरट केस को वापिस लेना उसके अक्तियार से बाहर यानि कि मेरा रोस का उससे मा था, मैं पतंग बन जाएगा बाप जिसकी डोर उसके हाथ में, जिसे वो जब चाहेगा खींचेंगा अब तेरा जवाब क्या है? वो मोटा जुन्जला कर बोला मर्डर नको बाप क्या ये तेरा आखरी फैसला है? सौरी बोलता है बाप, पर ऐसा ही छे छीक है, तो फिर इंस्पेक्टर गोविलकर का तेरे लिए एक संदेशा है बोलो बाप कोर्ट के ओर्डर के मताबिक, कल ग्यारा बजे तेरे को तार देव थाने की हासरी भरने का है ना पहुंचा, तो तू फरार मुझरीम कोर्ट से तेरा गैर जमानती वाटर वारंट गिरुफतारी फिर देखना अपनी हालत देखेंगा बाप, जो नसीब दिखाएंगा वो देखेंगा अब दफ़ा हो अपना नाम तो बोलो बाप कोई जरूरत नहीं वो पूचेंगा मैं किस से मिला तो क्या बोलेंगा बोलना कामरेट साहब से मिला कामरेट साहब, ये तुम्हारा नाम है हाँ कामरेट साहब सलाम बोलता है उसने दरوازा खोला और कार्ट से उतर गया जहलानी सिवरी में रहता था जहां कि मिनर्वा स्चूडियों के करीब बनी एक छे मंजिला इमारत की दूसरी मंजिल पर उसका दो कमरों का किराय का फ्लैट था नशे की तगड़ी तरंग में साड़ी दस बचे के करीब वो वहां पहुंचा इमारत के कंपाउंड में उसने मोटर साइकल खड़ी की ही थी कि एक आदमी प्रेद की तरह उसके सामने आखड़ा हुआ जहलानी ने सेर उठा कर देखा कुछ नशे की वज़ा से कुछ रोशने की कमी की वज़ा से वो अपनी निगा ठीक से सामने फोकस नहीं कर पाया कौन हो भाई वो आँखे मिच मिचाता बूला जहलानी हाँ पंकच जहलानी एक्सप्रेस वाला भीडू हाँ भाई इदर कपसे तुम्हारा इंतिजार करता है बाप फिर भी शुकर है जल्दी आकिया जैसा महक रहा है आधी रात को आता क्या वाण्दा था और दो घंटे बाद आता क्या वाण्दा था तुम हो कौन भाई? मेरे को दिलिब भालेकर बोलते हैं. दिलिब भालेकर बड़ा बटाटा मदुकर राउ साबले MP का खास उसका इंतिजार करता था. बड़ी मुश्किल से तुम्हारे आफिस से तुम्हारा इधर का पता निकाला. क्या मांगता है? मांगता नहीं, देता है. क्या? अकल, तेरे को. अकल है मेरे पास, मेरी जरूरत के लायक. नहीं है, अगर है तो उसमें लोचा. कैसा लोचा? वो तेरे को खाली-पेली ऐसे रास्तों पर दोडाती है, जिद तेरे को नहीं दोडना मांगता. क्या मतलब? ग्रांट रोड के एक फिलेट में एक भीडू जात से गया. तेरा अक्षी बिरादरी का भीडू लोग अपना काम करता है. तू खाली उसके पीछे पड़ा है. जिदर स्चोरी हो? कोई स्चोरी नहीं है उधर. है भी तो भूल जा. क्या तुम्हारी बोलने से? और तेरे को क कोई बोलता दिखाई दे रहा है क्या? धमका रहे हो मुझे. मैं ऐसे नहीं धमकाता भीडू. धमकाने का मेरा इस चायल जुदा है. देखना मानता है क्या? दिखाओ. पलक जपकते एक कमानी दार चाकू उसके हाथ में प्रकट हुआ. एक खटाग की आवास के साथ खुला. और उसकी पसलियों में चुपने लगा. अभी जमीन पर से आंते समेटता होगा. भालेकर साम की तरफ फुंकारा. जलानी का नशा उड़ गया. क क क क क्या करते हो? अभी मालूम नहीं पढ़ा क्या? जाकू का दबाव बढ़ा. क क क्या? अपनी अकल से लोचा निकाल. वरना म तेरा थोबड़ा बंध होगा. वो तो खुल भी चुका. किसके सामने? उसके सामने जिसके साथ ड्रिंग की पार्टी करके आया. कौन है वो? नाम ले उसका. जब उसको मेरे कतल की खबर लगे की, तो जो मैंने उसे बताया है, वो दुनिया को बताएगा. कौन है? तेरे जै साथ छापे वाला भीडू? नहीं बताऊंगा. क्यूं? तू जाके उसके साथ भी ऐसे ही पेश आएगा. अब मेरे को अपनी भलाई इसी में दिखाई देती है, कि दूसरे शक्स की बाबत तू सस्पेंस में रहे. है इच नहीं कोई दूसरा भीडू? तो मार मुझे, काम ख हत्मगर अपना. भालेकर अनिश्चित सा सोचने लगा. तू बोला तू पार्टी से आया, आखिरकार वो बोला. हाँ, काफी पिये लाहे. कोई दूसरा पिलाई तो मैं जी भरके पीता हूँ. इसका मतलब है चापे में नहीं गया. जालानी सक पकाया. इसका मतलब अभी कल क कुछ नहीं छपने वाला. अभी खाना खा के प्रेस में जाओंगा. जालानी बोला. बंडल मारिला है. मोटर साइकल ठीक से खड़ी की नहीं जा रही थी. प्रेस में जाएगा. जालानी खामोश रहा. अपनी कीमत बोल. भालेकर बोला. किस बात की? जान बक्षी की? भालेक थोबड़ा बंद रखने की. भालेकर बोला. अब खाली मेरा थोबड़ा बंद रखने की बात नहीं है. है. जो भीडुजी भर के विस्की पिलाता है तेरे को. वो तेरा करीबी ही होएगा. तो बोलेंगा थोबड़ा बंद रखने का है. तो वो क्यू तेरी बात नहीं माने क्यों नहीं मानेंगा अरे तू बोल मानेगा तो फिर क्या वांदा है जालानी खामोश रहा मेरा बॉस लोग बड़ा लोग सोसेटी में बड़ा इज़त वाला पबलिक का लीडर वो पिरेस के साथ पंगा नहीं मांगता वरना इतनी बाधे किदर जरूरी मैं तेरे आते ही ते को भी अगर है कोई दूसरा है ना है तो तेरी मौत की खबर सुनकर वो क्या करेंगा दोड़ा आएंगा खुद मुं से बोलेंगा कि अभी शाम को तो तो उसके साथ दारू की पार्टी करता था वो बोलेंगा और मेरा कोई भीड़ो सुनेंगा फिर वो भी शमशान घाट त मैं मेरे साथ ही पहुंचेंगा। कहना आसान है। अभी किसी का कुछ नहीं बिगड रहा, इसलिए मेरे को सोचने दो. कब तक सोचेगा? कल दोपहर तक. तब किधर मिलेगा? इधर ही. ठीक है, पन कल तेरे चापे में मेरे को कुछ चापा दिखाई दिया, तो तेरे वास्ते दोपहर नहीं होएंगा. शादी बनाया क्या? हाँ. चिलर. एक बच्चा है. बीवी बच्चा इधर साथ ही रहते हैं तेरे. और किधर रहेंगे? बीवी विद्वा. बच्चा आधा यतीम. सोचना. सोचके रखना. सोचूंगा. सोचके रखूंगा. अभी जाता है. पिच्चू अकल पुलिस के पास जाने को बोले. तो मज़े से जाना. मेरे को कोई वानना नहीं. जालानी खामुश रहा. वो जैसे एका एक वहाँ प्रकट हुआ था. वैसे ही एका एक वहाँ से गायब हो किया. जीद सिंग घाट को पर पहुँचा. वहाँ उस निशान, उसका निशाना केकी मिस्तरी का निवास थान था. जिसका पता उसके फुल हाउस में शेफाली दोर्जी को उसके मुबाइल पर फोन लगाने से हासिल हुआ था. केकी की अपाहिज बीवी को हिला उसकी विलचियर धकेलती बैटट में लाई. जीत सिंग ने दोनों हाग जोड़े. उसने देखा बिचारी बेवा का चेहरा पीला पड़ा हुआ था. होन कागस की तरह सफेद थे और आँखे रो रोकर सूजी हुई थी. तकदीर की दोहरी मार उसे पड़ी थी. पता नहीं उस अपाहिश बेवा की बाकी जिन्दगी केकी के बिना कैसे कटने वाली थी. उसने जीत सिंग को पहचाना तो उसके आंसुओं का बांग फिर तूट पड़ा. जीत सिंग के मुँ से ढानस के चंद अनफास निकले तो खुद उसका गला रुद्ने लगा. उस माहोल से उसे हिलाने मुक्ती दिलाई. भावी को समझाते उसने विलचियर घुमाई और वापिस ले चली. थोड़ी देर बाद वो वापिस लोटी. बैट, जीते, वो बोली. बैटता हूँ, तुम बैटो. दोनों आमने सामने बैट गए. क्या पुलिस आई? जीते ने बूचा. हाँ, हिला बोली. वही सब इंस्पेक्टर आया जो पहले ये बुरी खबर लेकर आया था. दुबारा क्या करने आया था? अकबार में चपी खबर से हमारी समझ में कुछ नहीं आया. तो समझाने आया. केकी अपनी गलती से मरा. इतना ड्रिंग किया कि टून होके खोश खो बैठा. फिर गलाटा किया और गोली खा किया. क्या तुम्हें यकीन नहीं? कैसे होगा? केकी और इतना गैर से मेंदार? इंपॉसिबल. वो फर्जी कहानी है, जिसका पर्दाफाश होकर रहेगा. पुलिस होने देगी तो ना? तो भी होकर रहेगा. अपने खुदा से दुआ करो. और उसके इंसाफ पर विश्वास रखो. वो खामोश रही. तुम और केकी आपस में बहुत फ्रैंक थे. पड़े लिखे मॉडर्ण लोग होते ही हैं, है ना? हाँ, हम दोनों भाई बहन ही नहीं, अच्छे दोस भी थे. वही तो मैं बूला, इसकी वज़ा से एक बात पूछना मानता है. क्या? परसोरात केकी के साथ एक फिल्म स्चार्ज जैसी खूब सूरत नौजवान गोवानी लड़की थी. म्यूजिक चैनल की छोकरी लोगों जैसे, मॉडर्न रहन सहन वाली और खूब फैशनेबल. बालों की एक लट लाल, जो गोल घूमी हुई हर वक्त चहरे पर लहराती रहती थी. खाने पीने की शौकीन थी, और एंटर्टेन्मेंट के धंदे में थी. पंजी से इधर कोई शो करने आई थी. केकीने कभी ऐसी किसी लड़की का तुम्हारे सामने जिक्र किया था क्या? उसने बहुत सोच कर जवाब दिया, लेकिन इंकार में दिया. हाल ही में ना किया हो, जीत सिंग आगरबरिस्वर में बोला, पहले कभी किया हो? नहीं, फिर वो उत्सुख भाफ से बोली, कौन है वो लड़की, और उसके बारे में इतने सवाल क्यों? जीते, लगता है तेरे को कुछ खास मालूम है. खास तो नहीं, पर इतना मालूम है, ऐसी एक लड़की परसो रात केकी के साथ थी, लेकिन हर किसी की हर चंद कोशिश इस बात को जुटलाने की है. परसो रात ग्रांट रोड के जिस बार से केकी की बैडलिक की कहानी शुरू हुई थी, उसमें मैं भी मौजूद था, जबकि केकी उस लड़की के साथ वहाँ पहुचा था. बार का मालिक मेरे को अद्धा बताता है, बोलता है केकी के साथ नहीं थी, अलग से आई थी, और उससे पहले चली गई थी. वो खुद क्या बोलती है? मिले तो पता लगे ना की क्या बोलती है? उसका तो परसो रात से कोई पता नहीं. अगर वो केकी की फ्रेंड थी, तो अकबार पढ़के उसे केकी के अंजाम की खबर तो बराबर लगी होगी, उससे तो खुद सामने आना चाहिए. आना तो चाहिए, पर क्या पता क्या हुआ उसको? जीते, तेरे को उसकी तलाश क्यूँ है? क्योंकि मेरा दिल बोलता है कि उसे खबर हो सकती है कि केकी के साथ असल में क्या बीती थी? असल में यूमिन तेरे को भी अकबार की स्चोरी पर विश्वास नहीं? जरा भी नहीं. क्या केकी का मर्डर हुआ है? मेरे को कोई शक नहीं. उस लड़के ने किया जिसके हवाले से अकबार में स्चोरी चपी है और जो किसी बड़े लेबर यूनियन लीडर का बेटा बताय जाता है? और कौन करेगा? और तो कोई उधर था ही नहीं. उस चोकरे ने जान बुश कर केकी को शूट कर दिया और ऐसी इस चोरी गड़ली की सारी गलती केकी की लगे. इस चोरी को ताकत देने के लिए एक चश्मदित गवा खड़ा कर लिया. यूमिन वो गवा भी जूट है? मुझे पूरा यकीन है उसके जूटा होने पर क्यूंकि वो और कोई नहीं. उसी बार का मालिक है जिसमें परसो रात केकी लड़की के साथ गया था और जो किसी वज़ा से लड़की के वजूद को जुटलाता है. क्यूं? क्यूंकि उस लड़की ने असल माश्रा देखा हो सकता था. केकी को जान बुच कर शूट किया जाता देखा हो सकता है. हाँ, ऐसा इच खयाल है मेरा. इसका मतलब तो ये हुआ कि वो गायब है नहीं. गायब करती गई है. हाँ. ओ, लेकिन जीते, तेरे को इन बातों से क्या मतलब? केकी मेरा दोस्त था. दोस्त के साथ ना है. ऐसे जुल्म का कहीं और छोर होना चाहिए. पुलिस इतनी शिद्दत से उस बड़े लोगों के चोकरे को बचाने पर जुटी है कि दुख होता है, बलकि खून खौलता है. जानती हो उस लड़के के बारे में जिसका नाम बोनी जाधव है. उदर की एक लड़की क्या ब जिवड़ा, औरत खोर, पंगे बास, डोर्टी रास्कल स्ट्रीट डॉग और भी अंग्रेजी में काफी कुछ बोली जो मेरे को भूल गया. हाँ, सन अफ बिच, लाइंग बास्चर्ट. ओ, और केकी के बारे में मालूम क्या बोली? क्या बोली? जेंटलमैन, कभी किसी से पंगा नहीं, कभी काबू से बाहर ड्रिंक नहीं, नाइस मैन बोली, डीसेंड मैन बोली, बोली कभी मक्ही नहीं मारा, आदमी कैसे मारेगा? उसकी कोई नहीं सुनता क्या? किसी की कोई नहीं सुनता, खाली उस लड़के की सुनते हैं क्योंकि वो रसूक वाले लोगों की आुलाद है ये तो पेपर में छपा है, छपा है किसी यूनियन लीडर का बेटा है और किसी एमपी का भाज़ा है लेकिन नाम तो नहीं छपे नाम मेरे को मालूम, बाप गोदी करमचारियों की यूनियन का प्रधान है और नाम चगन जादव है, मामा मधुकर राव साबले है जो की मराठा मंच पार्टी का एमपी है वो चौंकी, मधुकर राव साबले, उसने नाम दोहराया, जो दादर में रोड पर एक एंटीक चार मंजिला इमारत में रहता है ये मेरे को नहीं मालूम, वहां रहता है, एक पार्टी के एक नाम के दो एमपी नहीं हो सकते होते तो मेरे को मालूम होता, वही है मधुकर राव साबले वही है, वही है क्या मतलब? उसने उत्तर नहीं दिया, उसने बीच के उस दर्वाजे की तरफ देखा, जिससे पार वो वेलचल लुड़का कर ले गई थी फिर एका एक वो उठी और लंबे डग भरती उस दर्वाजे पर पहुंची उसने दर्वाजे को मजबूती से बंद कर दिया, उस पर परदा खींच दिया और वापिस लोटी पेपर में मधुकर राव साबले का नाम क्यों नहीं चपा? वो बोली क्या पता क्यों नहीं चपा? जीत सिंग कंधे उचकाता बोला चापे वालों की कोई पॉलिसी होती, बड़े लोगों का नाम नहीं चापने की ये MP साहब भी उस चोकरे को, बोनी जादव को बचाने की कोशिश कर रहे हैं क्या? उनका सगा भाजा है, नहीं करेंगे क्या? एक बात बता जीते, किसी ने अपनी सगी आलाद और सगे भाजे में से किसी एक को चुनना हो तो वो किसे चुनेगा? मेरे खयाल से तो आलाद को ही चुनेगा? अगर तेरी बात सच है, तो समझ ले मेरे भाई का इंसाफ होके रहेगा? क्या मतलब? वक्त आने दे, मतलब खुदी समझ में आ जाएगा. फिर भी, फिर भी ये कि आइंदा दिनों में ऐसे हालाद पैदा होंगे, कि मेरे भाई का कातिल वो बिगड़ै लड़का, MP का भाजा होने को अपना प्लस पॉइंट नहीं, अपनी बैड लग समझेगा. मेरी समझ में नहीं आ रहा, तुम क्या कह रही हो? अभी ठीक से मेरी समझ में में नहीं आ रहा. जीते, तेरे आने की मेरे को खुशी, अब रात खोटी ना कर. जीता उट खड़ा हुआ. इधर का फोन नमबर मालुम ना? किधर मालुम? मेरे को तो इधर का पता भी बहुत मुश्किल से मालुम हुआ. मैं देती हूँ. उसने जीत सिंग को लैंड लाइन और मुबाइल दोनों के नमबर लिख दिये. दिली भाले कर दादर में रोड पहुँचा. इमारत में दाकिन होने पर उस बार भी उसे टॉप फ्लोर पर जाने को बोला गया. लिफ्ट पर सवार होकर वो चौथी मंजिल पर पहुँचा. लिफ्ट के स्थेर होते ही बॉडिगार्ड लाहोटी सचेत हो गया. दर्वाजा खुलने पर उसे बाले कर दिखाई दिया. तो उसने अपने शरीर को ढीला छोड़ दिया. जादव सहब आ गये क्या? कलाई घड़ी पर निगार डालता बाले कर बोला. हाँ, लाहोटी बोला. पांच मिनट हुए. बीतर तुम्हारा ही इंतिजार हो रहा है. हम्... बाले कर दर्वाजा खुल कर बीतर दाकिन हुआ. बीतर नेता जी और जादव एग्जेक्यूटिव टेबल पर आमने सामने बैठे थे. जादव ने वाल क्लॉक पर निगार डाली. और फिर इल्जाम लगाती निगाहों से उसकी तरफ देखा. लेठ हो गया. बाले कर बोला. सौरी बोलता है. किदर लेठ हो गया? जादव भुन भुनाया. जिदर लेठ हो गया उधर से फोन करके ये भी बोलना पढ़ सकता था कि नहीं आना सकता. खुद अपाइंट्मेंट फिक्स किया. खुद मेरे को इधर आने को बोला. छगन. नेता जी दखल अंदास करते हुए बोले. ये दस मिनटी तो लेठ है. फिर जो हो सकता था हुआ तो नहीं. पर्ण. हमारा ही कोई काम करता होगा. क्यूं भालेकर? बालेकर ने सहमती में सेर हिलाया. देखा. जाधव परे देखने लगा. इधर आके बैट. नेता जी बोला. बालेकर एक विजिटर्स चियर्स पर धेर हुआ. अब बोल. एक अकबार वाला कोई पंगा कर सकता है. कौन अकबार वाला? जालानी नाम है. एक्सप्रेस का रिपोर्टर है. उसको कोई शक इसलिए सूंगता फिरता है. कैसे हो गया शक? अकबार वालों को टिप मिलती ही रहती है. कौन देता है? कोई बताता है, कोई नहीं बताता. उसको गुमनाम टिप मिली जान पड़ती है. इसलिए चापे में जाने से पहले तिप को पकी करना मांगता है. अपनी खबर को मस्बूत करना मांगता है. कोई बड़ा रिपोर्टर है क्या? पर्चा बड़ा है. पुराना रिपोर्टर है. बड़े पर्चे के पुराने रिपोर्टर बड़े ही होते हैं. बड़े भी पर मशूर भी खूब जाने पहचाने मेरे को मालूम है जादवपोर वत्भुन बुनाते लहचे में बोला एक रिपोर्टर शहर में दाएं बाएं भागा फिर रहा है कई जगा जा रहा है कई लोगों से मिल रहा है पर हाथ तो उसके कुछ नहीं लगा आपको कैसे मालूम हाथ लगा होएंगा तो आपको खबर करेंगा क्या चिठ्थी लिखेंगा अरे वो कुछ बिगार सकता है तो खलास कर उसे अभी मैंने उसकी आँखों के आगे रोकड़ा चमकाया है रोकड़ा कबूल करेंगा तो चुप बैठेंगा नहीं करेंगा तो वहीच करेंगा कब जवाब देगा कल कल पहले ही उसके परच्षे में कोछ चुल्टा सीधा चप गया तो नहीं चपेगा तेरे को कैसे मालूम मालूम अरे कैसे मालूम जगर नेता जी बोला, जब ये बोलता है मालूम तो मालूम मेरे को शक ऐसा और कोई पंगा, जादव को नजर अंदास करता नेता जी अपने ट्रबल शूटर से संबोधित हुआ और भी है और भी क्या है, जादव भड़का हाँ, भाले कर शान्ती से बोला तुमारे चोकरे की वज़ा से है क्या? बोनी बाबा मेरे को काहे नहीं बोला कि शनीवार रात को बार में एक और भीडू भी था जो उसको भी जानता था और केकी मिस्टरी को भी जानता था और जिसने बोनी बाबा को बराबर मालूम कि उस गोवानी लड़की को केकी मिस्टरी के साथ देखा था संडे का अखा दिन गुसर गया तो वो जाकर कही मेरे को एस्टेसी की गोली का इस्टोरी बताया मैं चोकरी को सेट किया मैं पोस्मार्टम वाले डॉक्टर को सेट किया अभी और भी जो सेट होना मानता होगा करेंगा पर तुमारा चोकरा ही पैडूलम का माफिक जूलना मानता है तो जादव आग बबुला हो उठा वो उचल कर खड़ा हुआ और उसने भाले कर गुक को गले से थाम लिया ठहर जासाले वो से जिनजोडता हुआ कहर भरिस्वर में बोला फांसी पर जूलाना मांगता है मेरे बेटे को भाले कर ने बचाव की कोई कोशिश नहीं की छगन छोड उसे नेता जी सक्ती से बोला पन ये छोड जादव ने गला छोड दिया और वापिस कुर्सी पर धेर हो गिया तुम दोनों बाप बेटे सच में ही एक जैसे हो नेता जी अप्रसन भाफ से बोला खांगा भड़कते हो और फिर ताकत बताने लगते हो पहले बिगारते हो बिगड़ा सवार नहीं सकते हो तो इधर आते हो फर्याद लेकर आते हो फिर भी ताकत बताते हो अब फिर कभी मेरे सामने भालेकर को ऐसे हैंडल करने का नहीं है अपने परकाबू नहीं रख सकते तो गिधर और जाके अपना प्रॉबलम हल करो कर सकता हूँ जादव जबरन जब्द करता बोला इतना कमजोर नहीं मैं तो करता क्यों नहीं करूंगा मेरे को अपना बेटा सेफ नहीं दिखाई देता तो अपने तरीके से करूंगा वो जब करेगा तो करेगा अभी क्या बोलता है अभी देखता हूँ ये क्या करता है अब की अकल की बात पर इसको बोलो ये भड़काऊ बाते ना करे मेरे को भाले कर बोला कोई लिस्ट मिला कि बाप कौन-कौन सी बात से भड़कता है लो देखो जादब फिर भड़का देखो भाले कर नेताजी सक्ती से बोला सौरी बोलता है बाप बद जुबानी नहीं करने का बिल्कुल नहीं करने का बाप आगे बोल आगे भी वरीच बोलने का है जो शायद बाप को बुरा लगे ठीक से बोल बोलता है बाप बाप ये नाजुक मामला है जिसमें कमजोर कड़ी बाहर नहीं भीतर है और वो कमजोर कड़ी अपना बोनी बाबा है इसी वास्ते में इतना एक्स्प्रेस जोड दिया कि कुछ वक्त के लिए बोरी बाबा को फोरण मुंबई से बाहर किधर भेशने का था भेश दिया है जादव भुन भुनाया माथिरान भेश दिया है उधर एक फ्रेंड का बंगला खाली उधर रहेगा पंड कब तक रहेगा तब तक जब तक इधर मामला बिल्कुल ठंडा नहीं पड़ जाता वो रिपोर्टर नेता जी बुला बड़ा पंगा क्या कर सकता है उसको ये भी मालुम हो गया जान पड़ता है कि बार में केकी मिस्तरी के साथ कोई लड़की थी वो उस लड़की की बाबत सवाल करता फिर रहा है उसकी हर चंद कोशिश उस लड़की को तलाश करने की जान पड़ती है वो कर लेगा क्या किधर से कर लेगा वो लड़की तो मेरे कबसे में है किसको खबर है खाली पुलिस को पुलिस फूल सेट है फिर खबर कैसे कर लेगा नहीं कर लेगा तो फिर क्या वांदा है अभी कोई वांदा नहीं तब ही तो फोरण नहीं टपकाया टपका पाने की जगा उसके आगे रोकडा चमकाया. ठीक किया. नाम क्या है लड़की का? लारा. लारा रिबे लो. ये बोनी बाबा को कमजोर कड़ी बोला. जाधव बोला. असल कमजोर कड़ी वो लड़की है. क्योंकि वो असलीएत की चश्मदिद गवाई है. उसमें लोचा है, क्या, अभी मालूम नहीं वो कौन है, उसके कोई बड़े कॉंटेक्ट निकल आई, या किसी बड़े आदमी की सगी वाली निकल आई, तो हंगामा, यूंकि इस थाने से निकल कर किधर उपर पहुँच गया, तो हमारी काबू से बाहर हो जाएगा, ये ठीक कहता है, नेता जी बोला, ऐसा हो जाने पर ये कवर अप के लिए कमिशनर को रिश्वत आफर करने नहीं पहुँच सकता, या पहुँच सकता है चगन, नहीं, जादव बोला, लेकिन उसका गायब होना भी तो हंगामा खड़ा कर सकता है, उसका मेरे पास हल है, क्या हल है, वो शुक्रवार गोवा से इधर आई थी, और काम से इधर आई थी, अभी सोमवार रात ही हुई है, इतने में उसके सगे वाले उसे गायब नहीं मान सकते, मैंने मालुम किया है, कि उसके सगे वालों में खाली उसकी मा है, जो कि पैरने में में रहती है, वो खुद से बाहर रहना कोई बड़ी बात नहीं मेरे पास वासको डिगामा के करीब एक सेव जगा है अगले हफते मैं उसे वहां पहुंचा दूंगा वहां मैं ऐसा इंतिजाम कर दूंगा कि वो मां से चिठी पत्री भी करती रहेगी और टेलीफोन पर बात भी करती रहेगी मां की तस चानती होगी लड़की को चिठी लिखने को कैसे तयार करेगा फोन करने को कैसे तयार करेगा मेरा काम है ना करेंगा ऐसा कब तक चलेगा चलने का तो सालों साल चल सकता है पर मेरे को छे या साथ महीने चलाने का होगा इससे बहुत-बहुत पहले लोग इस वारदात को पू करने वाले से जोड़ पाना मुम्किन नहीं रहा जाएगा लड़की का तब क्या होगा तब तक वो हवाओं के हिंडोलों पर जूलने की पूरी तरह से आधी हो चुकी होगी क्या वो ड्रग एडिक्ट है मैं बनाएंगा ना बनाना चालू कर भी दिया हुआ है ओ फिर एक लार या ट्रक रख से कुछली जाएगी और पोस्ट मार्टम पर पता लगेगा कि हेरोई्ट के फुल नशे में थी यह इंतिजाम भी तू करेगा क्या तो और कॉन करेगा अभी क्यों नहीं करता कार से हिट का इंतिजाम शे महीने बात कर सकता है तो अभी क्यों नहीं कर सकता कर सकता है पर अभी लाश पहचानी जाएगी मालूम पर जाएगा कि वो वहिच लड़की थी जो एक रात को शो करने गोवा से मुंबई आई थी और शरीवार शाम को केकी मिस्तरी के साथ थी जालानी चुटकियों में सब माजरा भाब जाएगा फिर प्रेस पुलिस के सिखाई नहीं सीखेगी कि उन्होंने क्या चापना है एक बार ये बात तूल पकड़ गई कि वो वहिच लड़की थी जो बोरी बाबा की असल करतूत की पोल खोल सकती थी और उसकी जुबान हमेशा के लिए बंद करने के लिए उसका एकसिडेट स्टेज किया गया था तो मेरे संभाले भी कुछ नहीं संबलेगा मैं जालानी का मुँँ बंद कर सकता है पूरे मीडिया का मुँँ बंद नहीं कर सकता तुम्हारे को ये खत्रा मूल लेने का है तो बोलो खत्रा ये भी तो है कि वो चापे वाला कही लड़की को ढूंडा निकाले ऐसा नहीं होगा बाप मैं गैरंटी करता है किसी को उसकी हवा भी नहीं मिल सकती है कहां वो लड़की बाप गुस्ता की माफ तुम्हारे को भी नहीं बताने का है क्या बाद जुबान से निकल जाती है तेरे मूँ से नहीं निकल सकती क्या नहीं तु क्या समझता है अपने आपको और क्या समझता है मेरे को बाप फिर शुरू हो गए जब तू छगन चुप कर नेता जी बोला ज़र मेरे को बोलने दे जादव खामोश हो किया भाले कर इधर मेरी तरफ देख बोलो बाप तेरी बातों से लगता है वो अभी इधर मुंबाई में या मुंबाई के आसपास ही कही है ऐसा इच्छ है बाप तू बोला तू अगले हफ़ते उसको इधर से निकालेगा और गुवा पहुँचाएगा बरोबर बाप अगले हफ़ते क्यूँ अभी क्यू नहीं अभी मेरे को मालुम नहीं जालानी लड़की की तलाश के लिए क्या क्या किये ला है इस काम के लिए वो अकेला ही तो गली-गली नहीं भटक रहा हुगा क्या पता उसके जोड़ीदार कितने भिडू उस लड़की का कोई अता-पता सूनने की कोशिश करते मुंबई में भटक रहे हैं अभी लड़की को इधर से नकी करना खत्रे से खाली नही ओ, कल मेरे को जालानी की बाबत बहुत कुछ पता लगेंगा हो सकता है वो चुप बैठने की कोई फेस कबूल कर ले हो सकता है वो परसों का सूरश ना देखे कल शाम तक इस बात को नकी करो बाब अगर मेरे को लगेंगा की हफते से पहले उसे इधर से निकालना सेफ तो मैं ऐसा हिच करेंगा उसे हफते बाद भी इधर से निकालने की मेरी कोई कसम नहीं है फिर क्या वांदा है ठीक है ना चगन चगन ने हिच किचाते हुए सेहमती में सेर हिलाया मंगलवार बेज जनवरी जालानी आफिस पहुँचा दत साहब मिलना मानता है चप्रासी ने बताया बोलके रखा आते ही तुम्हारे को बोलने का है जालानी ने सेहमती में सेर हिलाया और अपने कैबिन में कदम रखने की जगा सिटी एडिटर अजीद दत के आफिस में पहु हुआ क्या प्रोग्रेस है अजीद दत ने पूछा जालानी ने सव इस्तार प्रोग्रेस बयान की वेरी गुट अजीद दत संतुष भाव से बोला यू हैव डरन ग्रेट जॉब तो मैं रिपोर्ट तयार करूं क्या वो तो जरूर करो लेकिन रखना उसे अभी होल्ड पर ह होगा क्यूं दो वज़ा है एक तो स्चोरी में असली और गहरा रंग तब आएगा जब वो लड़की बरामत हो जाएगी तुम्हारा वो डिटेक्टिव यार इस बाबत कुछ कर दिखाए तो कर दिखाएगा उसे तजुर्बा है ऐसे कामों का कर दिखाएगा तो हमारे पे चीफ एडिटर साहब का हुक्म है कि इस चोरी को अभी होल पर रखा जाए उनका हुक्म क्यूं भला क्यूंकि उनके पास मधुकर राव साबले MP का और उसके पार्टी प्रेजिडेंट बहराम जी कॉंट्रेक्टर दोनों का अलग-अलग फोन आ चुका है कि इस मामले को पे अपना अपना लेवल होता नहें बाई बहराम जी कॉंट्रेक्टर मेरे से बात करता तो उसकी हेटी होती इंस्पेक्टर गोविल कर चीफ एडिटर से बात करना चाता तो बिग बॉस शायद उसे मू ना लगाता बहराल अब स्चोरी को किल करने के लिए पोलेटिकल दबाव डाला जा रहा है दर्ख्वास की जा रही है एक नौजवान बेगुना लड़के को बदनामी से बचाने के लिए उसके सगे वाले नेता लोगों को बदनामी से बचाने के लिए हम दबाव में आएंगे क्या No, we can put this story on hold we cannot kill it शुक्र है You have a good story अगर उस लड़की का बयान इसमें जुट जाए तो ये perfect story होगी फिर बहराम जी contractor क्या Chief Minister भी बोलेगा तो हम इसे kill नहीं करेंगे लेहाजा लड़की की बरामदी मेरे story के छपने की शर्थ है फॉरन छपने की शर्थ है एक reasonable time तक लड़की ना मिली तो ऐसे ही छपेगी kill हर्गिस नहीं की जाएगी Good So you do your best to get that girl located I will I will Jit Singh ने अपने वकील को phone किया Jit Singh बोलता हूं वो बोला बोलो भाई वकील बोला मेरे को 11 बजे थाने की हाचरी भरने का है मैं चाहता हूं आप आज इधर मेरे साथ चलें वजा ज्यादती होने का अंदेशा है गरीब मार होने का अंदेशा है कोई भारी जुर्म होने का अंदेशा है कैसे मुम्किन है जब साथ तारीख से अब तक कुछ नहीं हुआ तो बाप मैं काली साथ तारीख को ही उधर हाजरी फ़रने गया उसके बाद आज जाने का है क्या तुम रोज़ाना हाजरी नहीं भर रहे हो नहीं आज बीस तारीख हो गई काली एक बार गए क्या हम तालना नहीं बाप मैं फीस भरेंगा उधर 15-20 मिनट पहले पहुँशना और मेरे को थाने के बाहर मिलना छीक है थैंक यू बोलता है बाप वकील का नाम विनोद रावल था वो नौजवान लड़का था जिहानत उसकी सूरत से जग लगती थी जीत सिंग को वो थाने के बाहर सड़क पर खड़ी अपनी कार में बैठा मिला उसे देखकर वो कार से बाहर निकला मेरे साथ एक हादसा हो गया था जिसकी वज़ा से मैं नर्सिंग होम में था और थाने की हासरी भरने की हालत में नहीं था जीत सिंग ने उसे बताया ऐसे में थाने तहरीरी खबर करनी पड़ती है वकिल संजीद की से बूला कोड को भी अर्सी लगानी पड़ती है फिर एक्सम्शन मिल जाती है क्या मिल जाती है? हाजिर ना होने की इजासत मिल जाती है ओ, खेर कोई बात नहीं अभी भी नर्सिंग होम से सर्टिफिकेट हासिल किया जा सकता है कि तुम कल तक कैसी नाजुक हालत में वहां भरती थे कि कल तक नहीं बाग तो फिर 14 तारीक तक उसके बाद क्या प्राब्लम थी? उसके बाद क्यों नहीं गए? पहले ही दिन इंस्पेक्टर गोविलकर मेरे को नर्सिंग होम में मिलने को आया वो मेरे को बोला थाने में मेरे को हासरी भरने का आने का नहीं था वो ऐसे इच मेरे को हासर बता देगा क्यों भला? मेरे से अपना कोई काम कराना चाहता था उसके बदले में वो छोड़ दी अब क्या हुआ? काम करने लायक नहीं था था भी किसी और का मैं नक्की बोला ऐसा बोलते ही थाने हाजिर होने का हुक्म हो किया अब तुम्हें क्या अंदेशा है? इंस्पेक्टर नक्की बोलने का बदला उतारेंगा ऐसा क्या? हाँ, बहुत जालिम है पहले भी कई बार बहुत मार लगाया कोई सोशल वर्ड कर एका एक थाने में आ गए इतिफाक से उन्होंने उस इंस्पेक्टर के हाथों मेरा बहुत बुरा हाल देख लिया तो ओपर तक इतरास पहुंचाया तब कहीं जान छूटी वो इतरास अब खत्म हो गया क्या? मेरे को नहीं मालूम पर मेरा दिल बोलता है कि इंस्पेक्टर को रोका ना गया तो आज वो मेरी बहुत बुरी गत बनाएगा ऐसा नहों इसके लिए कोट में एक अरजी लगानी पड़ती है फिर मुल्जिम का मेडिकल एक्जामिनेशन होता है उससे क्या होता है? उससे पता चल जाता है कि उस एक्जामिनेशन के बाद मुल्जिम के साथ कोई डंडा परेट हुई या नहीं उससे कोई शारीरिक यापना पहुचाई गई या नहीं ऐसा कब होगा? मैं बहुत जल्दी करूं तो भी शाम तक होगा कोट में अर्सी लगेगी सुनवाई की बारी आएगी कोट कोई डॉक्टर मुकरर करेगा वो अपना टाइम लेगा अपनी जहमत की कोई उजरत भी मांगेगा इतने में तो गोविलकर मेरा फुल काम कर देगा तुम्हारा खयाल है ऐसा अंदेशा है ऐसा तुम्हे शायद वो तुम्हे कुछ मी ना कहे खा जाएका वो मुझे टाइम हो गया है आओ चलकर देखते है उसका मिजाज क्या कहता है जीत सिंग वकील के साथ हो लिया दोनों थाने की इमारत में दाखिल हुए और इंस्पेक्टर गोविलकर के कमरे में पहुँचे गोविलकर ने जीत सिंग पर निगार डाली फिर वकील के साथ आया देख कर सक पकाया तुम्हारा इधर क्या काम है भाई वो भुन भुनाता सा वकील से बोला ये मेरा क्लाइंट है वकील शांती से बोला मेरा इसके साथ आया होने से आपको कोई एतराज है क्या सवाल एतराज का नहीं जरूरत का है तुम्हारे इधर कोई जरूरत नहीं ये हाजरी भरने नहीं आया हासری लगाईे और इसे इजासत दीजिए ये हासری नहीं भड़ने आया है गुना बक्षवाने आया है जो की नहीं बक्षा जा सकता कैसा गुना? ये बारा दिन से गैर हासित है आपको मालूम है क्यों गैर हासित है? मेरे को नहीं मालूम मेरे को वईच मालूम है जो मेरा रिकॉर्ड बोलता है साथ तारीक के बाद ये आज इधर आया है इसने रोज इधर आकर कोट के ओर्डर की तामिल नहीं की नहीं की तो आपने कोट में शिकायत क्यों नहीं दर्ज कराई मेरे को अख़्ा थाना चलाने का काम है खाली इसी का काम नहीं है और इसको कोट का ओर्डर मेरी नहीं थाने की हाजरी भरने का है मेरा एक मात्त मेरे को कल ही बोला कि ये इधर नहीं पहुँच रहा था इसलिए आपने इसे बुला भेजा? बुला नहीं भेजा, खुदी पहुँच किया ये एक हाथसे का शिकार अपने मौत से जूच था, नर्सिंग होम में पड़ा था मैं बोले तो टून होकर किसी बेवरे के अड़े पर पड़ा था ये किधर भी था, कोट के ओर्डर के मताबिक इधर नहीं था अब है, अब आप क्या चाहते है? अब ये गिरफ़तार है, इसलिए तुम जा सकते हो क्यूं गिरफ़तार है? तुम्हें मालूम है क्यूं गिरफ़तार है? ये फरार होने की कोशिश में था, इसलिए इसकी बेल, कैंसलेशन की अर्जी के साथ इसे कोट में पेश किया जाएगा तुम्हें मालूम है, मौजूदा हालात में कोर्ट से भी इसकी गिरफतारी का ही ओर्डर होगा आप तो इसे अभी गिरफतार करने पर आमादा है ये फरार हो सकता है जो शक्स अपनी राजी से चल कर आपकी हासरी भरने आया हो वो फरार क्यों होगा भला मालूम करेंगे खामोशी चा गई I'm sorry जीत सिंग फिर वो जीत सिंग का कंधा थप थपाता बोला मैं कोर्ट में इमिजेट अर्जी लगाता हूँ इमिजेट ना लगाना गोविलकर चेतावनी भरे स्वर में बोला एक गंड़ा इंतिजार करना किस बात का इसके कोर्ट में तुम्हारे पास पहुँचने या ना पहुँचने का क्या मतलब ना पहुँचा तो जो मुनासिप समझना करना पहुँच गया तो ये बोलेगा कि कोई अर्जी लगाने का नहीं था वकील ने जीत सिंग की तरफ देखा हाँ बोल इसको गोविलकर सक्ती से बोला जीत सिंग ने हिचकते हुए सैमती में सिर हिला दिया उसे हालात बहुत दैशतनाग जान पढ़ रहे थे वकील चला गया गोविलकर कुर्सी से उठा और जीत सिंग के सामने आ खड़ा हुआ वो कुछ शन खा जाने वाली निगाहों से उसे घूरता रहा फिर एक एक उसने इतनी जोर का जापड जीत सिंग के चहरे पर रसीद किया कि उसकी गर्दन फिरिकनी की तरह घूम गई बहुत चड़बी चड़गई है साले दान पीस्ता वो हिंसक भाफ से बोला सब सेट हो गया सब बात हो गई टैम आया तो मुकर गया सहब जीत सिंग ने आर्थनात किया मर्डर की बात किधर हुई थी उल्लू बनाता है साब नहीं बोला मैं तेरे को कि तेरे को वईच काम करने का था जिसका तू एक्सपर्ट था जो तू पहले कई मर्दबा कर चुका था इससे तो मैं समझा था कि कोई वॉल्ट खोलना था यह इच काम नहीं है जो तू पहले कई बार कर चुका है कतल भी पहले कई बार कर चुका है बाप कतल नहीं बक्वास मत कर अब मरसी बोल अपनी बाप, खत्ल नहीं वो भी बड़े आदमी का मैं बे मौत मारा जाएंगा तब नहीं मारा जाएगा जो कहा जा रहा है वो नहीं करेगा तो मारा जाएगा बाप, ये काम नहीं मैं अपनी सजा भुगत लूँगा तेरे को अंदाजा नहीं है अपनी सजा का बाप, कौरट जो सजा साले तेरी सारी देलेरी इसी बात में है जो शान पंती तु दिखा चुका है उसी ने तुझे देलेर बनाया है तु समझता है कोट में ना तु कातिल साबित हो पाएगा ना डकैट साहप जब मैं कुछ किया ही नहीं तो सूपर स्चोर की डखैती में शरीक नहीं था क्या नहीं इसलिए ताकत से बोलता है क्यूंकि गवा मुकर गया क्यूंकि गवा की गवाही के बिना तेरे को डखैत साबित करना मुश्किल वो दूसरा गवा तागडे पुलिस के काबू में नहीं आ रहा इसलिए उसकी गवाही के बिना तेरे को कातिल साबित करना मुश्किल पुलिस की कमसोरी तेरी ताकत यहीच बात है ना नहीं सहप मन ही मन वो संतुष्टी का अनुभव कर रहा था कि वक्त रहते उसने गाईलो और तागडे को उस जालिम हाकिम की पहुंच से दूर बहुत दूर खिसका दिया था बैट तश्रीफ रख कुरसी पर आज तु मेरे थाने का मेहमान है जीत सिंग हिच की चाता हुआ एक कुरसी पर यूँ बैठा जैसे अंदेशा हो कि कुरसी एका एक उसके नीचे से खींचली जाने वाली थी गोविलकर भी मेस का घेरा काट कर उसके पीछे पहुंचा और अपनी कुरसी पर बैठ कया उसने घंटी बजाई जिसके जवाब में एक हवलदार भीतर पहुंचा लेके आ गोविलकर ने हुकम दिया हवलदार लौट गया सिगरट पिये गा क्या पीछे गोविलकर बोला जीट सिंग ने इंकार में सेर हिलाया पी ले पी ले फिर पता नहीं कब मौका मिलेगा पास रखता है या मैं मंगा के दूँ कौन सा ब्रेंड पीता है जीट सिंग ने उत्तर नहीं दिया अच्छा भई मरसी तेरी कुछ शंड खामोशी में गुजरे फिर दर्वासा खुला दो जनों के साथ हवलदार ने भीतर कदम रखा जिन पर निगा पढ़ते ही जीट सिंग के होश उड़ गए वो उचल कर खड़ा हुआ बैठा रह बैठा रह गोविल कर बोला बैठा रह पाना ना मुम्किन था क्यूंकि उसका दिल बैठा जा रहा था वो गाईलो और तागड़े थे हवलदार ने दोनों को मेज के करीब लाकर खड़ा कर दिया और स्वयम दो कदम पीछे हट गया दोनों की सूरत पर फटकार बरस रही थी लेकिन ठुकाई सिर्फ गाईलों की हुई जान पड़ती थी उसने कातर भाव से उसकी तरफ देखा तागड़े ने उससे आंक भी नहीं मिलाई यही है न वो दोनों गोविलकर बोला जीत सिंग को उसकी आवास बहुत दूर से आती लगी जिन को खिसका कर तेरी मुकरने की मजाल हुई अब बोल क्या बोलता है जीत सिंग ने एका एक अपने सूख हाई हूंटों पर जुबान फेरी अबे बोल गोविलकर कड़क कर बोला क्या बोलू साहब जीत सिंग कंबित स्वर में बोला ये भी मैं तेरे को बताए क्या एक बात बतादो साहब पूछ तागडे खोद आया या इसे भी पकड़ा पकड़ा दोनों निगाह में थे क्या तीनो तो भी मैं भी साले मैं बोला नहीं था तेरे को पुलिस के हजारों हाथ और लाखों निगाहें होती है बह बोला था अब देख लिया ना हाँ अब अपने टॉप के हिमायती से पूछ अगली बार ये अदालत में तेरी बाबत क्या बयान देगा क्या पूछेंगा साहप मेरे को मालुम तागले से तो पूछने की भी जरूरत नहीं है ये तो वैसे ही तडप रहा है बयान देने को ताकि डंडा परेट से बच सके मालुम है बाप अब क्या बोलता है इन्हें छोड़ दो ये तेरी शर्थ है बोलने की? छोड़ दो साहक, जो बोलेंगा, करेंगा वो भी जिससे कल नकी किया? हाँ, करेंगा मैं कामरेट साहब का काम, पर इन्हे छोड़ दो फिर मुकर गया तो मुकरा नहीं था साहक मुकरा मेरे को तब बोलते जब मेरे को पहले से कोई आइडिया होता कि मेरे को क्या करने का था तो और क्या किया खाली अपना भरा बुला सोचा अभी क्या सोचा अभी भी बुरा भला ही सोचा तभी तो बोला कामरेट सहाब का काम करेंगा हम तो तु चाहता है मैं तेरे पर एक बार और यकीन करूँ, तुझे एक मौका और दूँ? हाँ, जो मजाल तेरी हुई, बिना उसकी तुझे कोई सजा दिये? सहब, अब क्यों आप? छीक है, तो भी क्या याद करेगा? क्या छीक है सहब? गौविलकर ने घंटी बजाई, हवलदार भीतर आया, तो वो बोला, छोड़ दो इन दोनों को, हवलदार के चेहरे पर विसमे के भाव आए, आजाद कर दो, जहां चाहिए जाने दो, हवलदार ने सहमती में सेर हिलाया, और फिर गाईलो और तागडे से संबोधित हुआ, चलो, दोनों वहां से रुकसत हुए, गाईलो बार बार जिबा होती बकरी की तरह, जीत सिंग को देखता, जो बात जीत सिंग ने उसके आते बार नहीं देखी थी, जाते बार देखी वो ये थी कि गाईलो ठीक से चल भी नहीं पा रहा था, दोहरी मार जेलनी पड़ी थी बेचारे को, पहले बड़ा बटाटा की, फिर पुलिस की, अपने कजन एंजो के दोस्त की, एक अंजान शक्स की, मदद की बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी थी उसे, बैट गोव मेरे को उलजन होती है, वो हसा, अच्छा, जाने दे, वो बोला, चाय भी कोई चीज है पीने की, जीत सिंग चुप रहा, कामरेट साहब को फटा मार दिया, कि तुने कभी गण नहीं चलाया, कभी हाथ में भी नहीं थामा, अब क्या बोलेंगा बाप, बोलना जरूरी, नही नहीं चलाया, जो कि जूट है, तो मेरे को इंतिजाम करना पड़ेगा तेरे को चलाना सिखाने का, नहीं मांगता साहब, उसने मेंस का एक दरास खोला और एक ऐसी गण निकाली, जिस से मिलती जुलती सूरत भी, जीते ने कभी नहीं देखी थी, ये चेकोसलो वाकिया की ब बहुत पुराना मॉडल है, कहते हैं दूसरे महायोत में बहुत पसंद की जाती थी, जर्मन पॉजे इस्तेमाल करते थे, आठ फायर करती है, बरी हुई ही बरामत होई थी, इसलिए इस वक बरी हुई है, गोलियां भी अनोखे कैलिबर की हैं, और शायद ही मिलें, लेकिन औ और की जरूरत भी किधर है, यही जरूरत से ज्यादा है, निशाने पर ठीक लगे तो एक ही गोली, चीथड़े उड़ा देने को काफी है, इतनी पुरानी गन आपके पास कहां से आई साहब? किसी मुझरिम से बरामत की थी, माल खाने में जमा करानी थी, पर नहीं कराई, प करना कोई पास क्यूं रखता? नाल बहुत अजीब है साहब, क्योंकि साइलेंसर चड़ा है, वो क्या होता है? यह नलकी होती है, उसने नाल पर की चूड़ियां उमेठी, जो कि नाल पर चड़ी होती है, इसकी वज़ा से गोली चलने पर आवास नहीं होती, उसने साइलेंस को नाल पर से उतार कर और दोबारा चड़ा कर दिखाया, ओ, अब भेजे में घुसा की कितना आसान काम है? जीत सिंग ने हिच के जाते हुए सैमती में सिर हिलाया, ठीक चला लेगा तो एक ही गोली काम कर देगी, और किसी को खबर भी नहीं होगी, कि जोर्च डेविस उसकी तरफ तवज्जो जाए की, तब तब तु मुंबई के दूसरे सिरे पर होगा, गन तुम्हारे को लाके देने का है क्या? हरकिस नहीं, काम खत्म हो जाने पर उधरी फैंक के आने का है, वो काम हो जाने पर ये गन मेरे किसी काम की नहीं, उधरी फैंक के आने का है, बर तेरे वास्ते, मेरे वास्ते, हाँ तेरे वास्ते, खाली इतना खयाल रखना अपनी सेफ्टी की खातिर, कि इस पर उंग्रियों के निशान ना छोड़ना, मैं मेंटल है क्या, मेंटल किदर से होईगा, तू तो बहुत तजुर्बेकार, फिर भी बोला, गायलों की निगरानी अभी भी चलेगी क्या, अब काहे, अब क्या करेंगा मैं उसको जूटा गवा साबित करके, और मेरी, शान पंती निकाल तो तेरी भी नहीं, जाके चेंच पोकली में रह, उदर नहीं बाप, मेरा कोई पंगा है, जिसके वज़ा से उदर मेरी जान को खत्रा है, और क्या पं नहीं तो एक क्या दस पंगे हो सकते हैं, ठीक है, जिदर मर्जी रह, पर मेरे को मालूम होना मांगता है कि तु किधर है, बोलेंगा बाप, ठीया बदलेंगा तो बोलेंगा, अभी का तो तुम्हेरे को मालूम, खुद बोला, हाँ, तुने तागडे का नहीं पूछा, अब क्या पूछना, अब तो पासा पलट गया, खेल नमा हो गया, शाना है, पर जो पंगा किया तो किया, तो अपनी जुमान से पल्टी खाया, उसका मज़ा मेरे को मिल गया साहब, साहब का इतना जोर का च्छांपट पड़ा, कि अभी भी गाल तपता है, शुक्र मना, ऐसा ही चक्खा बाड़ी तपता हो सकता था, साहब मैं गलत, मैं जलील, मैं खतावार, पर आप तो अपनी बात से पल्टी नहीं खाएंगा ना, नहीं खाऊंगा, ये काम ठेक से कर, फिर याद करेगा कि कोई मिला था, मेरी हाजरी चौकस करो साहब, क्या, पहले खुद बोला मेरे को बिना थाने आए, हाजर माना जाएगा, अभी गैर हाजरी बोलकर ही, गैर हाजरी पर गिरफतारी की, और जमानत जबती की धमकी दी, अभी अपने वकील के पास जा, तेरे को उधर कोरट में एक घंटे में पहुँचना है, और उधर तेरी तरफ से कोर्ट में कोई कैसे चौकस करोगे सहब, जैसे साथ तारीक की पहली बार हासरी भरने आया था, तो की थी, कैसी की थी, अरे, रोजनामचे में लिखा था कि तो बुद्धवार, साथ जन्वरी को सुबह ग्यारा बजे, कोर्ट के ओर्डर के मताबिक थाने में हाजर था, ऐसा इच, रोजना इधर हासर, सर्टिफिकेट मानता है सहब, क्या, मेरे को इस बाबत आपका तज्दीक शुदा सर्टिफिकेट मानता है, क्या बगता है, मामुली बात है सहब, पर, मामुली बात है, तेरे को मेरे पर एतबार नहीं क्या, आपको मेरे पर एतबार है क्या, मैं फसा हुआ इसलिए आपको मालूम कि मैं आप से बाहर नहीं जा सकता। ये बात ना हो तो बोलो सहब, एतबार है क्या। गोविलकर खामोश हो किया। कितनी ही देर वो अपलग जेत सिंग की तरफ देखता रहा। जेत सिंग ने उससे निगाह मिलाने की, कोशिश नहीं की। वो से जुकाई बैठा रहा, मैं इंकार करूँ। गोविलकर आखिरकार बोला, तो तु मेरे काम से इंकार करतेगा क्या। इतनी मामुली सी बात के लिए क्यों इंकार करो के सहब। सवाल मत कर, जवाब दे। जीत सिंग खामोश रहा। तू कहीं ये तो नहीं समझता कि गाईलो और तागड़े आजाद हो गए हैं, इसलिए तू। नहीं समझता सहब, आप उन्हें कभी भी फिर पकड मंगवा सकते हैं, मैं क्या जानता नहीं। फिर भी शर्ते लगाता है। साहप शर्ते नहीं लगाता फर्यात करता है अबे हलकट उस सर्टिफिकेट से तेरा कोई भला नहीं होने वाला फिर तो जरूर ही देदो साहप ये समझ कर देदो की बच्चा बहलाया गोविलकर ने गहरी सांस ली चीक है फिर वो बोला मिल जाएगा वो सर्टिफिकेट कब साहप ? शुकरवार को जब तू गण के लिए थाने आएगा मैं तयार रखूंगा तेरा सर्टिफिकेट तक की हाजरी का हां और 24 जनवरी से 17 फरवरी तक की हाजरी का ? क्या, 18 फर्वरी को मेरी कोट में पेशी है, मेरे को 17 फर्वरी तक की इधर हाजरी का सर्टिफिकेट मानता है, एडवांस में, क्या वांदा है सहब, अबे, आगे का सर्टिफिकेट मैं कैसे दे सकता हूँ, दे सकते हो सहब, मैं क्या किसी को दिखाने जाऊंगा, तो 24 जन्वरी और 17 फर्वरी के बीच मर्ख अब गया तो वो सर्टिफिकेट किसी गैर हाथों में पहुँच गया तो पहले तो ऐसा होईगा नहीं साहब किसी कर्टब से हो भी गया तो वो कोई बड़ा पंगा तो नहीं खड़ा करेंगा बोल देना जाली है साहब आप मेरे से इतना बड़ा काम करा रहे है मेरे को खून से हाथ रंगने को बोल रहे है इतने बड़े काम के सामने इस छोटे से काम की क्या आउकात है अजीब घोजु आदमी है जीब सिंग ने प्रतिवाद नहीं किया ठीक है वो दूसरा सर्टिफिकेट भी मैं तयार करके रखूँगा तेरे वास्ते ठैंक्यू बोलता है साहब शुक्रवार को दोनों सर्टिफिकेट मिल जाएंगे तेरे को ठीक है तो मैं अभी जाएं क्या हाँ खता माफ करना बाप इंसान का बच्चा है मिस्चेक कर ही बैठता है अब नकी कर इधर से बाते मत बना सलाम बोलता है साहब मार और तिरसकार के बोट से दोरा हुआ जीत सिंग वहां से रुक्सत हुआ ठानी के गेट से थोड़ा परे एक टैक्सी खड़ी थी जिसकी पिशली सेट पर छिन भेन गाईलो पड़ा था उसने जीत सिंग को गेट से निकल कर बाहर सड़क पर कदम रखते देखा हौन बचा वो ड्राइवर से बोला ड्राइवर ने आदेश का पालन किया हम पेशा होने की वज़ा से वो दोनों एक दूसरे से वाकिफ थे जीत सिंग का ध्यान हौन की तरफ आकरशित हुआ तो गाईलो ने खिड़की में से हाथ हिलाया जीत सिंग का ध्यान उधर गया तद काल वो टैक्सी की तरफ बढ़ा करीब आकर वो पिछला दर्वाजा खोलने लगा तो गाईलो कराता हुआ बोला आगे बैट जीते मैं बैट नहीं सकता लेटने में भी तकलीफ है जीत सिंग के चेहरे पर गहन समवेदना के भाव आए फिर वो आगे ड्राइवर के साथ बैट गया निकल ले गाईलो ड्राइवर से बोला किधर चलू ड्राइवर ने पूछा अभी खाली कर इधर से निकल फोर्ट चल जीत सिंग बोला नरीमन रोड उधर का है गाईलो ने पूछा बोलेंगा टैक्सी आगे बढ़ी आराम से चलाने का है गाईलो बोला जटका नहीं समझा क्या बरोबर ग्राइवर बोला क्या बहुत तकलीफ है जेद सिंग सहानू भूति पूर्ण स्वर में बोला यही चुछ जिन्दगी है गाईलो बोला एक सुक सौ दुख सब मेरी वज़ा से हुआ काहे को तू क्या करना सत्ता सब गौड ओल्माइटी हैंड हाँ वो खाली बाहर तक मेरे साथ आया था फिर राह चलता आटो पकड़ा और किधर चला किया मैं उधर थाने के बाहर ही गिर पड़ा था मेरे को उठाने तक की कोशिश नहीं किया मुण के जांका भी नहीं हवा हो गया कमीना अपना डिकोस्चा उसने ड्राइवर की पेट की तरफ इशारा किया बाय चांस इधर से गुजरता था मेरे को देखा तो उठा कर टैक्सी में डाला ओ पकड़ाई में कैसे आया तेरे हॉस्पिटल से नकी करने के एक घंडा बात मैं उधर से निकला था जाने का बोलने में जो छोटा मोटा पेमेंट था वो करने में और स्लिप बनने में टैम लगता था ना पहले तो बोले रात को नहीं जाना सकता ये काम मौर्निंग में होते थे मैं बोला मैं ऐसे चुटके चल देखा तो डिस्चार्ज स्लिप बनाया मैं उधर से टैक्सी किया और इंटर स्ट्रेट बस टर्मिनल पहुंचा उधर से पंची क बस का नाइट सर्विस मेरे को मालूम फैंसी डिलक्स बस टिकेट लेके बैट रहा मौर्निंग में उधर होता बस चला तो मैं चैन का सांस लिया पर वो अभी सिटी में ही था हाईवे पकड़ा भी नहीं था कि पिच्छो से पुलिस का एक जीप आया बस को रुकवाया और म में तार देव थानी में वहां रियल डैविल इनकॉर्णिशन ने उस इंस्पेक्टर के हवाले शैतान के माफिक पेश आया पहले ठोका फिर बोला क्यूं ठोकता था जरूर मार ही डालता पर उसको मेरा जरूरत इसलिए जीने दिया वो दूसरा भेडु तागडे उसको नह डालने का धमकी देखे बोला जान बचाने का वास्ते हां बोलना पड़ा साला कमीना अब तेरा क्या होगा जीते अरे मेरे को गोली मार अभी सोच तेरा अपना क्या होगा खाम का मुसीबत में फस गया कोई वांदा नहीं जीते वो तेरा कोई नवा बयान लिया है क्या लिय ना, तभी तो ठोकना छोड़ा। क्या बोला तू। वही जो वो बुल्वाना मानता था, पंड तेरे को फिक्र नहीं करने का है। मैं कोरट में खड़ा होके बोलेंगा कि वो इंस्पेक्टर मेरे को ठोक के फोर्स किया। वो उसका मन माफिक बयान देने को। अब वो नौबत नहीं आएगी, ऐसा क्या? हाँ. क्या होगा जीते? जो भी होगा अच्छा होगा आस्मानी बाब जो बिज्री गिराता है वो हमेशा एक ही जगा नहीं गिरती अभी तेरे पर गिरी अभी कहीं और गिरेगी तेरा फिर कुछ बाकी बचा कहीं और गिरेगी तो कुछ बाकी नहीं बचेगा मैं समझा नहीं जीते अभी तो खस्ता हाल है ठीक हो जाएगा तो समझेगा बहुत कुछ समझेगा अभी हम फोर्ट क्यों जा रहे हैं उधर एक नर्सिंग होम है पिराइवेट और बढ़िया वाला नानावटी मैडिकल सेंटर करके तेरे को उधर भरती कराने का है पर डेवेट परदे से किधर बाहर गया है शाम तक लौट आएगा शाम को वो तेरे पास होएगा और तब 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 तेरे साथ उधर इच रहेगा जब तक तो एड़ फिट नहीं हो जाएगा पर तो मेरी बात तो सुन जीते क्या सुनाना मांगता है वो 50,000 रुपिस जो तु मेरे को दिया वो तो पुलिस ले लिया क्या जामा तलाशी में बरामत हुआ न फिर वापिस किधर किया हडप लिया हाँ ऐसा इच किया साले गोश्त नोशने वाले कुटते गाईलो चुप रहा कोई वांदा नहीं फिर जीत सिंग आश्वासन पूर्ण स्वर में बोला अभी लाइफ में पिराबलम ही पिराबलम है पर रोकडे का कोई पिराबलम नहीं इस वास्ते जो हुआ उसे भूल जा भूलना ही पड़ेंगा भूलेंगा नहीं तो और क्या करेंगा मैं कल तेरे सामने बड़ा बोल बोला और बोल के भूल गया बोला तेरे वास्ते दुआ करने मंदिर जाएंगा चर्च जाएंगा किधर भी नहीं गया उसी की तेरे को सजा मिली गाईलो मैं तेरा गुनेगार अब नकी कर जीते क्योंकि मेरा वास्ते ज्यास्ती बोलना भी मुश्किल बाकी का रास्ता खामोशी में कटा दोपहर के करीब जालानी की अपने डेंटिस्ट से अपॉइंटमेंट थी जिस पर की वो पहुँचा उसे भूल नहीं गया था कि उसने दोपहर को सिवरी में बड़ा बटाटा से मिलना था और उसे अपना जवाब देना था उसका मन माफिक जवाब देने का क्योंकि उसका इरादा नहीं था इसलिए दोपहर से पहले उसने अपने घर का रुख करने की कोशिश नहीं की थी उच सिलसिले में दूसरी एहतियात उसने ये बरतनी थी कि उसने अपनी बीवी और पांच साल के बेटे को उसके माई के भेश दिया था जो की खेड में था और खुद भी कुछ हरसा अपने फ्लैट से किनारा करने का फैसला कर लिया था रहने के मामले में होटल के इलावा भी उसके पास कोई चॉइस थी जिन में से एक शेखर लवनारी का भी घर था वो क्लिनिक में पहुँचा वहां उसने वाल क्लॉक पर निगा डाली तो पाया कि वो टाइम से पहले आ गिया था रिसेप्शन पर बैठी यूफ थी उसे पहचामती थी उसने मुस्कुरा कर उसका स्वागत किया और बैठने को बोला वो एक कुर्सी पर बैठ गया उसके इलावा वहां दो पेशन्ट और मौजूद थे जो कि उम्रदरास महिलाए थी उसने सेंटर टेबल पर निगा डाली जहां उस रोज के हिंदी, मराथी और अंग्रेजी के अकबार पड़े थे उसके इलावा वहां एक हिंदी के स्टार्ट डस थी जिसमें उसकी कोई रूची नहीं थी और एक इंग्लिश की मैग्जिन थी जिससे उठाने पर उसने पाया कि वो इंडियन मेडिकल एसोसियेशन के हाउस जनरल का करंट इशू था वो बेमन से उसके पन्ने पलटने लगा एक प्रिश पर उसे एक रंगीन तस्वीर छपी दिखाई थी जिस पर हेडिंग लगा था केंद्रिय स्वास्थिय मंत्री आई एम मेके नए लाइफ मेंबर्स के बीच वो उस तस्वीर की तरफ कतई तवज्जो ना देता अगर्चे कि उसे मंत्री जी के इर्द गेर्द खड़े डॉक्टरों में डॉक्टर किशोर पारिक की सूरत ना दिखाई दी होती उसने गौर से तस्वीर के साथ छपा समाचार पढ़ा जीओ जीओ वो समाचार पढ़ता गया उसके दिल की धड़कन तेज होती गई आखिरकार उसने पत्री का को बंद किया और उचल कर खड़ा हुआ अभी बैठी है मिस्टर जालानी रिसेप्शनिस्ट यूफ्ती मधूर्ट स्वर में बोली मैं जा रहा हूँ ये मैगजिन में ले जा रहा हूँ वो बगुले की तरह वहां से रुकसत हुआ पीछे बैठे दोनों पेशन्ट और रिसेप्शनिस्ट हैरानी से उसे जाता देखती रही हरी केल्स एक विद्दा बोली स्चिल एवरिबड़ी इस दिना हरी दूसरे ने सहमती में सेर हिलाया लड़की की तलाश में निकलने से पहले शेकर नवलानी ने अपने आफिस में काफी सारा होम वक किया था उसने सबसे पहले मुंबई के उन बार रेस्टोरेंट्स और नाइट क्लब्स की लिस्ट बनाई थी जिनमें कि उस लड़की का शोः हुआ हो सकता था यों उसने कोई 30 नाम नोट किये थे जिनमें वो 7 नाम ही मौझूद थे जिनमें जीत सिंग भटका था दूसरा काम जो ना जीत सिंग कर सकता था और ना उसे सूच सकता था वो ये था कि उसने उन उन एजेंटों की लिस्ट बनाई जो एंटरटेंडमेंट ट्रेड में लगे कलाकारों का प्रतिनिधित्व करते थे और उनकी बुकिंग्स हैंडल करते थे ऐसे आठ प्रसीद एजेंट उसकी लिस्ट में शुमार थे जिन में से एक से अनूप दिख्षित से उसकी मामुली जान पहचान थी डारेक्टरी से उसे मालुम हुआ कि प्रभवदेवी में उसका ओफिस था उसने पता और फोन नमबर नोट किया उसके नमबर पर उसने फोन लगाया तो उसे खुद दिख्षित नहीं उठाया उसने उसे अपना परिचे दिया और फोरण मुलाकात की जरूरत जाहिर की उसके हाँ बोलने पर वो प्रभवदेवी और आगे घने कर मार्ट पहुँचा जहां कि एक इमारत में दिख्षित का कबुतर के दड़वे जैसा ओफिस था वो बड़ी गरम जोशी से उससे मिला आफिस में उसके पीछे पूरी दिवार पर फिट एक डिस्प्ले बोट पर कितनी ही आधी धंकी एक चौथाई धंकी और नाम मात्र को धकी लड़कियों के तस्वीरे लगी हुई थी डिस्प्ले बोट को अपने पीट पीछे उसने जगा दी ही इसलिए जान पड़ती थी कि जो भी मुलाकाती वहां पहुँच था तो उन्हें देखे बिना नहीं रह पाता वैसी ही तस्वीरे उसकी टेबल पर ग्लास टॉप के नीचे आती थी और सब का रुख विजिटर्स चेर्स की तरफ था नवलानी ने संक्षेप में उसे अपने आगमन का मनतव्य समझाया और जेट सिंग ने उस लड़की का जो हुलिया बयान किया था वो दोहराया हम वो बोला हुलिये से तो पटाका जान पड़ती है क्या कोई घंटी बजी नवलानी आशापूंट स्वर में बोला नहीं यार इस दंदे में खुब सूरत तो सभी होती है और टैलेंट हुलिये से तो पता नहीं लगता न शकल है फिगर है पर नाच नहीं सकती गा नहीं सकती तो एंटरटेन्मेंट ट्रेड में कौन पूछता है खाली थोबड़ा देखना कौन मांगता है वो पंजी से एक नाइट के शो के लिए स्पेशल आई थी शुक्रवार रात को इधर कहीं उसका आल नाइट शो हुआ था शनिवार रात को वो वापिस चली जाने वाली थी शली गई होगी ऐसा भी है तो तज़्दीक तो तबी होगी जब उसका कोई पता ठीकाना मालूम होगा और पता ठीकाना इधर कहीं से मालूम हो सकता है तो उस जगा से ही मालूम हो सकता है जहां शुक्रवार रात को उसने शो किया था नाम क्या बोला नहीं बोला नाम नहीं मालूम फिर कैसे मालूम होईगा कोई तो तरीका होगा हम और क्या मालूम है कुछ नहीं जो मालूम है वो ये है कि वो पंची से आई थी गोवानी थी शो करने आई थी एक ही शो करने आई थी जो शुकरवार रात को आल नाइट सेशन के तौर पर हुआ था और अगले रोज रात की ट्रेन पकड़ कर वो वापिस लोट जाने वाली थी हाँ फिर तो एक बड़िया क्लियू तुम्हारे सामने है कैसे जासूसो जो उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहे हो कैसा क्लू अरे जाकर शनिवार रात का उस रेल रिजरवेशन चार्ट देखो जो तुम कहते हो कि चार घंटे लेट थी रात का सफर वो बिना रिजरवेशन तो कर नहीं रही होगी जिसके लिए शो करने आई थी उसने उसकी आने जाने की रिजरवेशन का इंतिजाम बराबर किया होगा रिजरवेशन लिस्ट में नाम उम्र और जर्णी डेस्टिनेशन दर्च होता है उस लिस्ट में तो सैंकडो नाम होंगे होंगे लेकिन उनमें फैमली होंगी दोस्तों के ग्रुप होंगे जोडे होंगे बच्चे बुडे होंगे नाइट ट्रेन में अकेली सफर करने वाली नौजवान लड़कियां भी क्या सैंकडो में दर्च होंगी नहीं हो सकता है ऐसी आठ दसी हो चार पांच ही हो और उनमें गोवानी नाम वाली एक ही हो ऐसे तो ये भी पता लग सकता है कि कौन सा पैसेंजर रिजर्वेशन होने के बावजूद सफर के लिए ट्रेन पर पहुँचा ही नहीं था अब आई ना बात समझ में माई डियर फ्रेंट अगर लड़की का नाम पता लग जाए तो उसके बारे में पूश्टाश करना आसान होगा ठीक है मैं स्टेशन जाता हूँ नाम मालूम हो जाए तो फोन लगाना आग सारा दिन मैं आफिस में ही हूँ ठीक है जलानी फोर्ट के सरकारी अस्पताल में पहुचा डॉक्टर साहब है क्या उसने डॉक्टर किशोर पारिक के आफिस के दर्वासे पर बैठे चप्रासी से पूछा हाँ वो बोला है मिलने का है साहब बीजी है साहब के ही काम से मिलने का है क्या बोला अपने साहब को बोल मेरे से एक्सप्रेस के जलानी से मिलने में उसी की भलाई है कारट दो जलानी ने अपना विजिटिंग कार्ड उसे तो सौंपा चप्रासी उठकर भीतर गया वो वापिस लोटा तो जहलानी ने देखा विजिटिंग कार्ड उसके हाथ में था ये पकड़ो अपना कारट साहब के बेरुकी का इजहार जैसे उसने किया साहब तुम्हेरे से नहीं मिलना मांगता क्या बोला? बाद में आने को बोला क्या? बोला मिलना है इच नहीं तुम्हारे से अच्छी बात है उसने अपनी जेब से अपना स्क्रैच पैट और बॉल पैन निकाला स्क्रैच पैट पर उसने लिखा उझे घोडे पर सवार डॉक्तर सहब सत्रा जन्वरी शनिवार रात को आप पूना में थे इस बात पर विचार करना पर अपना कलेजा भून के खाना जालानी एक्सप्रेस उसने स्क्रैच पैट से वो कागस पाड़ा और उसे चप्रासी को थमाया ये रुक्का सहब को देना वो बोला चप्रासी के जुबान खोल पाने से पहले वो वहां से रुक्सत हो गया वो अपनी मोटर साइकल पर सवार हुआ और तार देव पहुंचा थारे में सब इंस्पेक्टर गोकले अपने कमरे में मौजूद था जालानी बड़े इत्मी नाम से उसके सामने बोला अब क्या है मैं एक बात की तद्दीक करने आया था कौन सी बात की तुम्हारे और है एक हवलदार के मौकाई वार दाग पर पहुंचने के बाद वहां दो जने और पहुंचे थे जिनकी बाबत कल तुमने कहा था कि वो डॉक्टर किशोर पारिक और उसका एक असिस्टेंट थे याद आया हाँ इसमें बोलने वाली क्या बात है ये डॉक्टर किशोर पारिक वही है जिसने लाश का पोस्टमार्टम किया था जो फोर्ट के सरकारी अस्पताल में बैठता है हाँ वही है मौकाई वारदात पर कितने बज़े पहुँचा था? कितने बज़े पहुँचा था? शनिवार को शनिवार रात को अपने असिस्टन के साथ अरे मैं याद करने की कोशिश कर रहा हूँ अच्छा सवा एक के करीब पहुँचा था अच्छी तरह से याद है ये कोई भूलने की बात है क्या? याद करने की कोशिश कर रहे थे ना इसलिए बोला रिकलेक्ट करने की कोशिश कर रहा था और जो रिकलेक्ट किया वो ये है कि डॉक्टर पारिक अपने एक असिस्टन के साथ रात सवा एक बज़े के करीब मौकाई वारदात पर पहुँचा था हाँ खुद तुम कितने बज़े पहुँचे थे? साड़े बारा बज़े डॉक्टर पारे कितना लेट क्यों पहुँचा? अरे, रात को आना था सोते से उठके आना था तयार होके आना था फासले से आना था पौने घंटे में पहुँच गया समझो, जल्दी पहुँच किया गुड अब ये देखो क्या है? जालानी ने उसे डेंटिस्ट के रिसेप्शन पर से उठाई मैगजिन दिखाई क्या है? ये इंडियन मेडिकल एसोसियेशन के हाउस जनरल का ताजा तरीर अंख है तो इसमें छपी ये खबर देखो ये तस्वीर देखो खबर के मताबिक पिछले शनिवार रात को इंडियन मेडिकल एसोसियेशन ने पूना के होटल ब्र्यू डाइमेंड में एक डिनर का आयोजन किया था जिसमें केंद्रिय स्वास्तिय मंत्री भी आमंत्री थे मंत्री के साथ खिंची डॉक्टरों की ये उसी मौके की तस्वीर है अरे तो फिर इसमें तुमें कोई पहचानी सुरत नहीं दिखाई दे रही क्या मंत्री जी है ना उनके इलावा गोकले ने फिर तस्वीर पर निगार डाली नहीं वो बोला इसका मतलब है कि शोर पारिक के नाम से ही वाकिफ हो उससे कभी रूबरू नहीं मिले पागल हो क्या तो फिर तुमें तस्वीर में डॉक्टर पारिक क्यों नहीं दिखाई दे रहा उसने फिर तस्वीर पर निगार डाली और फिर बोला ये है ना डॉक्टर पारिक बाई से चौथा नीचे सब के नाम छपे हैं हाँ डॉक्टर किरोश किशोर पारिक एमडी पैथोलोजी ठीक से पहचाना ना हाँ पहले क्यों नहीं पहचाना पहले मैंने योही सरसरी निगा तस्वीर पर डाली थी इसलिए इसमें डॉक्टर पारिक को मिस कर गया अब तो कोई शक नहीं है ना नहीं भाई लेकिन तुम कहना क्या चाहते हो खबर में साफ लिखा है कि ये डिनर 17 जनवरी शनिवार रात को हुआ था और ये तस्वीर डिनर के बात की है तस्वीर के प्रिष्ट भूमी पर दिवार पर टंगी एक घड़ी दिखाई दे रही है जो कि पौने बारा बजा रही है गड़ी दिखाई दी क्या हाँ पौने बारा ही बजा रही है ना हाँ ऐसा ही सहप अब तुम मुझे ये बताओ कि जो डॉक्टर शनिवार रात पौने बारा बजे यहां से 200 किलो मिटर दूर पूना में था वो सवा एक बजे यानि की डेर घंटे बात ही यहां मुंबई में ग्रांट रोड पर कैसे पहुँच गिया गोखले चौंका उसने तस्वीर पर निगा डाली सिर उठा कर जालानी को देखा और फिर तस्वीर को देखा गड़ी दिन के पौने बारा बजा रही होगी वो लापरवाही से बोला डिनर दिन में होता है क्या रुकी होई होगी हर वक्त ही पौने बारा बजाती होगी या काफी आगे होगी ये भी हो सकता है या डॉक्टर सवा एक बजे से काफी बात आया होगा मसलन सवा दो बजे या तुमने घड़ी ठीक से नहीं देखी होगी और सवा दो को सवा एक समझ लिया होगा या वो कोई और डक्टर होगा जिसे तुमने डॉक्टर पारिक समझ लिया था या डॉक्टर पारिक का नाम बेध्यानी में मुझ से निकल गया था क्योंकि इस काम के लिए अक्सर तो वो ही हासरी भरता था या क्या मतलब है तुम्हारा मैं तुम्हें वो सारे सजवाब सुझा रहा हूँ जो बिगड़ी बात को सवारने में तुम्हारे काम आ सकते है कोई बिगड़ी बात नहीं है गोखले घड़ी रुकी हुई है या टाइम गलत दे रही है इसकी तजदीक अभी भी हो सकती है वैसे ये बात नामुम्किन है कि फाइव स्चार होटल के किसी हॉल में रुकी हुई या गलत टाइम देने वाली घड़ी लगी हो उपर से जब डॉक्टर की वहां मौजूदगी के दर्जनों गवा मौजूद है तो गड़ी की वैसे ही कोई एहमियत नहीं है मैं आज ही पूना जाता हूँ और डिनर में शामिल ज्यादा से ज्यादा लोगों को लॉकेट करके उनसे मिलता हूँ होटल स्टाफ में भी डॉक्टर पारिक की वहां मौजूदगी के कई गवा होंगे इस मैगजिन में एक तस्वीर छपी है असल में दर्जनों खिंची होंगी मैं सब बरामत करके लाऊंगा कोई बड़ी बात नहीं कि वो तस्वीरे ही साबित कर दे कि डॉक्टर पारिक रात पौने बारा से भी बहुत देर बात तक वहां मौजूद था जालानी उट खड़ा हुआ अभी जाता हूँ क्यूंकि तुमने मश्वरा करना होगा किस से? गोकले ने मुझ से निकाला उन लोगों से जो इस साजिश में शामिल है साजिश हाँ साजिश जिसका परदाफाश अब होकर रहेगा नमस्ते जालानी वहां से रुकसत हुआ पीछे गोकले का हाथ मशीन की तरह फोन पर पड़ा और वो उस पर बड़ा बटाटा का मुबाइल नमबर डाइल करने लगा रेलवे के एडवांस बुकिंग आफिस से अपनी वांशित जानकारी निकलवाने में नवलानी के दो घंटे और तीन हजार रुपए खर्च हुए लेकिन एंड रिजर्ट बहुत सुख कारक निकला शनिवार रात को और भी पैसेंजर थे जो कि अपनी बुकिंग के मुताबिक लेट ट्रेन पर सवार होने के लिए नहीं पहुंच सके थे लेकिन ऐसे पैसेंजर्स में सिंगल बर्थ रिजर्वेशन वाली और वासको डिगामा तक जाने वाली लड़की एक ही थी जो इसका नाम लारा रेबेलो था और जो 24 साल की थी उसने वो फार्म निकलवाने की कोशिश भी की जो कि रिजर्वेशन के लिए भरना पड़ता है लेकिन काम्याब नहीं हो सका फिर जो भी काम्याबी हाथ लगी थी वो भी कम नहीं थी कि गायब शुदा लड़की का नाम लारा रेबेलो था उसे ये सोच के बड़ी कोफ्त हो रही थी कि जो बात उसे एक एक्सपीरियंस डेटेक्टिव को सूझनी चाहिए थी वो एक एंटरेटेंडमेंट एजेंट को सूझी थी उसने अनूप दिक्षित को फोन लगाया और हासिल जानकारी उसे ट्रांसफर की गुड दिक्षित बोला दो घंटे बात फोन करना जालानी एक्सप्रेस के आफिस में पहुँचा वहाँ अपने कैबिन में पहुँच कर उसने पूना की डेरेक्टरी निकाली और मैगजीन में छपी तस्वीर में जितने डॉक्टरों के नाम लिखे थे सबके फोन नमबर और पते तलाश किये और उन्हें अलग से नोट किया उसने होटल ब्ल्यू डायमेंड का फोन नमबर भी तलाश किया फिर सबके पहले उसने होटल में ही फोन करने का इरादा बनाया उसने फोन की तरफ हाथ बढ़ाया तो वो पहले ही बच पड़ा उसने कॉल रिसीव की जालानी सहब दोसरी तरफ से किसी ने पूछा हाँ, बद्रूल हसन बोलता है बाप बद्रूल हसन पुलिस का खबरी था, उसे खबरे सूंगने का ही नहीं, उनको कैश करने का भी तजुर्बा था वो वावाही, कभी कोई इनाम इक्राम भी पुलिस से हासिल करता था और मोटा शुक्राना अकबार वालों से एंटता था बत और मुख्बीर, वो दोनों जगा नापसंद किया चाता था लेकिन उसकी मुख्बीरी की एहमियत दोनों जगा कायम थी हाँ भाई बोलो, जालानी माउथ पीस में बोला, कैसे याद किया करारी खबर है बाप, सोट टांक करारी, सुनोगे तो फड़क जाओगे ऐसा क्या, बरोबर ऐसा, बाप, देखना इस बार खोदी शुक्राना डबल कर दोगे क्या खबर है, बाप, शनिवार राग ग्रांट रोड पर जो वाक्या हुआ ना जो बोलते हैं कि उधर के बार बिग बॉस से शुरू हुआ, उसको लेकर इलाके में खुसर-फुसर है कि कोई चोकरी बार में या कतल की जगा पर या दोनों जगा पर थी, पन गायब हो गई, ऐसा है ना बाप, तेरे को कैसे पता चला, बाप, लोग बाग आपस में बत्या बादे हैं, बदरूल हसन सुनता है, यहीच तो काम है मेरा, क्या सुना, कोई टपोरी सा भीडू, बार में चोकरी का बाबत पूछता था, कोई पिर राइविट करके डिटेक्टिव भी ऐसा इच पूछताच करता था, अब कुछ तो घूम फिर के कान में पढ़ेंगा ना, क्या पड़ा? बाब, बहुत सेक्रेट के साथ बोलता है, किसी को बोलने का नहीं है कि मैं बोला, नहीं बोलेंगा, पहले कभी बोला क्या? इस बार खास करके बोलता है बाब, क्योंकि किसी को मेरा पता चल गया तो मैं गया काम से, अब कुछ कहेगा भी? बॉस, तुम वो बिल्डिंग देखा जिसमें बिग बॉस करके बार है, जिसमें उपर नीचे दो बार है, नीचे गिराउंड फ्लोर पर रूपसी करके, और उपर पहले माले पर बिग बॉस करके? हाँ, देखा, अभी उसके उपर दो माले और है, मालुम है क्या? मालुम, बॉस, दूसरा माला भी दोनों बारों के मालिक, शेक मुनिर के कबजे में है, उस माले पर उसने अपना अकाउंट आफिस पर रसत पानी का, बेर विसके सोडा वगेरा का गोदाम बनाया हुआ है, बाप, बदरूल हसन का स्वर इतना धीमा हो गया, कि जालानी को रिकत महसूस होने लगी, वो लड़की जो गायब बताई जाती है, उस गोदाम में बंध है, क्या, जालानी चौंका, हाँ बाप, पक्की बात, सो टांक पक्की बात बाप, तेरे को कैसे मालुम हुआ, बाप, खबरी से कोई पूछता है, उसे कौन सी बात कैसे मालुम, फिर भी, छोड़ो बाप, खबर गलत निकले तो सोट जूते लगाना, नहीं निकले तो कोई मोटा माल इधर सरकाना, क्योंकि ये तो मुहावरा बोलता है बाप, मानता रही है, लाख रुपए की खबर है, है न बाप, हाँ है, और अभी तो मैं कुछ और भी कर सकता है, और क्या दूसरे माले पर पहुंचने का एक सीक्रेट करके रास्ता है, मैं तुम्हेरे को वो बता सकता है, इस वक्त उधर कौन होता है, कोई भी नहीं होता, वो लड़की उधर है, इसलिए आज कर, शेक मुनीर होता है, पर अभी वो भी उधर से नीचे चला जाएंगा, क्योंकि ब इस पेशल आइटम चोकरी लोगों का डांस है, जिसको देखने भीडू लोग शाम को ही आते हैं, आई सी, उपर का बार अभी नवा है, और स्टैंडर का है, इसलिए अभी डिबा उधर खुद मौजूद होना मानता है, डिबा, मुसे निकल गया बाद, पर शेक मुनीर का ह नाम है, ये वो शक्स है जो पहले माटूंगा में पिज़ा पारलर चलाता था और पुलिस को जिस पर फैंस होने का शक है, हाँ, वही छे बाप, अब बातों में टैम जाया मत खरो और इधर पहुंचो, तू उधर मिलेगा क्या, अरे बाप, मैं उधर नहीं मिलेगा तो कौन बताएंगा, तेरे को कैसे पक्की की लड़की उधर है, पक्की कैसे होईगा बाप, मैं क्या उधर जाके देखा, तो, तो क्या, खबर है, खबरी को मिला, खबरी उसको आगे पहुंचाया, तुम्हेरे काम की नहीं है, तो मैं किधर और फोन करना लगाता है, नहीं नह मैं इमारत के बाजू की गली में मिलेंगा अभी कट करता है अरे सुनो तो लेकिन लाइन कट चुकी थी आंधी तुफान की तरह जालानी ग्रांट रोट पहुँचा उसने मोटर साइकल को अपने गंतव्य स्थल से परे ही खड़ा कर दिया और पैदल आगे बढ़ा बाजू की गली में बद्रूल हसन मौजूद था वो एक आम आदमी था जिसकी कोई स्पेशल शिनाक नहीं थी और यही उसकी काम्याबी का रास था वो लपक कर उसके करीब पहुँचा डिबा पहले माले के बार में है वो जहलानी को सालाम करता बोला मैं पक्की किया गुड़ अब दूसरे माले पर कोई नहीं होगा सीक्रेट रास्ता किधर है बाप वो लोहे की सेड़ियां देखे ला है जो गोल गोल घूमती एन इमारत की उपर तक जा रही है हाँ जो आग लगाने पर निकासी के काम आती है क्या बोलते हैं अंग्रेजी में फाइर एसकेप हाँ वही इस पर से हर मंजिल पर दर्वासा है देखा ना हाँ पर सब बंद होएंगा क्योंकि फाइर से एसकेप करना हो तो दर्वासा भीतर से खुला जाता है हाँ फिर इससे दूसरे माले पर कैसे पहुंचा जा सकता है नहीं पहुंचा जा सकता पर नैन उपर चट तक पहुंचा जा सकता है मैं उपर देख की आया चट पर से नीचे जाने का रास्ते जो भीतर की सीड़िया है चट पर उनके दहाने का दर्वासा टूटेला है उधर से दूसरे माले पर आया जा सकता है उधर उस माले के बाहर ले दर्वासे पर جो ताला है वो मामुली है मैं खोल के देंगा अबे तुखबरी है या ताला तोड बाप खबर का नाप तो देखो मेरे को दस अजार मांगता है इसलिए खिद्मत तो फुल करना पड़े का ना दस अजार पागल हुआ है क्या तो क्या लड़की ना मिली तो जहमत का एक लड़की मिली तो पांच पड़ पड़ नहीं लालश मत कर, अक्बार से हमेशा कमाना है तो लालश मत कर अच्छा बाप, जैसे तू बोले और खाली लड़की की बरामदी काफी नहीं, लड़की वो होनी चाहिए जिसकी मेरे को तलाश है बाप मेरे को कैसे मालूम होएंगा तुम्हारे को कौन सी लड़की की तलाश है मेरी खबर ये है कि उपर एक लड़की बंद है इतना काफी नहीं क्यों काफी नहीं ये भी तो चापे के खाबिल खबर है न्यूज है कि डिबा किसी लड़की को जबरन गिरफतार करके रखिला है बाप तो तेरी चीक है ओके लड़की कोई हो तेरे पांच पक्खे बाप कमती है अब छोड़ वो किसा रोकड़ा तुम्हारे चापे वाले ने देना है तो मेरे को कोई जेब से तो नहीं देने का है जो अब हिल भी यहां से दोनों फाइर एसकेप के करीब पहुँचे पहले तुम पहुँचो बाप मैं वाच करता है तुम चट पर पहुँच जाएंगा तुम्हें आता है जालानी ने सेमती में सिर हिलाया और फिर फाइर एसकेप पर कदम डाला वो निर्विग्न उपर चट पर पहुँच किया दो मिनट बाद बदरूल हसन भी उसके बाजू में आख़डा हुआ इधर वो हाफता सा बोला दोनों भीतरी सेडियों के दर्वासे के दहाने पर पहुँचे बदरूल हसन ने उसे भीतर को धका दिया तो वो तनिक चर मराता सा खुल गया वो रसी देखी बाप वो पहली सेडि की तरफ इशारा करता बोला हाँ जालानी बोला क्यूं दिखाता है इससे चौकट के साथ बंदा हुआ था दर्वासा मैं रसी खोला दर्वाजा खुल गया ओ अब चलो दोनों ने शब्द सेडियां उतरते दो मंजिल नीचे पहुँचे वहाँ उस मंजिल पर एक लंबा गलियारा था जिसमें एक ही साइड में कई दर्वाजे थे और सब बंद थे जो दर्वाजा सेडियों के एंद सामने था उसके आगे बदरूल हसन ठेटका जालानी ने देखा उस दर्वाजे में बिल्ट इन लॉक फिट था बदरूल हसन ने दर्वाजे का हैंडल पकड़ कर घुमाया और भीतल को धका दिया बंद है वो फुस फुसाया फिर उसने जेब से एक तार का टुकड़ा निकाला उसने उसे एक सिरे से थोड़ा मोड़ा और वो सिरा ताले के छेद में ढाला फिर वो एक हाथ से छेद में तार घुमाने लगा और दूसरे से हैंडल ट्राई करने लगा खुल गया दो मिनट बाद वो चैन की सांस लेता फुस फुस आया उसने दर्वाजे को धक्का दे कर एक तिहाई खोला और जहलानी को इशारा किया जहलानी ने हिच किचाते हुए भीतर कदम डाला जहां उसके कदम पड़े वो एक वेटिंग रूम जैसा कमरा था जहां चार-pburgh कुरसीयों के इलावा कुछ नहीं था उसके आगे जो दर्वाजा था उसका उपर लाधा हिस्सा शीशे का था बाएंग दिवार में एक और दर्वाजा था जो कि बंध था शीशेवाला दर्वाजा अकाउंट्स आफिस का है बद्रूल हसन उसके कान के पास फुस फुस आया उसके भीतर से गुदाम को रास्ता है तुम गुदाम में जाके लड़की ढूंडो बाप मैं इधर ठेहरता है कोई आवाज होईंगा तो खबर करेंगा जालानी हिच किचाते हुए दर्वाजे की तरफ बढ़ा उसने उसका हैंडल घुमा कर उसे धक्का दिया तो वो नीशब्द खुल गया उसने भीतर कदम रखा तो वहाँ दो आफिस टेबल लगी पाई आफिस की बाई दिवार में एक बंद दर्वाजा था उसने उसको भी खुला पाया उसने दर्वाजे को धक्का देकर आधा खुला और साफधानी से भीतर जांगा भीतर अंधेरा था लेकिन जल्दी ही उसकी आँखे अंधेरे की अभ्यस्त होने लगी उसने भीतर कदम डाला तब ही जैसे उस पर पहाँड तूट पड़ा किसी का हतोड़े जैसा हाथ उसके चेहरे से टक्राया बड़ी मुश्किल से उसने स्वयम को संभाला और धराशाई होने से बचाया उसने सेर उठाकर देखा तो सामने एक राक्षस जैसे आदमी को पाया जिसने फिर घुंसा चलाया तो जालानी ने जुक कर वार बचाया और पूरी शक्ती से अपना वार किया उसका घुंसा उसकी कनपटी से टक्राया लेकिन वो अपने स्थान से हिला भी नहीं जालानी दिवानों की तरह दोनों हातों से उस पर घुंसे बरसाने लगा लेकिन वो आदमी तो जैसे लोहे का बना हुआ था किसी ने पीट पीछे से उस पर किसी भारी चीज का वार किया वार इतना प्रचंड था कि जालानी की आँखों के आगे सितारे नाच गए और उसके घुटने मुड़ गए फिर यूँ उसकी चेतना लुप्ट हुई जैसे कोई बल्ब फ्यूज होता है उसे पता ही नहीं लगा कि कब वो धराशाई हुआ जीट सिंग धारावी पहुँचा ये देखकर उसे बड़ी राहत मैसूस हुई कि डैविट परदेसी लॉट आया हुआ था दोनों की ट्रांजिट कैंप में अजमेर सिंग के धाबे पर मुलाकात हुई लॉट भी आया जीट सिंग बोला उमीद नहीं थी लगता था राप तक लॉटेंगा फिर भी देखने चला आया जाना आना ही तो था परदेसी बोला फिर उसके स्वर में गर्व का पोट आया सूपर डेलक्स बस में गया और आया हवाई जहास में कभी बैठा नहीं पर लगता था हवाई जहास में बैठेला था भीतर टीवी चलता था साला दो नवा पिक्चर दिखाया जान अशीन दिखाया आज दिखाया अपन नाना पाटिकर का फैल साला दोसों में भी बिलेक के बिलेक में टिकेट मिलता तो निकालता पर उधर साला सब बस के टिकेट में ही शामिल बस कर बस कर क्या मैं कुछ ज्यास्ती बोला अभी नहीं ना रोकता तो बोलता अब बोल क्या हुआ पर्देशी तद्कार संजीदा हुआ जीते वो बोला बहुत मुश्किल से वो पचास अजार कुबूल किया नहीं लेता था दस अजार तो नहीं ही लिया क्या बोला तु टिक चाहे भाग वो जमानत वापिस नहीं लेंगा तूने उसे समझाया नहीं मेरे फरार हो जाने पर उसका क्या होगा बहुत समझाया खास बताया जीत सिंग बोला बेल जम्प नहीं करने का वादा निभाना मुश्किल बोला कोई वांदा नहीं मैं बोला तेरे को बेल कैंसल होने पर कोई शिकायत नहीं कोई अतरास नहीं बोला बेल कैंसल नहीं कराने का था तेरे को मैसेज बोला है कि उसको कोई और जरूरत हो तो फॉरण उसको फोन लगाने का है जीत सिंग ने असहाई भाव से गर्दन हिलाई मैं बोला तेरे को वो नहीं मानेगा हाँ बोला तो ये अपने दस हजार पकड़ पास रख और अभी एक काम और करने का है अगर तेरे को मन्सूर हो अरे बोलना क्यों मन्सूर नहीं होगा मेरे को मन्सूर तू बोल जीत सिंग ने बोला जालानी को होश आया तो उसने खुद को एक कुर्सी पर धेर पाया कोई रह रहकर उसके मूँ पर थंडे पानी के चींटे मार रहा था और गाल थप थपा रहा था जालानी ने जबरन गाल थप थपाते हाथ को में दर्द की लहर दोड गई बड़ी कठिनाई से उसने अपनी आँखे खोली उसने सामने निगा दोड़ाई वो राक्षस जिसने उस पर आक्रमन किया था वहां नहीं था बद्रूल हसन भी वहां नहीं था लेकिन पुलिस थी अपने दो हवलदारों के साथ खोद इंस्पेक्टर गोविल कर वहां मौजूद था फिर उसकी निगाँ दो पुलिसियों के बीट से गुजरती पीछे एक सोफा चियर पर धेर हुए पड़े शेक मुनीर पर पड़ी उसका चेहरा लहु लुभान था होंट सुवर की थूंद की तरह सूजे हुए थे और एक आंक बंध होकर काली पड़ चुकी थी जालानी के कानों में खत्रे की घंटियां बशने लगी जाग गए गोविल कर व्यंगे पोंट स्वर में बोला हाँ जालानी फसे कंट से बोला आप यहां क्या कर रहे हैं ड्यूटी कर रहे है भाई जहां फौजदारी हो वहां पहुँचना ही पड़ता है फौजदारी इदर के प्रोप्राइटर को धुन के रख दिया ये कौन सा तरीका है जर्नलिजम का मैंने और किसने वो एक तरफ फटा और घूम कर शेक मुनीर से बोला जर्दोहराना तो क्या किया इसने बोलने की कोशिश में शेक मुनीर के मुझ से करा निकली वो हौले से खोंसा रुमाल में खून थूका और फिर अपनी आप बीती बयान की मैं बाई चांस इधर आया उसने कहा तो पाया कि ये यहां घुसा हुआ था कैसे घुसा गोविलकर ने जर्से जालानी के लिए सवाल किया पता नहीं कैसे घुसा सेड़ियां चड़कर आया होता तो जरूर किसी की इस पर निगापड़ी होती मेरे खयाल से ये फायर एसकेट से छट पर पहुँचा और उपर से नीची आया क्योंकि उपर का दर्वाजा आप अपना खयाल छोड़ो गोविलकर ने टोका जो हकीकतन जानते हो वही बयान करो ठीक है मैंने इसे टोका और पूचा ये यहां क्या कर रहा था बोला मैं फैंस था और चोरी का माल इधर छुपा कर रखता था जूट जालानी तीवर विरोध पूर्ट स्वर में बोला बिल्कुल जूट चुप करो गोविलकर डपट कर बोला इसे अपनी बात पूरी करने दो तुमने जो कहना हो उसके बात कहना जालानी ने होट भेंच लिये आगे बढ़ो पूर्ट साहन सा देता गोविलकर शेक मुनिट से बोला ये यहां आपको अकेला मिला था क्या नहीं जवाब मिला इसके साथ एक आदमी और था कैसा था वो देखने में जवाब में डिब्बे ने ऐसी बारी की से बद्रूल हसन का हुलिया भयान किया कि ज़लानी दंग रह गया उसने भी आप पर हाथ उठाया था क्या गोविलकर ने पूछा नहीं वो तो मुझे देखते ही यहां से भाब खड़ा हुआ था इसे पीछे अकेला छोड़ कर हाँ फिल रंगे हाथों पकड़े जाने पर ये उल्टे मेरे पर इल्जाम लगाने लगा बोला मैं फैंस था और इसे मालूम था कि इसी वज़ा से माटूंगा में मेरे घर पर एक बार पुलिस की रेट भी पड़ चुकी थी क्या ऐसा हुआ था हाँ लिकिन बाद में पुलिस को सौरी बोलना पड़ा था किसी ने मुखबीरी करके मेरे से दुश्मन ही निकाली थी पुलिस रेखो दैसा कबूल किया था आगे ये तौमत लगाने लगा कि इसे पक्की टिप मिली थी कि मैं चौरी की खरीत फरोग का माल यहाँ छुपा कर रखता था बोला पिशले दिन पुना के होटल ब्ल्यूस चार में हुई कॉइन कर्वेंशन के दौरान जो पौने तेन करोड रुपए के एंटी कॉइन वहाँ से लुटे थे वो भी इधर थे मैंने इसे बहुत समझाया कि ये मेरे पर जूटा इल्जाम था और इसे यहाँ चोरों की तरह घुसने का कोई अक्तियार नहीं था अब पता नहीं ये नशे में था या वैसे ही इसका सिर घूम गया ये एका एक मेरे पर जपट पड़ा और बार बार ये कहता मुझे पीटने लगा कि ये मेरे से कुबल वाके ही मानेगा कि मैं फैंस था और ये मेरा खूफिया गोदाम था आप देखी रहे हैं कि मेरे मुकाबले में कितना जबर और ताकतवर है उपर से आज कल मैं वैसे ही बिमार चल रहा हूँ मैं इसका कैसे मुकाबला कर सकता था गोविलकर ने सहानु भूती पूर्ण भाफ से सहमती में सेर हिलाया ये मुझे पेट पेट कर मार ही डालता अल्ला निगाबान है उसी ने ऐसे हालात पैदा किये कि मैं इसके मुसलसल जुर्म से बच गया इसका घुंसा खाकर एक बार मैं पीछे को गिरा तो गिरते गिरते मेरे हाथ में एक तिपाई पर पड़ा पीतल का फूल दान आ गया मैंने उसे थामा पर अपनी पूरी ताकत इकठा करके इसके सिर पर दे मारा तब कहीं जाकर इसका जुनून ठंडा हुआ और मेरी जान बची क्या ये बेहोश हो गया? हाँ फिर आपने पुलिस को फोन किया? हाँ हम गोविलकर जालानी की तरफ गुमा अब बोलो क्या कहते हो? ये जूट बोल रहा है जालानी भड के स्वर में बोला सरसर जूट बोल रहा है क्या तुमने इस पर हमला नहीं किया? नहीं तो फिर तुम्हारी उंगलियों के जोट क्यों चिले हुए है? इन पर खून क्यों लगा हुआ है? क्योंकि? क्योंकि? क्या क्योंकि? तुम यहां मौजूद थे? या कोई तुम्हें उठा कर यहां डाल गया? म, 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 मैं यहां मौजूद था क्यों मौजूद थे? पड़े लिखे आत्मी हो क्या नहीं जानते ऐसी हरकत Breaking and Entering कहलाती है जो की Crime है लेकिन कहानी जुदा है कहानी वो नहीं है जो यह कह रहा है क्या है कहानी? जालानी ने अक्षरश असली कहानी बयान की मेरी उंगलियां उस राक्षरश से लड़ते चिली आखिर में वो बोला जो एका एक मेरे पर जपड़ा था इसकी तो मैंने किसी उंगली का नाकुन तक नहीं चुआ था, ये तो यहां था ही नहीं, मैंने तो इसे यहां अभी देखा, जब कि मैं होश में आया, ये सब इसी शक्स की साजिश है, और मुझे फसानी की चाल है, ये क्या कोई मानने की बात है, कि यहां कोई लड़की कैद और तुम उसके बरामदी के लिए यहां आये थे, मेरे को यही बोला गया था, ये रसत का गुदाम है, डिबे ने आर्टनात किया, यहां लड़की का क्या काम, और कौन सी लड़की, वो लड़की जो शनीवार रात को केकी मिस्त्री के साथ थी, और जो तभीर से गायब है, मुझे यसी किसी लड़की की कोई जानकारी नहीं, और मैं खुद गवा हूँ, इस बात का कि उस रात केकी के साथ कोई लड़की नहीं थी, बराबर थी, और वो तभी से यहां कैद थी, थी तो कहां गई, यहीं होगी, मेरे पर तो एंट्री पर ही हमला हो किया था, गोदाम डिबे, तेरी ये ड्रामे बाजी पुलिस पर असर दिखा सकती है, मेरे पर नहीं, अरे भीडू, तमीज से तो बोल, क्या तमीज से बोलू, तेरे जैसे फंदे बाज कमीने के साथ, शट अप, गोविलकर डपट कर बोला, मेरे सामने गाली का लोच नहीं, जालानी चुप ह हो गिया, हम इधर की तलाशी ने, गोविलकर डिबे से बोला, तो आपको कोई एतरास, मेरे को कोई एतरास नहीं, डिबा बोला, इधर से कोई लड़की बरामत हो जाए, तो सर गंजा करके सौच जूते मारना, सजा देना कानून का काम है, मैं वो सजा भी भुक दूँगा, पर ये भी, आप अभी चुप कीजिए, फिर वो अपने हवलदारों से बोला, देखो जाकर, मोटी तलाशी लेने का है, कोई सुई तलाश करने का नहीं है, इसलिए जल्दी लोटने का है, सेहमती में सिर हिलाते दोनों हवलदार, गोदाम में घुस गए, पीछे गोविलकर जलानी को देखते हुए, यू संजीदगी से सिर हिलाया, जैसे कोई डॉक्टर, मरीस को किसी मेजर सरजरी की जरूरत की बुरी खबर देने जा रहा हो, मुझे तुम्हारी से ये उमीद नहीं थी, फिर वो बोला, क्या उमीद नहीं थी, फोज़तारी को मैं नजर अंदास भी कर दूँ, तो भी क्या तुमने कोई अकल का काम किया, जिस काम के लिए, पुलिस को भी सर्च वारेंट की जरूरत होती है, उसको खुद करने निकल पड़े, चोरों की तरह यहां गुसे और, वो मेरी गलती थी, तुम अकबार वालों में एक्सक्लियोजिव स्कूप हास करने के मामले में इतना कंपेटिशन हो गया है, कि अब कानून हाथ में लेने से भी तुम लोगों को गुरेज नहीं रहा, कितने अफसोस की बात है ये, लेक्शर मत दो, और ऐसे आदमी की हिमायत करने की कोशिश मत करो, जिसका कैरेक्टर, कारोबार सब संदिग्ध है, जो फैंस होने की वज़ा से चोरों का बिरादरी भाई है, तुम्हें किसी पर ऐसे इलजाम लगाने का कोई अफ्तियार नहीं, मैं इलजाम नहीं लगा रहा, हकीकत बयान कर रहा हूँ, माटूंगा में जाकर काले चोर से, इसके बारे में पूछो, ये कौन है, जवाब मिलेग फैंस है, ये इज़त हतक है, डिबा गुसे से बोला, मैं कोट में नालिश करूंगा, इंस्पेक्टर सहब, आप मेरे गवा है, कि इसने मुझे चोरों का बिरादरी भाई कहा, फैंस कहा, और गाली गलोच की, तुम्हारी मजाल नहीं हो सकती एक नैशनल डेली के कोट में जाने की, धमकाता है, खूल देता है, ये भी तो क्राइम है, इंस्पेक्टर सहब, जालानी, गोविल कर बोला, लगता है तुम्हें काईदे कानून का तो कोई लिहास रहा ही नहीं, अपने अंजाम के भी कोई फिक्र नहीं रही जान पड़ती, तुम तो इतना भी नहीं समझना चाहते, कि शक सबूत नहीं होता, पुलिस भी CID, CBI भी किसी पर भी कोई इलजाम लगाती है, तो इलजाम को साबित करके दिखाना पड़ता है, बियोंड ओल रिजनेबल डाउट्स, साबित करके दिखाना पड़ता है, ताकि, तभी हवलदार लौट आए, लड़की मिलना तो दूर, दूसरा बोला, कोई आसार भी नहीं दिखे कि यहां कोई लड़की कैद थी, सुना, गोविलकर बोला, अब क्या कहते हो, सब साजिश है, जालानी आपे से बाहर होता बोला, सब एक नपी तुली साजिश के तहत किया गया है, ताकि मुझे फसाया जा सके, और मेरी जुबान को ताला लगाया जा सके, कैसी साजिश? तुम्हें मालू है कैसी साजिश? क्या खाम खा? क्योंकि तुम भी उस साजिश में शामिल हो, तुम्हारा सब इंस्पेक्टर गोखले, तुम्हारा मेडिकल एक्जामिनल डॉक्टर पारिक, तुम्हारा बैलिस्टिक्स एक्सपर्ट सब साजिश में शामिल हैं। जहलानी, ऐसा अनापशनाब बोलकर तुम अपनी मुश्किले बढ़ा रहे हो। मैं यहां इस जगा के मालिक की टेलिफुन कॉल के जवाब में पहुँचा था। यहां पहुँचने से पहले मुझे नहीं मालूम था कि यहां क्या हुआ था और जो हुआ था वो तुम्हारी वज़ा से हुआ था। मेरी वज़ा से नहीं, इन लोगों की वज़ा से हमला मेरे पर हुआ था। गायल तो यह दिखाई दे रहा है। यह भी साजिश का हिस्सा है। इतना गायल इसने खुद अपने आपको कर लिया तो पूछो वो इसका ही कोई आदमी था मेरे आदमी मेरे से अदब से पेश आते हैं डिबा बोला और तीन हाथ दूर खड़े होकर बात करते हैं जब इतने अदब आदाब वाली हैं तो हुक्म तो मानते होंगे या नहीं मानते होंगे क्यों नहीं मानते होंगे तो फिर तुम ही ने उसे होक्म दिया था कि वो तुम्हें मार लगाई और तुम्हारा ये बुला हार करे ताकि तुम कहने वाले बनो कि मैंने तुम्हें मारा था इंस्पेक्टर सहब ये आदमी पागल हो गया है तब ही ऐसी बैकी बैकी बाते कर रहा है तुम गौविल कर बोला उस आदमी का हुलिया बयान कर सकते हो क्या जिसे अपना हमलावर बताते हो उस दर्वाजे के पार जहां कि वो मेरे पर जप्टा था अंधेरा था इसलिए मैं उसके सूदत ठीक से नहीं देख पाया था कोई होता तो देखते न डिब्भा बूला फिर भी मैंने इतना देखा था कि उसकी ठोड़ी पर कट का निशान था और दाई आँग के नीचे मस्ता था बोडी बिल्डर्स जैसे मसल्स ही और कद में खासा लंबा था ऐसा कोई आदमी मेरी मुलास्वत में निकल आई तो मेरे मूपर थोग देना इंस्पेक्टर साहब आप चाहें तो खुद नीचे जाकर दोनों बारों में खिसका दिया होगा या बुलाया ही बाहर से होगा खास इस काम के लिए क्या ये भी साजिश का हिस्सा है शुरू से आखिर तक गहरी साजिश हुई है मेरे खिलाफ इंस्पेक्टर साहब अगर तुम इनसाफ करना चाहते हो तो बदरूल हसन को बुलाओ और मेरे सामने उसका बयान लो उससे हकीकत कुबल वाओ और फिर देखो कैसे डिब्बे का चूट साबित होता है फिर डिब्बा डिब्बा भड़का अगर इसने फिर मुझे डिब्बा कहा तो मैं टेलिफोन खींच कर मारूंगा इंस्पेक्टर साहब आपके सामने ऐसा करूंगा मैं नहीं नहीं गोविलकर बोला टेलिफोन टोट जाएगा मेरे को यूस करने का है इधर लाओ एक हवलदार ने सोफा चेर के करीब तिपाई पर पड़ा टोट फोन उठाया और उसे मेज पर गोविलकर के सामने लाकर रखा गोविलकर ने एक नमबर डाइल किया और फिर माउथ पीस में बोला गोकले गोविलकर बोलता है बद्रोल हसन खबरी को फोरण किदर से भी पकड़ कर थाने हासित करो मेरे को और एक्सप्रेस के पंकट जालानी को उससे बात करने का है उसने रिसेवर रग दिया और जालानी से बोला अब राजी हो जालानी खामोश रहा सब को थाने चलने का है फिर गोविलकर ने हुक्म सुनाया मैं अपने पेपर में बात करना मांगता है जालानी विशलिद भाफ से बोला मैं अपने एड़ोकेट से बात करना मानता है बाद में बात में अभी थाने चलने का है उदर तुम्हारे खिलाफ F.I.R. दर्श होगी तो तुम्हें अपने एड़ोकेट से बात करने का मौका बराबर दिया जाएगा अभी चलो निर्देश के मताबिक दो घंटे बात नवलानी ने अनूप दिक्षित को फोन लगाया फोर्ट के इलाके से वाकिफ हो किया दिक्षित ने पूछा खुब अच्छी तरह से नवलानी बोला उदर काला घोड़ा बराबर काला घोड़ा में लोटस गार्डन लोटस गार्डन में पहुँचो भाई थैंक यू वो कोट पहुँचा काला घोड़ा पहुँचा जहां लोटस गार्डन तलाश करने में उसे कोई दिक्कत नहीं हुई बकॉल जीद सिंग इतवार रात को जिन साथ जगों पर वो भटका था उनमें लोटस गार्डन पहली थी वो काफी फैंसी जगा निकली लेकिन उस वक्त वहां कोई रौनक नहीं थी वो एक टेबल पर बैठ गया तदकाल एक वेटर उसके करी पहुँचा मैनेजर साहब है इस वक्त कलब में नवलानी ने पूछा वेटर ने तनिक संदिक भाव से उसकी तरफ देखा और फिर सहमती में सेर हिलाया नाम क्या है कार मेलो साहब वेटर बोला मेरे को उन से मिलने का है वेटर ने उत्तर नहीं दिया नवलानी ने अपनी जेब से एक विजिटिंग कार्ड निकाला और उसकी पेट पर लिखा रेफर्ड बाई अनूप दिक्षिद फिर उसने कार्ड वेटर को थमाया लेके जा वो बोला कार मेलो साहब मिले ना मिले तेरा काम खत्म सेहमती में सिर हिलाता वेटर कार्ड के साथ वहां से रुकसत हो गया पीछे नवलानी ने एक सिगरेट सुलगा लिया और प्रतिक्षा करने लगा उसका सिगरेट खत्म हुआ तो काला सूट काली बोट आई पहने एक कोई पचास साल का व्यक्ति वहां पहुँचा कार मिलो वो बोला हलो सर नवलानी उठकर उससे हाथ मिलाता बोला माईसेल्फ शेकर नवलानी प्लीस सिट डाउन दोनों आमने सामने बैठ गए एनी फ्रेंड ओफ अनूप दिक्षित इस फ्रेंड ओफ माई मैनेजर बोला सो नाइस ओफ यू सर क्या मांता है नवलानी ने बताया लारा रिबेलो मैनेजर ने नाप दोहराया येस फ्राइडे नाइट को उसका इधर शो था नवलानी ने चैन की सांस ली उसने मन ही मन अनूप दिक्षित को सैलियूट किया जिसने उसे मुंबाई के वैसे धाई दर्चन ठीयों की भटकन से बचा दिया था पंजी से आई थी क्या प्रत्यक्षत है वो बोला स्पेशल एक ही रात के शो के लिए ट्राइल के लिए एक ही शो काफी होता है ट्राइल वो चेंज मांगता था वजह इधर उसकी जो रोकड़ा मिलता वो उसकी पंजी की सेलरी से डबल होता ओ इधर का एंटर्टेंडमेंट स्टैंडर्ड बहुत हाई है वो फिट नहीं था इधर के वास्ते फिट नहीं था क्या मतलब कुट नोट डांस वेल कुट नोट सिंग एट आल खाली बॉडी गॉड्जियस था पंजब बढ़िया बॉडी वाला परफेक्ट डांस करने वाला और मैनेजबल गास सतने वाला चोकरी मिलता हो तो यू अंडरसेंड माई पॉइंट आई थिंक आई डू इस वास्ते रिजेक्ट किया वापसी का ट्रेन टिकट पकड़ाया और गुडबाई बुला लेकिन कार मेलो सर मैंने सुना कि इधर फ्राइडे को कोई प्राइवेट पार्टी थी जिसके लिए पार्टी वालों ने ही उसको एक रात के शो के लिए स्पेशल पंजी से बुलाया था नथिंग लाइक देट प्राइवेट पार्टी को किधर से मालूम होएंगा कि बढ़िया एंटर्टेनर किधर से मिलता है कभी किसी दूसरी पार्टी में देखा होगा नथिंग लाइक देट तो मेरी ये जानकारी गलत है कि शुकरवार रात आपको इधर एक प्राइवेट पार्टी थी और उस रात आपकी कलब कैजूल कस्टमर्स के लिए बंग थी ठीक सुना पर प्राइवेट पार्टी का टोटल अरेज्चमेंट हम किया लारा के मामले में मैं टू इन वन काम किया उसको इधर शो करने दिया उस शो से ही मेरा ट्राइल हो गया आपने उसे यहां के लिए अन्फिट पाया और रिजेक्ट कर दिया येस सर मुझे अंदेशा है कि हम दो जुदा लड़कियों की बाबत बात ना कर रहे हो इसलिए दर्खवास है कि क्या आप उसका हुलिया बयान कर सकते है उसने किया जिसमें लाल डाई से रंगी चेहरे पर लहरा थी लटका और नीली आँखों का खास सिक्र आया Now I'm sure We are talking about the same girl नवलानी बोला आपको उसका पंजी का एड्रेस मालूम है क्या मालूम था वो इधर ही अपना बायो डाटा भेजा था जिसमें कुछ तस्वीरे एड्रेस कॉंटेक्ट नंबर वगएरा सब कुछ था पर उसको रिजेक्ट करने का फैसला करते ही मैं वो सब फार्ट के फैंक दिया था Oh, that's too bad अब आपको जुबानी कुछ भी याद नहीं किया उसने इंकार में सिर हिलाया याद करने की कोशिश करें तो कुछ याद नहीं आएंगा इदर तो रोज कोई ना कोई चोकरी या तो खोद आता है या बायो डाटा भेशता है किस किस को याद रखेंगा कोई और जानता हो कोई फैलो एंटर्टेनर नो वो तो टैम का टैम इदर पहुंचा था और मॉर्निंग में पार्टी खलास होते ही चला गया था क्या आपके निगा में उससे कॉंटेक्ट का कोई जर्या नहीं उसने फिर इंकार में सेर हिलाया तुम उसको क्यों ढूंटा है फिर वो उत्सुभाव से बोला कोई नया बिसनस शुरू किये ला है जो उसको एंगेज करना मांगता है नहीं तो क्या उस पर दिल आ गया किदर उसको देखा और फ्लैट हो गया अरे नहीं सर्ड तो फिर उसका एक मर्डर के केस से गहरा तालुक है इसलिए मेरे को उसकी तलाश है मर्डर हाँ मर्डर तुम्हारे मर्डर से क्या मतलब यू आर टैलेंट स्काउट नो नो सर्ड पन जब दिख्षित तुम्हेरे को इधर भेजा तो वो खामोश हो गया उसने कोट की जेब में से नवलानी का विजिडिंग कार्ड निकाला और उसे उल्टा पल्टा सान्त अमारिया फिर उसके मूँ से निकला तुम तो प्राइवेट डिटेक्टिव है पहले नहीं जाना क्या सर किदर जाना मैं तो खाली ये हैंड रिटर कम्यूनिकेशन पढ़ा ये रैफर्ड बाई अनूप दिख्षित पढ़ा तभी दिख्षित ठीक नहीं किया जो इधर एक डिटेक्टिव भेजा Man, I don't want to talk to a detective Why sir? I don't want to provoke trouble What trouble? Nice meeting you वो उट खड़ा हुआ, गुडबाई अरे sir, एक मिनट रुको प्लीज क्या मांगता है? एक बात बता के जाओ क्या? इतवार रात को भी किसी ने आप से इस लड़की के बारे में पूछा था तब तो आपने कहा था कि आप लाल लड़ और नेली आँखों वाली किसी गवानी लड़की को नहीं जानती थे वो शुकरवार रात के सिंगल शो के लिए पंजी से बुलाई गई थी ये भी कहा था कि ऐसी कोई स्पेशल डांस परफॉर्मेंस इधर हुई ही नहीं थी और लोटस गार्डन हमेशा की तरह पबली के लिए खुला था क्योंकि पूछने वाला कोई टपोरी था जो की अच्छे कपड़े पहन लेने से समझता था कि उसकी आउकात चुप गई थी बड़ी तीखी निगापाई है आपने सर उसकी पहचान के लिए तीखी निगापी जरूरत किधर थी सुट पहन के आउकात बनती हो उपर से पूछा कौन था तो जूट बोला अच्छा, but of course बोलव एक्स्प्रेस का रिपोर्टर जालानी था अरे आप जालानी को जानते पहचानते थे No, पन वो टपोरी एक्स्प्रेस का रिपोर्टर नहीं होना सकता उधर तो वो चप्रासी के जॉब के लिए अन्फिट रिपोर्टर किधर से होईगा इसलिए उसको तरकाने के लिए चलता करने के लिए आपने जूट बोला ऐसा इच्छ है अगर आप लारा रिबेलो को ट्रेस करने के सिलसिले में मिस्चर डोंट स्चार्ट आल डेट अगेन तुम दिख्षित का नाम लिया मैं तुम्हे उसका फैलो प्रोफेशनल समझा इसलिए मिलने को येस बोला अभी मैं जितना बोला मेरे को उसका भी अफसोस प्राइवेट डिटेक्टिव अफ अल दे पीपल bloody hell but sir no but no sir you are not wanted here ये कतल का मामला है अगर इसमें आपका भी कोई तखल है तो shut up shut up and get out or or what or I will get you out you don't have to नवलानी उट खड़ा हुआ wise guy manager उसे जाता देखता रहा वो द्रिष्टी से ओजल हो गया तो manager लपक कर chit clerk के desk पर पहुँचा उसने वहां का phone उठाया और एक number dial किया कारमेलो बोलता है lotus club से जवाब मिलते ही वो बोला मेरे को दिली भालेकर से अर्चन बात करना मांगता है जलानी थाने में थाना ध्यक्ष के कमरे में अकेला बैठा था अपना फोड़े की तरह दुखता सेर उसने हातों में थामा हुआ था उसकी कनपटियों में खून हतोडे की तरह बच रहा था दर्वाज़ा खुला उसने घूम कर उधर निगार डाली तो इंस्पेक्टर गोविलकर को भीतर दाखिल होते पाया गोविलकर करीब आकर कुर्सी पर बैठ कया बद्रूल हसन पकड़ाई में आ गिया है वो बोला अभी उसे तुम्हारे सामने पेश किया जाएगा तब तक तुम अपनी कहानी सुनाओ क्या फिर से हाँ फिर जब मैं पहले ही सब कुछ बयान कर चुका हूँ तो शायद कुछ रह गया हो तुम बद्रूल हसन की सुनो वो वही कुछ कहेगा जो उसने जो कहना तक कह चुका है और हम सब सुन चुके हैं हो रहा है जिस पर उसके साइन कराई चाएंगे फिर उसके बयान को शेक मुनीर के बयान से काउंटर चेक किया जाएगा तब तक अपनी कहानी फिर से सुनाओ तफसील से सोथ समझ कर कुछ न चूटे जालानी ने सब विस्तार अपनी आप बीती दोहराई जिसे गोविलकर ने निर्विकार भाफ से सुना वो खामोश हुआ तो गोविलकर बोला तुम्हारा बयान रिकॉर्ड होगा रिकॉर्ड होगा जालानी बोला अभी क्या हो रहा था कलम बंद होगा तहरीर तोर पर रिकॉर्ड होगा उस पर तुम्हारे साइन लिये जाएंगे यानि कि सब कुछ मुझे रिकॉर्ड किये जाने के लिए फिर दोहनाना पड़ेगा हाँ हे भगवान अरे तुम जानते हो तुम ऐसे किस से पेशा रहे हो एक क्रिमिनल से यकिन नहीं तुम्हारा बयान बद्रूल हसन के बयान से मेल नहीं खाता अवल तो ऐसे हो नहीं सकता है है तो तुम्हारी निगाह में वो जो कि एक पुलिस इन्फॉर्मर है मेरे से ज्यादा भरोसे के काबिल आदमी है मैं ये सब नहीं जानता मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि उसके बयान से तुम्हारे नहीं शेक मुनीर के बयान की तज़्दीक होती है वो जुट बोलता है जब दो जनों की बात आपस में टैली करती हो तो उस पर यकीन करना पड़ता है मिली भगत है तुम्हारा क्या है तुम तो जो बात तुम्हारे खिलाफ जाती है जो बात तुम्हें रास नहीं आती उसे मिली भगत बोल देते हो लगता है आजकल घून्ट स्यादा लगाने लगे हो इसलिए दिमाग ठिकाने नहीं रहता इंस्पेक्टर डोंट कपेंट अच्छा भई सौरी बद्रूल हसन क्या कहता है वो कहता है उसे खबर लगी थी कि पूना की कौईन कन्वेंशन की डखैती का माल शेक मुनीर के कबजे में था और वो उसे अपने बार के उपर की मंजिल पर अपने रसत के गुदाम में चुपाए था बत और खबरी उसने ये खबर तुम तक पहुँचाई और पांच अजार रुपे कमाए कमा भी लिए दिखाए पांच पांच सो के दस नोट पांच क्यूं पचास दिखने चाहिए थे इतना बड़ा काम किया डबल गेम खेला डबल मुखबेरी की बलकि ट्रिपल की पुलिस का भी पिट्टू बन के दिखाया तुम्हारी जानकारी के लिए शेक मुनीर के गुदाम की लड़की की तलाश में तुम्हारे सामने हुई मोटी तलाशी के बार वहां की बारीक तलाशी भी हो चुकी है वहां से सिंगल एंटी कॉइन वरामन नहीं हुआ है कैसे होता जब सब कहानी ही सेट की हुई है तो अब कुछ सुनोगे भी जालानी कामोश हो गया बद्रूल हसन कहता है कि तुम्हारे इसरार पर वो तुम्हें ग्रांट रोड पर मिला था और तुम्हारे इसरार पर ही उसने आगे भी तुम्हारा साथ दिया था कहता है तुमने उसे कहा था कि फायर एसकेप के जरिये इमारत की चछत पर पहुँचा जा सकता था मैंने कहा था अरे उधर से सेड़ियां उतर कर नीचे आया जा सकता था दूसरी मन्जिल पर पहुंचने पर आफिस के सामने का दर्वाजा इतिफाक से तुम्हे अनलॉक्ट मिला था अनलॉक्ट इसनी मिला था क्योंकि शेक मुनीर थोड़ी ही देर के लिए वहां से गया था इसलिए तुम अभी भीतर पहुंचे ही थे कि वो लॉट आया था की तो तुमने उस पर हमला कर दिया और उसे शोर मचाने से रोका फिर डकैत के माल की बाबत तुमने उससे जबरदस्ती हामी भरवाने की कोशिश की और इस कोशिश में उसे इतना मारा की बेचारा लहू लुहान हो गया ये सब जोट है अब एक ही रट लगाना बंद भी करो गोविलकर गुसे से बोला ये जोट है कि तुम चोरों की तरह उसके गुदाम में घुसे ये जोट है कि तुम्हारी उंगलियों के जोट छिले हुए है जो इस बात का अपने आप में सबूत है कि तुमने किसी को धुना था क्या ये जोट है कि शेक मुनेर लहुलुहां था और उसको उस हालत में किसी और ने पहुँचाया नहीं हो सकता था क्योंकि वहां कोई और था ही नहीं एक्सक्लियोजिव स्चोरी हासिल करने के लिए मेडिया के लोग कानून का छोटा मोटा उलंगन करते हैं तो उसे हम मेडिया से बना कर रखने की कोशिश में नजर अंदास कर देते हैं लेकिन ऐसी फौजदारी तो तुमारे से पहले किसी नहीं की मैंने भी नहीं की है क्यों नहीं सब जादू के जोड से हो गया क्या पांच साल के लिए नपोगे रिपोर्टर सहब सब साजिश है मेरे खिलावस किसने की साजिश शेक मुनेर की तुम्हारे से क्या दुश्मनी है जो वो साजिश करेगा वो किसी के हाथ का खिलोना है उसने किसी का हुक्म बनाया है किसका नाम लो किसी का उस छोकरे के बाप का नाम लेता हूँ जिसने कतल किया है लेकिन जिसकी तरफ तुम उंगली तक नहीं उठाना चाहते मेरे साथ जो गुजर रही है वो लेबर लीडर छगन जादफ के इशारे पर गुजर रही है वो नेता मुझे आउट ओफ पिक्चर करना चाहता है ताकि मैं साबित ना कर सकूँ कि उसके फसादी नौनी हाल ने केकी मिस्तरी का कतल किया है ये एक बड़ी साजिश है जिसमें अफसोस है मुझे कहते कि पुलिस भी शामिल है तुम फसे हुए हो इसलिए इस वक्ट कुछ भी कह सकते हो हकीकत यही है कि केकी मिस्तरी की मौत की तफ्तीश हमने पूरी इमानदारी से की थी और जो सच सामने आया था उसी को मेडिया के सामने पेश किया था मेडिया को हमारी तफ्तीश के नतीजे से इतिफाक था तभी तो उसे पबलिश किया था तुम्हें किसी साजिश का शक था तो तब क्यों नहीं जाहिर किया तब क्यों अकबार में खाली पुलिस का वर्षन चापा उसके साथ अपना साजिश का शक नहीं चापा जालानी मेरी राए मानो तो इन पच्छणों की तरफ तवज्जो देने की जगा अपनी तरफ तवज्जो दो इस वक्त अपनी खैर मनाओ क्योंकि तुम जानते हो कि तुम बुरी तरह से फसे हुए हो ये पुलिस का जिम्मेदार आफिसर नहीं बोल रहा जालानी गुस्से से लगभग चिला पड़ा एक नेता के हातों पूरी तरह से बिका हुआ क्रोग्ड कॉप बोल रहा है तुम सब मिले हुए हो और पूरी बिशर्मी से बोनी जादव के हातों हुए कतल पर परदा डालने की कोशिश कर रहे हो और जो इस घड़ी मेरे साथ बीत रही है वो भी उसी नापाक कोशिश का नतीजा है गोविलकर उचल कर अपनी कुर्सी से खड़ा हुआ जालानी वो हिंसक भाव से बोला तुने मेरे को क्रुग्ड कॉप बोला बराबर बोला और ठीक बोला गोविलकर का चेहरा लाल हो गया वो मुठिया भींचे उसकी तरफ बढ़ा हाँ हाँ, मारो मुझे, जालानी चिल लाया, मारो मुझे, ताकि साबित हो सके कि सच तुमसे जेला नहीं गया गोविलकर रास्ते में ठिटक गया देर सवेर देखना, सच की चकाचौन तुम्हें अंधा बना देगी जूट का मेला थोड़ी देर का होता है, कागस की नाउप पर सवार हो, इंस्पेक्टर सहाब, डूब जाओगे गोविलकर के मुझे गहरी सांस निकली, वो जाकर अपनी कुरसी पर धेर हो गया मैं स्टेनोग्राफर को बुलाता हूँ, अपने स्वर को भरसक संतूलित करता वो बोला, ताकि वो तुम्हारा बयान नोट कर सके कोई जरूरत नहीं, मैं कोई बयान नहीं दूँगा, अब मैं एक लवज भी तब तक नहीं बोलूँगा जब तक तुम्हारा कोई सेनियर आफिसर और मेरा वकील यहां मौजूद नहीं होगा, और मैं मांग करता हूँ, कि मुझे अपने पेपर के आफिस में फोन लगाने दिया जाए, गोविलकर ने कॉल बेल बजाई, जवाब में हवलदार वहां पहुंचा, तो उसने हुक्म दिया, इसे लॉक अप में बंद कर दो, लोटस गार्डन से बाहर आकर नवलानी ने अनूब दिक्षित को फोन लगाया, नवलानी बोलता हूँ, वो बोला, लोटस गार्डन हो आए क्या, दिक्षित ने पूछा, कार्वेलो मिला क्या, हाँ मिला, कुछ काम बना, कुछ ही बना, मुकमल नहीं बना, क्या मतलब, ये जानके भड़क गया कि मैं कोई टैलेंट स्काउट नहीं, प्राइविट डिटेक्टिव था, भड़कने से पहले खाली इस याद नहीं था, I see, लारा रिबेलो के नाम से तुम्हारे जहन में अभी भी कोई घंटी नहीं बची क्या, भई सच पूछो तो जब से तुमने वो नाम लिया है, जाने अंचाने में उसी के बारे में सोच रहा हूँ, लेकिन सूझा कुछ नहीं ना, सूझा, क्या, नाम सुना सा लगा, क्यों लगा, वज़ा तो कोई नहीं सूची, ऐसा तो नहीं, कभी तुम उसके एजेंट रहे हो, नहीं, ऐसा होता तो नाम सुनते ही उसकी बाबत, मुझे सब कुछ याद आ किया होता, इस मामले में मेरा मगज, कम्प्यूटर से कम नहीं, जैसे में बटन दबाओगे, तो सब डाटा निकलाता है, वैसे ही मेरा मगज काम करता है, काली नाम से वाकिफू मैं, हो सकता है कभी मेरे से मिली हो, लेकिन इतना मेरे को पक्का है, कि मेरी क्लाइन कभी नहीं थी, किसी की तो होगी, क्या मतलब, जैसे तुम एंटर्टेन्मेंट में लगे कई कलाकारों के एजेंट हो, वैसे इस लारा रेबेलो का भी तो कोई एजेंट होगा, हाँ होगा तो सही, और जैसे तुम अपने कलाकारों का बायो डाटा अपने डिकॉर्ट में रखते हो, वैसे इस लारा रेबेलो का बायो डाटा उसके एजेंट के पास होगा मैं समझ किया तुम्हारी बात होल्ड करो मैं मालूम करने की कोशिश करता हूँ कौन है उसका एजेंट थैंक यू लंबा होल्ड करना पड़ सकता है कोई वांदा नहीं या थोड़ी देर बात फोन लगाओ नहीं मैं होल्ड ही करता हूँ छीक है उसे पांच मिनट होल्ड करना पड़ा अरे उसका एजेंट तो पंजी में है आखिरकार दिक्षित की आवास आई अच्छा नाम और टेलिफोन नंबर मालूम पड़ा है नोट करो बोलो मेलकम परेरा फोन नंबर 720750 मैं उससे कॉन्टेक्ट करता हूँ कैसे करोगे अभी तो फोन ही लगाऊंगा जरूरत पड़ी तो पंजी जाऊंगा I see अभी एक रिक्वेस्ट है क्या जब तक किसी का रेफरेंस ना दो नवे भेडू से आजकल कोई बात नहीं करता लोटस कलब में कारमेलो को भी तुम्हारा रेफरेंस दिया तो वो बात करने को तयार हुआ पर वो ये जानके उकड गया कि मैं प्राइवेट डिटेक्टिव था अभी मैं दुबारा ये गलती करना नहीं मांगता परेरा से बात हो गई तो मैं खुद को होटेलियर बताऊंगा तुम्हारे से कनफर्म करने की कोशिश करे तो ऐसे इच बोलना चीक है ठैंक यू नवलानी ने संबंध विचेत किया और पंजी के नंबर पर कॉल लगाई तुरंट संबंध स्थापित हुआ हलो आवाज आई परेरा हेर मिस्चर परेरा नवलानी बोला मेरा नम शेकर नवलानी है मुंबई से बोलता हूँ डू आई नो यू सर नो वो क्या है कि मैं होटल बिसनस में हूँ एक म्यूचिल फ्रेंड ने मेरे को आपके बारे में बताया विच म्यूचिल फ्रेंड अनूप दिक्षित माई फैलो एजेंट जो अधर प्रभा देवी में है हाँ वही कैसा है वो ठीक है क्या मांता है वो कुछ नहीं मांता अरे मैं तुम क्या मांता है वो मांता होता तो वो फोन लगाता तुम मांता है तुम फोन लगाया ना येस It's as simple as that अब बोलो क्या मांगता है? Mr. Pereira, अब Lara Rebello नाम की एक गोवानी डांसर के एजेंट है था जी था, past chance, अब वो मेरा क्लाइंट नहीं है ऐसा क्या? Yes, Sunday तक था, अब नहीं है अब क्या हुआ? टेलिग्राम भेज कर मेरे को डिस्मिस किया क्या टेलिग्राम भेज कर? Yes, उदर से टेलिग्राम भेजा जिदर से तुम बोलता है Mumbai से? Yes, लिखा in future उसको मेरा service, मेरा representation नहीं मांगता था एजेंट चेंज किया क्या? क्या मालुम क्या किया? जो वो मेरे को inform किया वो मैं onward तुमको बोलता है ओ, तुम क्या मांगता है उससे? मैं बोला ना मैं hotel business में हूँ? वो तु बोला, पर मांगता क्या है? अपना hotel business extend करना मांगता है एक नमा बार खोला है उदर बैंदरा में उदर entertainment program के लिए मैं लारा से contract करना मांगता है I see but she is not much of an artist lousy singer, average dancer but beautiful body बार में customer लोग body ही ज्यादा देखते हैं दिक्षित मेरे को बोला वो बहुत बढ़िया बनी हुई है वो तो ठीक बोला, tall, slim, over glass figure 35, 24, 35, very easy on eyes मेरा customers यही स्मार्टता है I see तो अभी वो मुंबई में है क्या? जब टेलिग्राम उदर से बेजा तो उदर ही होएंगा मुंबई में कहा? ये कैसे मालूम होएंगा? टेलिग्राम में उसका कोई पता नहीं था क्या? नहीं था, खाली भेशने वाले का उसका नाम था वो पंजी से है, उसका कोई local address तो होगा आपके पास मैं, तुम खाली उसको क्यों मांगता है? मेरा क्लाइंटल में उससे ज्यादा beautiful और ज्यादा efficient चोकरी लोग हैं बोले तूँ बाद में, बाद में देखेंगा अभी मेरे को खाली लारा मांगता है वो पंजी में क्लब कोकीरो के contract में था क्लब उसको रहने को room भी provide करके रखा था वह इस उसका पता था permanent residential address कोई नहीं है क्या? पक्का पता कोई नहीं मामा है ना? मामा, uncle no man, मामा, mother ओ, मा येस, पेर नेम में उसका address मांगता है तो देता है मांगता है house no.9 first cross road पेर नेम telephone no.643329 thank you Mr. Pereira thank you very much you are welcome कोई और artist मांता हो तो बोलेंगा definitely बोलेंगा thanks a lot उसने संबन विच्छेत किया और पेर नेम का नमबर डाइल किया कोई जवाब नहीं मिला पता नहीं नमबर खराब था या घर पर कोई नहीं था बहर हाल लड़की को तलाशने का एक मजबूत जरिया हाथ में आ चुका था शाम होने को थी जबकि एक हवलदार ने आकर लॉक अप का दर्वाजा खोला उट बेड़ो वो ज़ालानी से बोला कोई तेरे से मिलने आईला है ज़ालानी उठा और हवलदार के साथ थो लिया हवलदार उसे एक छोटे से कमरे में लाया जिसमें खाली एक लकडी का बेंच पड़ा था बेंच पर उसका सिटी एडिटर अजीद दत बैठा था हवलदार ने कमरे में दाकिल होने की कोशिश नहीं की उसने ज़ालानी के पीछे दर्वाजा भिड़का दिया जालानी बेंच पर अजीद दत के पहलू में जा बैठा बड़े नर्वस भाफ से उसने एक सिगरेट सुलगाया और अजीद दत की तरफ देखा क्या पंगा किया जालानी? वो शिकायत भरे स्वर में बोला मुझे तुमारे से ऐसी बद अकली की उमिन नहीं थी बॉस जो होना होता है वो होके रहता है लेकिन ऐसी हर्प कर स्ट्योरी के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है बॉस बट ब्रेकिंग एंड एंट्रिंग सब जूट है अगर मैं कहूं कि शेक मुनीन ने मुझे खुद वहां बुलाया था तो कैसे चलेगा? वो बोलेगा उसने नहीं बुलाया था अपनी बात के दाविदार तुम अकेले हो उसकी मुखालफत करने वाले उसे जुटलाने वाले दो हैं तुम बद्रूल हसन को भूल रहे हो वही साला तो दगाबास निकला वही कमीना तो डबल गेम खेला क्यूं खेला? क्यूंकि वो भी साजिश का हिस्सा है साजिश? जिसके तहट बकाइदा प्लैन करके मुझे फसाया किया और बद्रूल हसन को मोहरा बनाया किया हम्... बॉस जरा सोचो बात सच होती लड़की वहां से बरामत हो जाती और वो हमारे पेपर को अपना एक्स्क्लियोजिव वयान देती तो ये कितना बड़ा स्कूप होता? होता तब ना? आपको इस बात पर शक है कि मुझे इरादतन फसाया गया है? नहीं ये पहला मौका है जब बद्रूल हसन की टिप फरसी निकली है उसने धोका किया है हाँ मेरी जगा कोई और होता तो क्या करता? शायद वही करता एक गहरी सांस लेता अजीद दद बोला जो तुमने किया तो फिल अजीद दद ने उतर नहीं दिया अब पोजिशन क्या है? तुमारे किलाफ केस दर्च हुआ है ऐसा केस दर्च हुआ है जिसमें बेल मुश्किल से होती है केस छूटा है सर उसको दो गवाहों का इकबालिया बयान सच्चा बनाता है बद्रूल हसन कहता है कि तुम चोरों की तरह इमारत में गुसे थे शेक मुरीर कहता है उसने तुमें ताला तोड़ कर गुदाम में घुसा पाया था उपर से उसका मैडिकल हुआ है और ऐसा करने वाला डॉक्टर अपने सर्टिफिकेट में कहता है कि वो गंभीर रूप से घायल है कौन डॉक्टर? डॉक्टर किशोर पारिक वो तो ऐसा कहेगा ही के इसके लिपा पोते की खातिर रिश्वत खाने वालों में वो भी है तभी तो उसने पोस्ट मार्टम रिपोर्ट में हेरा फेरी की जालानी ये ऐसी बाते करने का वक्त नहीं है ना ही ये ऐसी बाते करने के लिए मुनासिब जगा है मुझे यहां से बाहर निकालो तागी मैं अपने रिपोर्ट बना सकूँ और उसे छपने के लिए पेश कर सकूँ अभी यह मुम्किन नहीं क्या मुझे यहां से बाहर निकालना या रिपोर्ट का छपना दोनो क्या रिपोर्ट में अभी दम नहीं है लेकिन मैं साबित कर सकता हूँ की सुनो सुनो लड़की के वजूद की अभी भी कोई तजदीक नहीं है पोस्मार्टम की रिपोर्ट में हेरा फेरी की गई है इसे साबित करने का कोई जरिया नहीं क्यों जरिया नहीं? मौर का वो करमचारी जिसने तुम्हें टिप दी थी? हाँ लंबी छुट्टी पर है जब उपलब्ध होगा तो तुम्हारी शकल पहचानने से इंकार करतेगा इंस्पेक्टर गोविलकर कहता है कि उसे डॉक्टर पारेक ने एक की रिपोर्ट भेजी थी उसने इस बात को किसी बेवडे की बक्वास कहकर खारिश कर दिया है कि उसे पहले एक रिपोर्ट भेजी गई थी आनन फानन वो वापिस मंगवाई गई थी और फिर दूसरी रिपोर्ट भेजी गई थी सब जूटे हैं सब मिले हुए हैं सर अभी अपने लेटिस दमाके की भी सुनो कैसे फूप निकाली गई है तुम ये साबित कर सकते हो कि शनिवार रात को डॉक्टर किशोर पारिक लाश के मुआइने के लिए ग्रांट रोड नहीं गया था क्योंकि उस घड़ी वो पूना में इंडियन मेडिकल एसोसियेशन की एक डिनर पार्टी में शरीक था ठीक है ना? हाँ सब इंस्पेक्टर गोकले कहता है तुम से नाम सुनने में गलती हुई थी जो डॉक्टर मौकाई वारदात पर पहुँचा था वो पी यार किशोर था पी यार किशोर जालानी अचकचाया प्रितम राई किशोर बदकिस्मती से ऐसे कामों के लिए पुलिस के पैनल में सच में पी यार किशोर नाम का एक डॉक्टर है और वो कहीं भी खड़ा होकर ये हलफिया बयान देने को तयार है कि शनिवार रात को अपने एक असिस्टेंट के साथ लाज के मौईने के लिए वो ग्रांट रोट पहुँचा था ना कि डॉक्टर किशोर पारिक उसका असिस्टेंट अपने बॉस के बयान की तस्दीग करता है इस बाबत कैसी भी जवाब देई के लिए दोनों किसी को भी उपलब थे ब्लडी हेल इसका मतलब है मेरी तमाम मेहनत बेकार गई बेकार तो नहीं गई लेकिन अभी किसी काम की नहीं तुम अब बात को यूँ समझो कि अभी तक तुमने जो डैमेज किया उसकी दुश्मनों ने मरम्मत कर ली और तुम कोई आइंदा डैमेज कर सको इस काबिल उन्होंने तुम्हें छोड़ा नहीं लेहाज़ा आप तो ये मानते हैं कि मैं एक व्यापक शड्यंत्र का शिकार हुआ हूँ मानता हूँ लेकिन तुमारी बतकिस्मती से तुमारी क्या एक्सप्रेस की बतकिस्मती से उस शड्यंत्र का ताना-बाना इतनी मज़बूती से बुना गया है कि उसमें फसे हुए अब तुम फ़ड़फडा ही सकते हो और कुछ नहीं कर सकते मैं नहीं कर सकता तो मेरी जगा कोई दूसरा तो ले सकता है एक्स्प्रेस में मैं इकलोता रिपोर्टर तो नहीं मेरे काम को कोई दूसरा भी तो आगे बढ़ा सकता है अपना काम तुम ही करोगे ऐसा क्या? हाँ, तुम्हारी जानकारी के लिए एक्स्प्रेस ने मुंबई का सबसे बड़ा वकेल तुम्हारे लिए किया है है, चीफ क्या करेगा? चीफ ये सुनश्चित करेगा कि कल जब कोट में तुम्हारी बेल की अर्जी लगे तो इस थाने के लोग उसमें कोई अडंगा ना लगाएं कल? कल बोला क्या? हाँ, तब तक मेरा क्या होगा? जालानी, रात तो तुम्हें लॉक अप में ही काटनी पड़े की ओ नो मेरे भाई, इसे तुम अपनी डेटेंशन का मिनिमम पीरियट समझो अच्छा जालानी, मुझे तुमारी बात से पूरा इतिफाक है कि जो साजिश हो रही है वो लेबर लेडर छगन जादव के इशारे पर हो रही है जो कि अपने बेटे को किसी भी कीमत पर बचाना चाहता है लेकिन मेरे इतिफाक जाहिर करने से ही बात नहीं बनती क्या मतलब? जालानी सक पकाया देर सवेर बेल तो तुम्हारी हो ही जाएगी लेकिन आजाद होकर तुम्हें साजिश का परदाफाश नहीं कर पाए इसमें चगन जादव का हाथ साबित नहीं कर पाए तो भाई समझ लेना कि तुम्हारी नौकरी खत्रे में है क्या? तुम्हारे हातों हुई अपनी दुर्गत को हाईलर्ट करने के लिए मेरे हातों नहीं I know, I know लेकिन वो तो यही कहता है न तुम मेरे बात सुनो पहले तुम्हारे हातों हुई अपनी दुर्गत को हाईलर्ट करने के लिए शेक मुनेर ने एक ऐसे अकबार का सहारा लिया है जो हमारा प्रतिदवंदी है वो जब इस चोरी को चापेंगे तो उसमें तुम्हें इस चोरी का बहुत बड़ा विलिन साबित करके दिखाएंगे और हमारे रिपोर्टर की कथित कर्टूतों को बढ़ा चड़ा के बयान करके हमें बदनाम करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे वो बदनामी अगर एकस्प्रेस को जेलनी पड़ी तो वार्निंग है तुम्हें उसका ठिकरा तुम्हारे सिर्फ उटेगा लिहाज़ा मुझे दो तरफा मार पड़ेगी अब मैं क्या कहूँ अच्छा फिट किया जालानी को चलता हूँ आट बजने से थोड़ी देर पहले जेत सिंग अपोलो पायर रोट पहुँचा जहां की यॉट कलब थी ठीक आट बजे एक सफेद रंग की जैन वहां पहुँची जिसके ड्राइविंग सेट पर उसे नवलानी बैठा दिखाई दिया नवलानी ने कार को कंपाउंड में ले जाकर रोका और बाहर निकला वो कलब की इमारत की और बढ़ा तो जेद सिंग जिजकता सा उसके सामने जाकरा हुआ सलाम बोलता है साहब वो बड़े अदब से बोला अरे जेद सिंग नवलानी बोला कब से हो यहां अभी आया साहब मेरे से मिलने हाँ साहब क्या कोई खास बात साहब है भी और नहीं भी फिर सोचा शायद आपके पास कोई बात हो मेरे को बोलने के वास्ते आओ भीतर चलके बैठते है साहब यह हाई क्लास जगा है मैं मैं साथ है न आओ जीद सिंग जिजकता हुआ उसके साथ हो लिया विसकी पीते हो क्या नवलानी ने पूछा साहब पीता तो है पन नवलानी ने ड्रिंक्स का ओर्डर दिया ड्रिंक्स सर्व हुए तो उसने जीद सिंग को सिगरेट भी पेश किया और फिर चेर्स बोला अब बोलो क्या खबर है नवलानी बोला तुमारी वो स्पेशल मुलाकात हो गई जो किसी स्पेशल आदमी के साथ होनी थी हो गई साहब और भी बहुत कुछ हो गया मसलन क्या वो भीडू मेरे से मर्डर ही कराना मांगता था था कौन वो नाम नहीं बोला खाली कामरेट बोला पर मेरे को मालूम वो कौन था कौन था चगन जाधव बोनी जाधव का बाप? हाँ वही क्या तुम पहचानते थे उसे? नहीं साहब कभी शकल नहीं देखी थी ना असल में ना चापे में वो भी नाम नहीं बताया खाली बोला कामरेट तो फिर कैसे जाना वो चगन जाधव था? साहब अब इतना भी तो घोंचू नहीं मैं चापे में केकी की खबर के साथ बोनी जाधव के बाप का नीरा जिक्र था जो कि गोदी करमचारियों की यूनियन का प्रधान था वो कामरेट साहब मेरे को खुद बोला कि वो पिछले सत्रा साहब से अलेक्जेंडरा डॉक वर्कर्स यूनियन का प्रधान था इतना बोल देने के बाद उसका ये बोल देना किधर जरूरी था कि वो चगन जाधव था जरूर उसे मालूम नहीं होगा कि तुम्ही वो शक्स थे जो उसके बेटे की शनिवार रात की बिग बॉस की हरकतों के गवा भी थे मालूम होगा सहब दिबा उन लोगों की तरफ है वो सब बोला होगा तो अभी तक तुम्हारी कोई खबर क्यों नहीं ली गई ली गई ना सहब अब भूल गया सहब कल बोला तो था कि बड़ा बटाटा पहुंचा था मेरे को धमकाने के लिए और काम्याब होकर गया था मेरे को बिलकुल ही अपनी तरफ करने को वो मेरा एक पार्टी भी किया क्या कहने अभी और खबर लेने का होगा तो तब लेंगे जब अपना काम करा कर लेंगे क्या करेंगे साहब जिस आदमी को टपकाने का है उसकी लाइफ पर वो लोग पहले एक घात लगाया पन काम्याब नहीं हुआ फिर फेल हुए भीडू की लाश समंदर में तैरती पाई गई मेरे को लगता है कि जब मैं उनका काम कर देंगा तो मेरे साथ भी ऐसा इच कुछ होगा तुमने हामी बोल दी क्या पहले नहीं बोली साहब साफ नकी किया साफ बोला मर्डर नहीं पन वो इंस्पेक्टर गोविल कर मेरे पर ऐसा पिरेशर बनाया कि हाँ बोलना पड़ा क्या किया उसने जीत सिंग ने सब बताया जूले लाल सुनकर आंखे फैलाता नवलानी बोला ऐसा खतरनाक पोलीसिया है वो गाईलों को मार मार कर अत्मरा कर दिया साहब उससे मन माफिक बयान निकलवा लिया दूसरा भीडू तागडे तो वैसे ही मेरे खिलाफ गवा बनने को तयार हो गिया अब मैं क्या करेंगा साहब कामरेड का काम नहीं करेंगा तो गोविल कर मेरे को फांसी चड़वा कर मानेगा काम करेंगा तो आइंदा कामरेड और पुलिस दोनों के हातों की कट पुतली बन के रहना पड़ेंगा बच शर्टे की तुम्हारी लाश समंदर में तैरती ना पाई चाए उसका भी पूरा चानस है सहब कतल किसका कराना चाहता है लीडर सहब वो भी उसी जसन यूनियन लीडर है जो आने वाले इलेक्शन में उसकी कुर्सी हत्याना मांगता है कामरेट बोलता है वो भाई लोगों का पिठू है और उसे अंदेशा है कि वो जीत के रहेगा हार से बचने के लिए उसको रास्ते से हटाना ज़रूरी कामरेट के आदमी ये काम नहीं कर सकते क्योंकि पिशली फेल हुई कोशिश की वज़ा से सब पुलिस की निगाहों में सुपारी लगाना नहीं मांगता क्योंकि जीत सिंग नाम का पुलिस की डुगडुगी पर नाश्ता बंदर काम फ्री में करके देंगा क्या साप छचुंदर जैसी हालत की है साहब तक दीर ने सब ठीक हो जाएगा क्या ठीक होएंगा साहब नाम क्या है उस शक्स का जॉर्ज डेविस अगर उसे खबरदार कर दिया जाए अगर उसको गुमनाम टिप दे दी जाए कि कैसे शुकरवार शाम को उसका खून होने वाला था तो तो गुविलकर एक सेकेंड में समझ जाएगा कि ऐसा मेरे सिवाई कोई नहीं कर सकता था फिर वो जो गाईलों को तो अदमरा करके बक्ष दिया मेरे को तो पूरा मार डालेगा ठीक कह रहे हो गिलास खाली करो और मंगाए बस साहब अरे किधर बस एक से क्या बनता है जीत सिंग ने गिलास खाली किया वेटर ने ड्रिंक्स रिपेट किये अब आप कुछ बो साहब कल शाम इसे वक्त यहीं जालानी से मेरी लंबी बात चीत हुई थी उसकी अब तक की तफ्तिश तुम्हारी बात की तज्दीक करती है कि केकी मिस्तिरी का कतल हुआ था तो कातिल गिरफतार कब होईगा साहब अभी तो मुश्किल है काहे साहब दुश्मन भारी पड़ रहा है जो बात भी उन लोगों को अपने खिलाफ जाती दिखाई देती है वो हाथ के हाथ उसकी मरमत कर लेते है उपर से अकबार पर सियासी दबाव आ रहा है फिर तो केकी का इंसाफ मत हुआ ऐसी कोई बात नहीं मुश्किल काम में अच्चने बराबर हाती है लेकिन ये नहीं कि वो होता ही नहीं है साहब वो गुमशुदा लड़की वो ही तुरुप का पत्ता है जो दुश्मनों के खिलाफ खेला जाएगा तो उनके तमाम पत्ते पिट जाएंगे और गुड नियूस ये है कि उस लड़की का कुछ सुराग मैंने निकाला है अच्छा साहब मेरी तफ्तेश से मुझे लगता है कि वो मरी नहीं है वो जिन्दा है लेकिन दुश्मनों के कबसे में है कैसे लगता है साहब पंजी में लड़की का मैलकम परेरा नाम का एजेंट है वो बोलता है इतवार को उसे लड़की की टेलिग्राम मिली थी जिसके जरिये उसने उसे खबर की थी कि अब वो उसके क्लाइन नहीं थी इसका क्या मतलब हुआ साहब एजेंट को नकी किया हाँ क्यूं ताकि वो उसको तलाश करने की उससे कॉंटेक्ट बनाने की कोशिश ना करे क्या दुश्मनों ने उससे ऐसी टेलिग्राम बिजवाई उसके नाम से खुद भेजी टेलिग्राम पाने वाले के पास ये जानने का कोई जरिया नहीं होता कि टेलिग्राम उसी ने भेजी थी भेजने वाले की जगा जिसका नाम लिखा था या उसके नाम से किसी दूसरे ने भेजी थी ओ, ऐसी तलाश के कोई कोशिश जो दूसरा शक्स कर सकता है वो लड़की की माँ है जो की पेर नेम में रहती है मैंने उसका पता भी मालुम किया है पता है हाउस नमबर 9, फर्स क्रॉस रोड पेर नेम और टेलिफोन नमबर 643329 है यहाँ आने से पहले कई बार मैंने माँ का फोन ट्राई किया था लेकिन बात नहीं हो सकी थी पता नहीं फोन खराब था या कोई घर पर नहीं था कल तक बात नहीं हो सकी तो मेरा इरादा उधर जाने का है आपको तो बहुत टाइम वेस्च होगा सहब अरे क्या टाइम वेस्च होगा प्लेन से सुबह जाके रात को लौट के भी आया जा सकता है बहुत रोकड़ा खर्च होईगा सहब एक तो आप फिस नहीं लिया उपर से ऐसे जो खर्ची होंगे वो मैं चार्च कर लूँगा फिर ठीक है लड़की का नाम नहीं पता लगा सहब लगा ना लारा रेबेलो नाम है उसका पंजी में जिस क्लब में वो काम करती है उसका नाम क्लब कोकीरा है एजन्ट की तरह मा को क्या बोला गिया होगा सहब कहना मुश्किल है बात होने पर ही पता चलेगा क्या मा को भी टेलीग्राम जरूरी नहीं मा की तसली का उन लोगों ने कोई और जर्या निकाला हो सकता है सहब मैं कल आप को फोन लगाएंगा फिर बोलना मा क्या बोली ठीक है सुबर दस वजे घर पर लगाना क्या पता मा को मालुम हो की बेटी किधर थी उमीद नहीं लेकिन कोई ऐसा अंदाजा फिर भी हो सकता है जिससे हमें लड़की का कोई सुराग लग सके समझा सहब सहब आप मेरे को इतना आदर मान दिया बराबर बिठा कर विस्की पिलाया इसलिए हौसला करके एक रिक्वेस्ट करता है क्या? वो यूनियन लेडर के मर्डर वाली बात किसी को बोलने का नहीं है उसमें अभी टैम है क्या पता किसी तरीके से वो काम टल ही जाए ठीक है अब मैं जाता है सहब अरे ड्रिंक और नहीं लोगे क्या नहीं सहब अभी जाता है जरूर एक आखरी बात सुनके जाओ बोलो सहब जालानी को अब खबर है कि उसको गुमनाम फोन कॉल तुमने लगाई थी इसलिए अब तुम्हारा उससे कन्नी काटना जरूरी नहीं कभी आमना सामना हो जाए तो उससे बेख़ौफ मिलना वो उतना ही तुमारी तरफ है जितना की मैं जानकर अच्छा लगा सहब थैंक यू बोलता है जीत सिंग वहां से रुकसत हुआ नवलानी तुलसी पाइप रोड पर लोकमानिय हाउसिंग सोसाइटी में अपनी पतनी और तीन बच्चों के साथ रहता था सोसाइटी के ए ब्लॉक में दोसरी मंजिर पर उसका फ्लैट था जिसमें ड्राइंग डाइनिंग के इलावा दो बेडरूम थे कलब में वो एक घंटे से ज्यादा शायद ही कभी ठहर था इसलिए रात साड़े नौ तक घर पहुंच जाता था डिनर सर्फ करने को तयारी में उसकी पतनी किचन में थी जबकि कॉल बेल बजी उसने उठकर दर्वाजा खोला चौकट पर एक अपरिचित व्यक्ती खड़ा था येस वो बोला नवलानी साहब हाँ शेकर नवलानी साहब जो कि प्राइवेट डिटेक्टिव है जिनका खार में आफिस है हाँ भई वही साहब मेरा साहब आप से बात करना मांगता है किस बारे में मेरा साहब आपको प्राइवेट डिटेक्टिव के तौर पर एंगेश करना मांगता है क्या ये कोई टाइम है ऐसी बात करने का अपने साहब को बोलो कल सुबा साड़े दस बजे आई साहप, केस बहुत अर्जेंट है और हम दोपहर से आपको कॉंटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं अच्छा, दोपहर में हम आपके ओफिस में गए थे साहप आपकी सेकेटरी से मालूम हुआ था कि आप निकल गए थे हमने उधर से आफिस का नंबर लिया था और घंटे घंटे बाद फोन लगाया था शाम को खुद भी पहुंचे थे लेकिन आप वापिस नहीं लौटे थे आपकी सेकेटरी हमारे सामने आफिस बंग करके गई थी मैं आफिस नहीं लौट सका था बड़ी मुश्किल से अभी थोड़ी देर पहले आपके घर का पता चला तो इधर आए काम क्या है? साहब बोले गाना अभी किधर है? नीचे पारकिंग में गाड़ी में बैठे ला है बुला के लाओ साहब उनका इधर आना मुश्किल क्यूँ? सितंबर में बाइपास सरजरी हुआना सेणिया चड़ना मना ओ, तुम चलो मैं चेंज करके आता हूँ इधर इस ठेहता है ना साहब साथ लेके जाएंगा चीक है तुम ड्राइवर हो साहब के क्या? ड्राइवर भी है साहब अच्छा-च्छा जनरल हैंडी मैन हो क्या बुला साहब? कुछ नहीं क्या नाम है तुम्हारा? बाबिया अभी आता हूँ बाबिया कोई वांदा नहीं साहब उसे वहीं खड़ा छोड़कर नवलानी ने दर्वाजा बंद किया और अपने बेडरूम में पहुँचा उसने लुंगी कुर्टा उतार कर कमेज पतलून पहनी और बाहर को बढ़ता उच स्वर में बोला सुमन नीचे कोई मिलने आया है जाके आता हूँ जल्दी आना किचन से आवास आई वो फ्लेट से बाहर निकला और बाबिया के साथ सेडियां उतरने लगा वो नीचे पहुँचे तो बाबिया बोला इधर नवलानी उसके साथ हो लिया सुसाइटी का कमपाउन बहुत बड़ा था और उसमें बहुत गाडियां पार्ख होने की गुंजाईश थी वो उसे कारों के बिलकुल आकरी लाइन में वहां लेकर गया जहां पीछे बाउंडरी वॉल थी और जहां कदरन अंधेरा था वो एक नीले रंग की एस्चीम के पास पहुँच कर रुका नीम अंधेरे में नवलानी केवल इतना ही देख सका कि एस्चीम में पिछले सीट पर केवल एक शक्स मौजूद था और वो आकार में बहुत लंबा चोड़ा था बाबया ने नवलानी को अपने से आगे निकल जाने दिया और फिर पीछे से बोला डेटेक्टिव सहब आ गिया सहब एस्चीम का पिछला दर्वाजा खुला और उसके एकलोते पैसेंजर ने बाहर कदम रखा नवलानी ने नीम अंधेरे में भी नोट किया कि वो रोजाना घंटो की आईरन पंबिंग से बनी बॉड़ी का स्वामी था उसकी ठोड़ी पर कट का निशान था और दाईं आंग के नीचे मोटा मसा था हैरानी थी उसने मन ही मन सोचा कि ऐसी चौकस तंदुस्ती वाले शक्स को भी बाई पास सर्जरी करानी पड़ी थी नवलानी सहब वो मेठे स्वर में बोला एट यूर सर्विस सेर को तनिक खम देता नवलानी बोला सर्विस तो मैं करेंगा न सहब फीस की बात बाद में कर लेंगे पहले केस बोलिए नहीं फीस की बात पहले अभी देता है एका एक बाब्या ने नवलानी की दोनों बाहें जकर ली और उन्हें मोड कर पीट पीछे लगा दिया तीवर विरोध में नवलानी का मुँ खुला तो बोडी बिल्डर ने उसके मुँ में कपड़ा ठूस दिया और उपर से सर्जिकल टेप की पट्टी जड़ दी फिर दोनों ने खामोशी से बड़े सून योजित और नियंतरित ढंग से नवलानी की धुनाई शुरू कर दी सुधवार 21 जनवरी पोर्ट एरिया में जनरल पोस्ट आफिस के करीब के अपने नए होटल एल फिंस्टन में जीट सिंग 9 बजे सोकर उठा चाई पीते हुए उसने हिंदी के अकबार पर निगार डाली मुक्या प्रेश पर एक्सपेस के रिपोर्टर पंकर जालानी की गिरफतारी की खबर थी खबर के साथ दो तस्वीरे भी चपी थी जिसमें से एक डिब्बे की जक्मी और बुरी हालत में पहुँची शक्ल की थी और दूसरी बद्रूल हसन नाम के किसी शक्स की थी जिसे वो नहीं पहचानता था लेकिन खबर की सुर्किया पढ़कर उसे मालुम हुआ कि वो कोई जराइम पेशा व्यक्ती था जिसे पुलिस ने जहलानी के खिलाफ केस में वादा माफ गवा बनाया था उसने तेजी से तमाम खबर को पढ़ा उसे कहानी पर जरा यकीन नहीं आया यकीन ना आने की प्रमुक वज़ा डिबबा था जिसकी जात वकात से वो पहले से वाकिफ ना होता तो शायद उसे कहानी पर यकीन आ भी जाता उसके दिल ने यही गवाही दी कि जालानी पर वो विपत्ती का पहाड इसलिए तूटा था क्योंकि वो उसकी गुमनाम टेलीफोन कॉल पर काम करता केकी मिस्त्री के कतल के केस को टटोल रहा था जाहिर था कि दुश्मनों ने उसके निरंदर आगे बढ़ती खोजबीन पर अंकुष लगाने के लिए ही वो चाल चली थी तौबा पड़े लिखे संभ्रांत लोगों के साथ ऐसी बीच सकती थी तो उसके साथ तो जो ना गुजरती वो कम थी अकबार में खबर को खूब मसालेदार बना कर छपा था और जालानी को कहानी का विलन साबिक करने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई थी उसने एक्सप्रेस मंगाया वो खबर उसमें भी मुख्य प्रिष्ट पर छपी थी लेकिन साथ में डिब्बे और बदरूल हसन की तस्वीरों की जगा जालानी की तस्वीर छपी थी जो थोड़ी बहुत अंग्रेजी वो समझ सका उससे उसने यही जाना कि एक्सप्रेस ने अपने रिपोर्टर का एक गहरी साजिश का शिकार बताया था उसमें ये भी दर्श था कि उस रोज पुलिस ने रिमान के लिए जहलानी को डिप्टी चेफ मेट्रो पोलियन मेजिस्ट्रेट के कोट में पेश करना था वो नहा धोकर तयार हुआ तब तक दस बज गए उसने नवलानी के घर पर फोन लगाया फोन उसकी बेविस सुमन ने रिसेव किया साधी रात नर्सिंग होम से पती के सिरहाने बैठी रही वो उसी क्षण गर लोटी थी और लगभग उल्टे पाउं ही वापिस लोट जाने वाली थी तब जीत सिंग को और भी देशतनाख खबर सुनने को मिली जो अख़बारों तक नहीं पहुँच पाई थी पिछली रात उसी सोसाइटी की पारकिंग में जिसमें की वो लोग रहते थे कुछ अंजान लोगों ने नवलानी को इतनी मार लगाई थी कि उसकी तीन पस्लियां चटक गई थी और बाई भां की दो जगा से हड़ी तोट गई थी उसके इलावा तमाम जिसम पर बनी खरोचों जखमों का तो कोई हिसाब ही नहीं था कोई बुलाने आया था सुमन ने बताया किसी से मिलने वो नीचे गए थे काफी देर तक ना लोटे तो मैं उनकी तलाश में नीचे गई मुझे तो पता भी नहीं चलता कि वो पारकिंग में बेहोश पड़े थे अगरचे कि कोई और रेजिडेंट अपनी कार निकालने उधर ना गया होता और उसे वो जमीन पर गिरे पड़े ना दिखाई गए होते अब कैसी हालत है जीत सिंग ने देशतनाक लहजे में पूछा बहुत खराब डॉक्टर कहते हैं हफ़ता दस दिन तो नर्सिंग होम में ही रहना पड़ेगा उसके बाद भी उठकर चलने फिरने लायक बनने में महीना लग जाएगा हे भगवान है कहाँ शिवा जी पार्ट में विलास राव मैमोरियल नर्सिंग होम में क्या मैं मिल सकता हूँ अभी नहीं अभी वो एक्स्टेंसिव केर यूनिट में है वहां से उन्हें कमरे में शिफ्ट किया जाएगा तो तब मिल सकते हो ऐसा कब होगा शायद कल मेरे लायक कोई सेवा हो तो बताईए जीट सिंग बताया ना तुमने अपना नाम जी हाँ उनकी जुबानी मैंने कभी सुना नहीं तुम्हारा नाम मैं नहायत मामुली आदमी हूँ और उनका कोई पुराना वाकिफकार नहीं हूँ ये साहब का बड़पन है कि वो मुझे मून लगाते है होश में आएंगे तो मैं बोलूँगी जीट सिंग ने फोन किया था मैं उनके जल्दी ठीक होने के लिए दूआ करूँगा शुक्रिया जालानी को कोट में मैजिस्टेट के सामनी पेश किया गया कोट में अजीद दत और बड़ा वकील सातारा वाला पहले से मौझूद थे केस की सुनवाई शुरू हुई मैजिस्टेट ने सरकारी वकील का बयान सुना पुलिस के वादा माफगवा बद्रूल हसन का बयान सुना और शेक मुनीर का बयान कम सुना उसका चेहरा ज्यादा देखा जो पिछले रोज से ज्यादा बुरे हाल में पहुंच चुका था अपनी हालत को और ड्रामाई बनाने के लिए उसने अपनी एक बांग को स्लिंग में लटकाया हुआ था और जान बुश कर लंगडा के चल रहा था पुलिस के वकील ने उसके डॉक्टरी मौाइने का सर्टिफिकेट भी पेश किया जो कि उसे बुरी तरह से घायल बताता था मेजिस्टेट पुराने खयालों का आदमी था और वो वैसे ही अपने मिजाच से ही मीडिया की नई सौगात खोजी पत्रकारिता के खिलाफ था उसने नीज संकोच जालानी की जमानत की अर्जी रत कर दी और पुलिस की रिमान्ड की अर्जी कबूल करते हुए उसे चार दिन के रिमान्ड पर वापिस पुलिस के हवाले कर दिया जालानी का चेहरा उदर गया डोंट वरी अजीद दत ने गंभीरता से उसको कंदा थप थपाया मिस्टर सतारावाला कुछ करेंगे हम आज ही हाई कोट में अर्जी लगाएंगे सतारावाला बोला ठीक है गैरी सांस लेता जालानी बोला हवलदार ने उसके कंदे पर दस्तक दी जालानी पुलिस वालों के साथ थो लिया जीद सिंग ड्रांट रोट पहुंचा बिग बॉस से मालूम हुआ कि प्रोप्राइटर बिमार था अपने घर पर रेस्ट करता था और पता नहीं कब तक उधर नहीं आने वाला था वो माटूंगा पहुंचा बड़े अनिच्छा पूर्ण भाफ से दिब्बे ने जीद सिंग से मिलना कबूल किया वो बेडरूम में तक्यों के सहारे लेटा हुआ था जहां कि उसके एक नौकर ने जीद सिंग को पहुंचा आया कैसे आया डिबा भुन भुनाता सा बोला छापे में पढ़ा नकली हमदर्दी दिखाता जीद सिंग बोला अफसोस करने आया अरे मैं क्या मर गया है जो अफसोस करने आया मरे तुम्हारे दुश्मन पंठोबडे का तो कीमा कोट दिया सब हिसाब बराबर हो जाएगा सरकारी वकील बोलता था पांच से साथ साल तक नपे का बढ़िया भाई लोग तो बहुत खुश होंगे तुम्हारे से भाई लोग कौन भाई लोग जनकी इतनी खिदमत की अरे कैसी खिदमत? किसकी खिदमत? जनके दम पर इतना उमदा ड्रामा सेट किया और चापे वाले भीडो को फुल फिट किया ड्रामा? बडिया आजमाया हुआ मैंने एक फिल्म में देखा ऐसा एक भीडो एक मवाली को बोला मेरे को मार, राजी से खूब मार खाया, तुम्हारा माफी की थोबडा निकाल दिया, और फिर पिरेस को बयान दिया, कि इंस्पेक्टर ने मारा, इंस्पेक्टर बेचारा सस्पेंट, वर्दी सितारे सब उतर गए, डिपा कुछ शर्ण खामोश रहा, जीते, फिर वो बोला, मुझे लगा था कि तु बास आ गिया था, पंड तेरी बातों से लगता है गलत था, मैं समझा नहीं, ऐसा भोला बन के मत दिखा, सब समझा है तू, अरे भीडू, दरिया में रहना हो तो मगर से बैर नहीं करते, मैं अभी मी नहीं समझा, कैसे समझेगा, बड़ा बटाटा फिर समझाने आएंगा तो समझेगा, दिबबा, तेरे को कैसे मालूम की बड़ा बटाटा मेरे को कुछ समझाने आया, नहीं आया क्या, नहीं आया तो अब आएगा, फिर मेरा हाल जहलानी जैसा करेगा, या नवलानी जैसा, कौन नवलानी, जो नर्सिंग हो में पड़ा अ नहीं जानता जानता नहीं या जीते अब इशारों में बात करने का वक्त चला किया है अब मैं तेरे को साफ बोलता हूं बाज आजा वरना मारा जाएगा किस बात से बाज आजाओं तेरे को मालूम अरे किधर मालूम तू कुछ बोलेगा तो मालूम होगा ना मेरे बोलने से त कोई और ही बोलेगा और कौन बड़ा बटाटा जिसका आज कल तुम मैला चाटता है बास नहीं आएगा तो तो भी चाटेगा अब निकल ले क्या निकाल रहा है घर से मेरे को आराम करने का है कोई चा पानी के बिना ही निकाल रहा है घर से जीते अकलमन को इशारा काफी होता ह अरे मैं अनपर टपोरी, मैं किधर का अक्लमंद है नहीं तो बन, हमेशा के लिए नहीं बन सकता तो वक्ती तोर पर तो बन, वक्त का इशारा तो समझ क्या है वक्त का इशारा अपनी आउकात पैचान और चुप करके बैठ, गड़े मुर्दे ना उखाड किधर उखाड़े मैंने लारा रिबेलो के बारे में एक लवस भी बोला मैं क्या कौन लारा रिबेलो जिसके बारे में तुने साफ जूट बोल दिया कि वो केकी मिस्त्री के साथ नहीं थी नाम कैसे जान गिया तू तब कहीं जाकर जीत सिंग को अपनी गलती का एहसास हुआ कोई बोला वो ला परवाही जताता बोला शायद तो ही बोला हर्गिस नहीं मेरे को तो नाम मालूम ही नहीं था कैसे होता तो बड़ा बटाटा बोला होगा हम् ठीक है जाता है बोले तो वापसी में हाजी अली जाओं तेरी फौरी शफा की दुआ मांगने कोई जरूरत नहीं मैं खुद चला जाओंगा ठीक है दोपहर बाद धाई बजे के करीब दिली भाले कर थाने पहुँचा उसकी दर्ख्वास पर जालानी से उसकी मुलाकात इंस्पेक्टर गोविलकर ने उसी छोटे से कमरे में अरेंज करवाई जिसमें खाली एक बैंच पड़ा था कैसा है भाले कर बोला जालानी ने सेहमती में सिर हिलाया क्या मेरे को पहचाना जालानी ने फिर सेहमती में सिर हिलाया मुँ में कोई तकलीफ है क्या बोलने में मुश्किल जालानी ने जवाब नहीं दिया वादा खिलाफी का मज़ा मिला ना मेरे को कुछ नहीं होने वाला जालानी गुसे से बोला कौन बोला तेरे को कुछ होने वाला है होने वाला होता तो अब तक हो गया ना होता जहां चोरों की तरह गुसा था, वहां मरा पड़ा ना होता घर में गुसा आए चोर को कोई गोली मार दे तो उसके ऐसा करने के अक्तियार पर कोई सवाल उठता है क्या? नहीं, शाना है तो किया क्यों नहीं आसान काम? कान को जब सीधे पकड़ सकते थे, तो गुमा के क्यों पकड़ा? वह हसा, फिर संजीता हुआ पर सोरात, वह बोला, तेरे घल चर कर मैं तेरे को अकल देने पहुँचा तो बोला, अकल है तेरे पास मैंने ये सोच के बात को नकी किया कि अकल है तो अकल से काम लेंगा पर अगली दोपहर जब तो उधर ना मिला तो मेरे को पकी हो गया कि तेरी अकल में लोचा जो कि मेरे को ही निकालने का था घर से किधर खिसक गया? बीवी बच्चे को किदर खिसका दिया तो समझा सेफ कुछ नहीं होने वाला था सोचा होगा तेरे को तेरे बीवी बच्चों का ढूड़ना बहुत मुश्किल खेट में है ना ससुराल तेरा इतनी सी जगा है खेट बालेकर ने दाए हाथ की उंगली और अंगुठे में एक फासला बना कर उसे दिखाया घर-घर जाके भी पूछना पड़े तो क्या टैम लगेगा मालुम करने में कि तेरी बीवी किधर रहती है जोलानी सक पकाया मेरा काम है वह इच खबर निकालना जो ना मिलती हो अभी और नमूना है मेरे पास क्या तू मेरे को बोला तू सब कुछ किसी फिरेंड को आगे बोलके रखा उस फिरेंड को जिसके साथ परसो रात तू कहीं बाटली मारेला था तू बोला उसको तेरे कतल की खबर लगेगी तो जो तू उसको बोला वो सारी दुनिया को बताएगा ठीक बोला न मैं हाथ तो उसके हाथ में एक अकबार था जिसको एक जगह से मोड कर वो बोला जालानी की अकबार में चपी तस्वीर पर निकाब पड़ी तो वो सन रह गिया वो तस्वीर शेकर नवलानी की थी उसने अकबार भाले कर हाथ से जपट लिया वो डेली नाम का अकबार था जो मुंबई का मिड़ डे पेपर था दो पहर में छपता था जो खबर इसमें छपी है भाले कर बोला वो तेरे अकबार जैसे अकबारों में नहीं छपी क्योंकि वक्त पर ना पहुँची खाले इस पर्चे में छपी जिसकी कौपी में खास तेरे वास्ते लाया पढ़ खबर जालानी ने खबर पड़ी फिर उसने अकबार पर से सिर उठाया तुम्हारा कार नामा है उसने पूछा पहले हां बोल यही वो भीडू है न जिसकी परसो रात तु मेरे को हूल देता था नहीं है बंडल मारेला है परसो शाम यॉट क्लब में तु इसी के साथ बाटली मारता था तेरा इसके साथ पहले से उधर का अपॉइंट्मेंट फिक्स था जालानी खामोश रहा मैं बोला था तुम दोनों एक साथ शम्शान घाट पहुँचेगा पर तु जिन्दा है ये भी जिन्दा है मेरे को मांगता होता तो ये अस्पताल की जगा शम्शान घाट पहुँचता और तु इधर हवालात की जगा शम्शान घाट पहुँचता तो फिर ऐसा क्यों नहीं किया क्योंकि बहुत नर्म दिल मबाली हो मसकरी नहीं मारने का है नहीं है मैं ऐसा पर मैं पहले भी तेरे को बोला खून खराबा में तब ही करता है जब जरूरी तु बोला जरूरी मैं यहीं थाने में तेरे को टपकाता है कहना आसान है लोक अप में पंके से टंगा होईगा गोविलकर एफ आई रार में लिखेगा खुद खुशी कर ली जलानी के जिस्म में सिरन दौड गई अब केस्ट कोट में लग चुका है जलानी दबे स्वर में बोला मैं वो बोलू जो तुम चाहते हो तो अब तुम क्या सवार सकोगे पहले बोल फिर देख क्या बोलू केस पर काम करने को तेरे को किधर से टिप मिला हाँ किधर से गुमनाम फोन कॉल आई ऐसी फोन कॉल अकबारों के दफ्तरों में आम आती है पता लगाने की कोशिश नहीं की की कॉल करने वाला कौन था की लेकिन पता लग नहीं सका कोई हिंट भी नहीं मिला क्या जलानी जेत सिंग और बदरीनात का नाम जुबान पर नहीं लाना चाहता था लेकिन जानता था उस मवाली की तसली के लिए कुछ ना कुछ बोलना जरूरी था खाली इतना पता लगा कि कॉल जिस नंबर से आई थी वो नाक पाड़ा के राश्दीप होटल में चलता था पन ये पता नहीं लगा कि उधर कॉल लगाई किस ने थी राश्दीप होटल जो उधर अलेक्जेंडरा सिनेमा के पास है क्या हाँ ये तेरा जोडीदार बाटली फिरेंट शेकर नवलानी जिसका चापे में फोटू छपा ये भी तो किसी गवानी लड़की की तलाश में जगा जगा पूश ताश करता फिर रहा था ये ऐसा क्यूं कर रहा था इसे भी टेप मिला था क्या नवलानी टेप पर काम क्यूं करेगा वो तो प्रोफेशनल प्राइवेट डिटेक्टिव है फीस लेकर काम करता है कोई फीस भरा क्या मैं बोला तेरा पच्चा फेस भरा क्या? किसी ने फेस नहीं भरी उसकी, वो मेरा दोस्त है, मेरी मदद करता है दोस्ती में मदद करता है? हाँ फेस को नकी बोलकर खाली होता है तो आजकल खाली है, इसलिए दोस्ती में मदद करता था, तेरी खातिर पूश ताच करता था हाँ, मैंने मान ली तेरी बात, अब अपना इरादा बोल मैं क्या बोलूं, तुम्ही कुछ बोलने वाले थे, तुम्ही बताने वाले थे कि तुम मेरा क्या सवार सकोगे बताता है पंड गरंटी मांगता है कि पहले की तरह वादा किलाफी नहीं करेगा नहीं करूंगा तेरे को दूसरा चानस इसलिए है क्यूंकि पिरेस वाला है मैं उसूल बना के रखा कि पुलिस और पिरेस से पंगा नहीं लेना मांगता कभी कोई पुलिस वाला नहीं टपकाया कभी कोई पिरेस वाला भी नहीं टपकाया बोले तो तेरे से शुरुक करे क्या नहीं तुम्हें पक्की समझों की तु वादा किलाफी नहीं करेगा हाँ चिलाकी भी नहीं करेगा चालाकी कोई शानपंती नहीं करेगा कैसे शानपंती खुद खामोश बैठ जाए और चापे के किसी अपने जैसे भीडू को किसी काम पर लगा दे मैं ऐसा नहीं करूँगा ऐसा मैं कर भी नहीं सकता ये एडिटर का काम होता है तू एडिटर को बोले का क्या नहीं जो बोल चका उसका क्या होगा अभी तक नहीं हुआ तो अब क्या होगा अब कोई छोटी मोटी बात चब भी गई तो वो कोई ज्यादा हलचल नहीं मचा पाएगी हम् तू हाथ खड़े कर क्या एडिटर को बोल आगे केस में कुछ नहीं रखा अच्छा वो हाँ वो छीक है तेरा चार दिन का रिमांट है उसके बाद जब तेरे को कोरट में पेश किया जाएगा तो सरकारी वकील और रिमांट की मांग नहीं करेंगा इसलिए बेल में कोई पर रॉबलम नहीं होईगा लेकिन चार दिन अभी आगे सुन पूरी बात सुन बोलो तेरा वकील हाई कोरट में आज अर्सी लगा लेगा तो उस पर सुनवाई कल होगी हाई कोरट में बेल मनसूर हो गई तो तु कल छूट जाएगा वरना उसके और दो दिन बाद लोर कोरट से ही चूट जाएगा ये मैं तेरे को पक्की करता है बेल हो जाने से केस तो नहीं खत्म हो जाता केस भी खत्म हो जाएगा कैसे? डिबा अपने शिकायत वापिस ले लेगा बोल देगा कि वो जो कैम्प्रो कर के माईस होता है वो कोरट से बाहर हो किया कॉम्प्रोमाईस आपसी समझोता? हाँ वही वही अब ऐसे ही क्लास में नवलानी की भी जाके ले या उसे तू ही समझा लेगा? मैं समझा लूँगा फिर क्या वांदा है? फिर समझ सब ठीक हो गया अभी कहा हो गया? वो तो इधर से निकलूँगा तो जानूँगा उसके लिए कोरट का ओर्डर जरूरी पर तो समझ तो थाने का महमान जो खिद्मत बोलेंगा होईंगा अभी जाता है जालानी ने सहमती में सेर हिलाया वो दर्वाजे की तरफ बढ़ा ठिटका, घूमा और फिर बोला एक बात और वो भी बोलो जालानी बोला बद्रूल हसन जो किया इस वास्ते किया क्योंकि मैं बोला वो तो अब जाहिर है बाहर निकल कर उसके गले ना परचाना अब उसके गले पढ़ने से मेरे हाथ क्या आएका आगे आएका ना डिबे के भी मौजूद हालात में तुम्हारी किसी भी तोते किसी भी चम्चे के पीछे पढ़ना वादा खिलाफी होगी अभी समझा वो चला गिया जीद सिंग घाट को पर पहुँचा हिला घर में मौजूद थी ऐसे चला आया वो बोला उमीद नहीं थी मुलाकात होगी आज लाइफ प्रोग्रेम नहीं था खाली रिकॉर्डिंग थी वो बोली अभी लौट की आई मैडम कैसी है कैसी होगी सबसे ज्यादा विपत्ती तो उसी पर तूटी बहुत जित करके कल रतनागिरी भेजा तो आज में स्चूडियो जा पाई यहाँ तो उस विचारी अपाहिश के लिए प्राब्लम ही प्राब्लम है रतनागिरी में फैमली के साथ रहेगी तो कुछ तो चैन पाईगी यहाँ तो जैसा हाल था मेरे को यही अंदेशा लगा रहता था कि कहीं सुसाइट ना कर ले ओ कैसे आया ऐसे ही मिलने चला आया नया कुछ नहीं मालुम हुआ क्या हुआ तो सही कुछ मालुम मसलन क्या पहले तो यही गैरंटी हुई कि नेता लोग जी जान से अपने चोकरे को बचाने में लगे हैं ऐसी ऐसी चाले चल रहे हैं जैसी कोई ताकत वाले लोग ही चल सकते हैं उपर से उनकी हर कर्तूत में पुलिस उनकी मदद कर रही है अब क्या हुआ? आज का अकबार देखा क्या? नहीं देखा टाइम नहीं लगा सुबह का कोई अकबार देखना डेली करके वो अकबार भी देखना जो दुपहर में छपता है देखूंगी लेकिन है क्या उसमें? जीद सिंग ने उसे जालानी की गिरुफतारी और शेकर नवलानी की धुनाई की बाबत बताया ओ माइ गॉड़ हीला आतंकित भाव से बोली ओ माइ गुड़ गॉड़ जालानी केकी के कतल की साजिश का परदा फाश करने में लगा था और शेकर नवलानी जो की प्राइविट डिटेक्टिव है उस गोवानी लड़की की तलाशी की जी तोड़ कोशिश कर रहा था जो शनिवार रात को केकी के साथ थी और जो तभी से गायब थी दोनों को ऐसा फिट किया गया कि कुछ करने के काबिल नहीं छोड़ा जालानी हवालात में बंद है और नवलानी एक नरसिंग होम में अभी भी बेहोश पड़ा है यानि की किस्सा खतम खतम तो नहीं अभी क्या उमीद है नवलानी ने अपनी कोशिशों से गोवानी लड़की की बाबत कुछ जानकारी निकाली है उसने पंजी की उस क्लब का पता निकाला है जिसमें उधर वो काम करती थी उसके पैर्णे में रहती मा का पता निकाला है और उसके एजेंट का पता निकाला है उधर जाने से लड़की की बाबत कुछ मालूम पर सकता है कि वो कहां गायब हो गई और अब कहां पाई जा सकती है एक बार वो लड़की बरामत हो जाए और वो अपना बयान देने को तयार हो जाए तो बहुत तहल का मचेगा तो नेता लोगों की भी नहीं चलेगी ये बात क्या उन्हें नहीं मालम होगी? होगी, क्यों नहीं होगी? तो फिर वो बरामत होने देंगे तब ना? हाँ, वो तो है हम लगता है अभी मेरे को भी कुछ करना पड़ेगा जीत सिंग ने हैरानी से उसकी तरफ देखा तुम क्या करोगी अभी तो मेरे को खुद नहीं मालूम लेकिन केकी की खातिर अब एक ऐसा काम करूँगी जिससे मैंने हमेशा परहिस किया है क्या करोगी एक फर्यादी है जो सालों से फर्याद कर रहा है उसकी फर्याद कबूल करूँगी केकी की खातिर मैं समझा नहीं दुश्मन के घर में सेंद लगाऊंगी हिला मैं अभी भी नहीं समझा आइंदा दिनों में हो सकता है कि यहां पक्का ही ताला पड़ जाए इसलिए जब आने का हो तो पहले फोन लगाना तुम पहेलियां बुझा रही हो है तो ऐसा ही कुछ जीते आज मैं एक बेहत खूफिया रास तेरे सामने खोलने जा रही हूँ वादा कर कि तुम उस बाबत फिलहाल किसी से कुछ नहीं कहेगा नहीं कहूंगा वादा करता है हाँ क्यूं कहूंगा वादा कर दिया तो कर दिया तो सुन मदुकर राव साब ले मेंबर पारलियामेंट मेरा बाप है जीता जैसे आसमान से गिरा मैं उसकी नाजाइस अलाद हूँ कह क्या मैं सच कह रही हूँ हिला तो केकी की बेहन नहीं? हूँ, मेरा कोई सच में सगा भाई होता, तो मेरे को उससे उतना लगाफ नहीं होता, जितना की केकी से था, लेकिन मैं उसकी मा जाई बेहन नहीं हूँ, मैं मदुकर राव साब ले, और अपनी मा मारिया कोस्चैलो की नाजाईस उलाद हूँ, तेरी मा गोवानी है? थी, कब की मर गई? पार्सी नहीं? नहीं, मदुकर राव साबले मुझे हिला साबले बनाना चाहता है, लेकिन मैं हिला मिस्त्री हूँ और रहूंगी, केकी मेरा भाई था और रहेगा, मैं उसकी याद को कलंकित नहीं कर सकती, लेकिन एक मिशन की खातिर आइंदा दिनों में एक बड़ा कदम उठाऊंगी, बले ही वो मेरे को नागवार गुजरे. किस्ता क्या है हिला? अभी बोल तो दिया, बोल तो दिया कि मैं मधुकर राव साबले की और मारिया कोस्चैलो की नाजाएज आउलाद हूँ. क्या किस्ता है? उलूँ की तरह पलके जबकाते, जीत सिंग्ने फिर अपना सवाल दोहराया. ये एक घिनावनी कहानी है, जो कि मुझे जुबान पर नहीं लानी चाहिए, लेकिन इस से मेरी मा के करेक्टर पर लांशन आता है, लेकिन तो भी मेरे भाई जैसा है, और केकी की खातिर इतना कुछ कर रहा है, इसलिए तेरे को बोलती हूँ. सुन, नेता जी ने नौजवानी में शादी के वक्त शादी की थी, लेकिन शादी के छे साल बाद भी उलाद का मुझे देखना नसीब नहीं हुआ था, एक बार बीवी प्रेगनेंट हुई थी तो केस विगड़ गया था, और आठवे महीने में जच्चा बच्चा दोनों मर गए थे, और तब चालिस से उपर की उम्र में पहुँचा नेता जी, बे उलाद विधुर बन गया था, तब चाहता तो शादी कर सकता था, मेरी मा से ही कर सकता था, लेकिन बीवी की जगा माशूक उसे सहूलियत का सिलसिला जान पड़ता था, मेरी मा को उसने हमेशा इसी जांसे में रखा, कि वो देर सवेर उससे शादी कर लेगा, मेरी मा तब खाली उनने साल की थी, और वो उम्र ना समझी की होती है, और खामखा जजबाती होने की होती है, इसी वजह से वो प्रेगनेंट हो गई, उसने नेता जी को बताया और शादी के लिए इसरार किया, नेता जी ने शादी की हामी तो भरी नहीं, उल्टे प्रेगनेंसी के लिए भी उसे ही जिम्मेदार ठहराया, कि क्यों उसने प्रेगनेंट होने की लापरवाही की थी उसने शादी की ज्यादा जित की तो नेता जी दूद में से मक्खी की तरह उसे अपने जिंदगी से तो निकाल बाहर किया ही साथ ही ये भी लांचन जड़ दिया कि पता नहीं मेरी मा के पेट में पलता बच्चा उसका था भी या नहीं वो एक शन को ठिट की और फिर बोली मर्द ने औरत के साथ दगा करना हो तो ऐसे हालात में उसके पास औरत के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए यही हत्यार होता है फिर मैं पैदा हुई यह तब की बात है जब मेरी माँ 24 साल की थी और नेता जी पचास के पेटे में पहुँच रहा था मेरी माँ ने उसे मेरे जनम की खबर भिचवाई तो उसने आकर मेरी सूरत पर निगार डालने की भी जहमत नहीं की तब नेता जी का चुके शक्स के पास ऐसे कामों के लिए टाइम किधर था मेरी माँ चाहती तो उस पर मेरा बाप होने का इल्जाम लगा कर उसके पॉलिटिकल करियर को तबाग कर सकती थी लेकिन उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि जिसे दल से चाहा हो उसका बुरा नहीं चाहा जाता क्या इस बाद का नेता जी पर कोई असर नहीं हुआ थोड़ा सा हुआ मेरी माशोक की आलाद की परवरिश के लिए एक महाना रकम मेरी माँ को भिजवाने लगा दोबारा शादी नहीं की क्या पहले की नहीं फिर हुई नहीं पचास के पेटे में पहुँचा आदमी हम उम्र से शादी करने का तो खयाल भी नहीं करता वर्जिन चोकरी मांगता है जो नहीं मिली फिर फिर ऐसी उम्र में पहुँच गया कि आलाद की कमी खलने लगी किसी वारिस का ना होना सताने लगा आगे खड़ा बुड़ापा डराने लगा तब तक मेरे को केकी के मां के हवाले करके मेरी मां मर चुकी थी इसलिए पहले तो मेरी तलाश ही नहीं कर पाया मेरी मां जिन्दा होती तो तलाश जल्दी काम्याब होती उसके मरते ही उस रकम की हासरी लगनी भी बंद हो गई थी जो कि वो एहसान करने के लिए या अपना गुना बक्षवाने के लिए बिजवाया करता था आखिरकार जब मैं बार्वी क्लास में पढ़ती थी तो किसी तरह से उसकी तलाश काम्याब हुई और पहुँच गिया मेरे पर अपना क्लेम लगाने जवाब में मैंने उसको ऐसा जलील किया कि दुबारा मेरे पास फटकने की मजाल नहीं हुई मैं साफ बोली कि जो शक्स पेड़ का दावेदार ना बना वो फ़ल का दावेदार बनने क्यूं पहुँँ पहुँच किया जो कि उस पेड़ को लगा था बोला जिस शक्स ने मा के साथ इंसाफ नहीं किया उसकी क्या गैरंटी थी कि वो बेटी के साथ इंसाफ करेगा तो क्या वो चला गया चला तो गया लेकिन मेरा खयाल मेरी चाथ दिल से नहीं निकाल सका क्यूंकि मेरी शकल पर पहली निगाप पढ़ते ही मैं उसके माथे पर लिखा पढ़ सकती थी कि उसका अपना खून उसे अपनी आँखों के आगे दिखाई दे रहा था कभी नेता जी से मिला है क्या मेरे ऐसे भाग कहा मेरे को तो इतने बड़े आदमी के कोई पास भी ना फटक ने दे जीत सिंग बोला कभी मिले तो देखना मेरी कितनी शकल नेता जी से मिलती है इसी वज़ा से के किसे नहीं मिलती हाँ फिर क्या हुआ क्या होना था नेता जी दुबारा तो मेरे करीब नहीं फटका लेकिन उसके पैगाम हमेशा मेरे पास आते रहे कि मैं जब चाहे उसके पास आ सकती थी और उसकी मसान जैसी विरान जिंदगी में रौनक ला सकती थी तो सोच जीते मेरा नेता जी की पेशकश कबूल करना मेरी कितनी बड़ी दगाबासी और एहसान फरामोशी होती मिसिस मिस्तुरी नाम की उस ओरत के साथ जिसने हर किसी को हमेशा बूला कि उसके दो बच्चे थी एक लड़का, एक लड़की थी एक केकी था, एक हिला थी खुद केकी ने कभी मेरे को एहसास नहीं होने दिया कि मैं उसकी सगी बहन नहीं थी उसकी मौत पर मेरी आंख उतना नहीं रोती जितना दिल रोता है अपना चला गया, पराया रह गया वो भी छोड़ के चल दे तो ये अंधेर नहीं तो क्या है लेकिन तुम्हारा ऐसा इरादा है क्या? खाली मतलब हल करने के लिए मैं नेता जी के घर में रहूंगी तो मेरे को बहुत कुछ सुनने को बहुत कुछ देखने को मिलेगा और मेरे देखे सुने में से जरूर ऐसा भी कुछ निकलेगा जो केकी की मौत के लिए जिम्मेदार उस चोकरे बोनी जादफ को जेल की सलाखों के पीछे पहुँचाएगा जहां कि उसका असल मुकाम है जो केकी के खिलाफ साजिश करने वालों का परदाफाश करेगा ऐसा एक शक्स तुम्हारा बाप है मेरे को ऐसे बाप की कोई परवा नहीं उसे मालूम नहीं होगा क्या कि तुम केकी की बेहन हो नहीं मालूम अभीकल स्चूडियो में घर आजा बेटी की मुनहार करता फोन आया वो जब पहली बार तुम्हें लेने आया था तो उसे तब पता नहीं लगा था कि जिस परिवार ने तुम्हें अपनाया था वो केकी का था नहीं पता लगा था तब हम रतनागिरी में थे और खाली केकी मुंबई में चिंच पोकली में अकेला रहता था हम मुंबई पका रहने के लिए तभी आई थे जब मेरी पढ़ाई पूरी हो गई थी और मैं फेमस टीवी परसनालिटी बन गई थी ओ, फिर भी उसे मालूम होगा तो मुझे यकीन है कि वो आलाद के लिए तरसा हुआ शक्स इस वज़ा से मेरे से मूँ नहीं फेरने वाला कि मैं केकी की बेहन थी, अब मेरे मगश में पढ़ा कि परसो क्यों पूछती थी कि किसी ने अपनी सगी आलाद और सगे भांजे में से एक को चुनना हो तो वो कैसे चुनेगा पढ़ा ना तबी से सोचे बैठी थी कि नेता जी की मनुहार कबूल करेगी और जाकर उसकी बेटी बनके रहेगी एक मिशन की खातिर तबी पक्के करके बोलती थी कि तेरे भाई का इंसाफ होके रहेगा हाँ, उदर से कुछ हाथ नहीं आया तो तो वापिस किसी को उमीद बंधा कर उसे ना उमीद करना तो ठीक नहीं डेलिबरेट कोल्ड बलड़िट मर्डर करना ठीक है क्या ऐसा कर चुकने के बाद उसकी परदादारी करना ठीक है क्या एक मुझरिम को सज़ा से बचा कर उसका होसला बढ़ाना ताकि वो और बड़ा जुर्म कर सके ठीक है क्या जो मुझरिम को मुझरिम साबित करने की कोशिश करे उसे गिरफ़तार करा देना उसे जूटे मुकदमे में फसवा देना उसके हाथ पाउं तुड़वा देना ठीक है क्या जालिम की मदद करने वाला भी जुलमी ही होता है जीते हाँ ठीक कहा अब मैंने तेरे को जो इतना कुछ बोला है उसे सीक्रेट रखना खास तोर से ये किसी को नहीं पता लगना चाहिए कि सालों साल नेता जी की विन्ती ना मन्जूर करते रहकर क्यूं मैंने एका एक उसकी बेटी बन कर उसके साथ रहना कबूल कर लिया और कॉंटेक्ट बनाई रखना मोबाइल नंबर पहले ही दिया मैं तेरे को हाँ नोट करके रखना काम आएगा चीक है एक आखरी सवाल क्या उधा तेरे को कोई खत्रा तो नहीं होगा कैसा खत्रा नेता लोग चम्चों से घिरे रहते हैं एक बड़ा बटाटा करके ही भीडू है जो ऐसा खतरनाक है कि क्या बोलूं नेता जी के लिए सब वही सेट करता है चाहे किसी के हाथ पाउं तोड़ने का हो चाहे किसी को खलास करने का हो मेरे पास भी पहुँचा बहुत डेंजर आत्मी प्रान कमपा गया मैं उसे बकरी बन के मिम्या कर ना दिखाया होता तो वहीं लाश गिरा देता क्या कहना मांगता है ऐसे किसी भेडू को उधर पता लग गया कि तेरे एका एक नेता जी को अपना पिता कबूल कर लेने के पीछे तेरा असल मतलब को छोर तो तेरा क्या होगा हिला कुछ नहीं होगा जीते नेता जी मेरा फादर, मेरा डैडी मेरा बाबुल होने देगा क्या मेरे को कुछ शायद नहीं होने देगा पर ऐसा नहों कि जो होना हो वो हो चुका हो तो उसे उसकी खबर लगे कहने का मतलब ये है कि उधर खबरदार रहने का है ये सोच के रहने का है कि उधर सब दुश्मन तेरा उधर जाना राजी इससे एक चकर व्यू में फसने जैसा होगा इसलिए मेरे को तेरी फिक्र तो फिक्र मत कर जीते मैं सब संभाल लूँगी ठीक है फिर गुरुवार 22 जन्वरी सुबह 11 बजे जालानी का केस हाई कोट में लगा हाई कोट का जज इस बात से प्रभावित दिखाई दिया कि मुल्जिम एक नैशनल डेली का प्रतिष्टित रिपोर्टर था जबकि लो़र कोट का मैजिस्ट्रेट इस बात को जरा भी खातिर में नहीं लगा था उसने दोनों पक्षों के वकीलों को सुना और फिर अपनी को हवालात में बंद किये जाने के लिए फिर हवालाई पुलिस कर दिया गया उस रोज के इंडियन एक्सप्रेस में अजीदत की बाई लाइन के साथ और जहलानी की खोजबीन के आधार पर एक लंबा लेक छपा जिसमें स्पष्टतिया किसी पर कोई इलजाम नहीं लगाया गया लेकिन इस बात की तरफ साफ इशारा किया गया कि केकी मिस्त्रे की मौत में सरसर कोई भेट था उसके कत्र का केस होने की पूरी-पूरी संभावना थी और उसकी लिपा-पोती में रुत्बे और रसूक वाले लोग लिप थे लेक में उस रहस्य मई गुवानी लड़की का भी जिक्र था जिसके केस में कहीं न कहीं फिट होने का कई जगा से इशारा मिलता था लेकिन जिसके वजूद की हामी कोई नहीं भरता था लेक के अंत में एक चैलेंज की तरह लिखा गया कि यदि ऐसी लड़की का अस्दित्व था तो एक्सप्रेस के खोजी टीम उसके तलाश में जमीन आसमान एक कर देगी उस गोशना ने दिली भाले कर इतना आंदोलित किया कि उसने लारा रिबेलो को अगले हफते मुंबई से निकालने की जगा उसी रात वहां से बाहर कर देने का खत्रा उठाने का फैसला कर लिया उसके इलावा अकबार की हाल दुआई ने उस पर कोई असर नहीं डाला क्योंकि वो जानता था कि अकबार की इशारों की जुबान को पबलिक में कोई नहीं समझता था और जालानी के सेट हो जाने के बाद अपनी किसी बात को सिद करना एक्सप्रेस के बस का नहीं था जालानी के और नवलानी के भी कस्वल पूरी तरह से निकल चुके थे इस बात का उसे पूरा यकीन था उस तरफ से आश्वस्त हो कर अब उसने जालानी के गुमनाम टेलीफोन कॉलर की तरफ तवज्जो देने का फैसला किया था जिसके संदर्प में उसका ध्यान इसलिए बार बार जीट सिंग की तरफ जाता था कि वो भी नाक पाड़ा के उसी होटल में ठेहरा हुआ था जिससे कॉल आई जालानी बताता था जीट सिंग का देहशर की पार्टी में एका एक हिसक आना उसे तब भी खटक रहा था और वो उससे एक और मुलाकात का मन बनाए बैठा था लेकिन ये बात अभी उसके दिमाग में पूरी तरह से घर नहीं कर सकी थी कि जीट सिंगी एक्सप्रेस का गुमनाम कॉलर हो सकता था एक मामुली ताला थोड़ उसकी अकल कहती थी इतना बड़ा पंगा नहीं ले सकता था टैक्सी दादर में रोड पर पहुँची यहां रोकना सामने मल्टी स्चोरी फ्लैटों के बीच खड़ी चार मंजिला एंटी की मारत दिखाई दी तो हिला बोली ड्राइवर ने टैक्सी रोकी हिला ने भाड़ा चुकाया टैक्सी में से निकली और कंदे से लटकता अपना बैट जुलाती इमारत के आईरन गेट पर पहुँची वहां बैठे दर्बान ने उसका ऐसा रोक खाया कि उसके मुग खोलने से पहले ही उसने आईरन गेट खोल दिया वो भीतर दाखिल हुई और चंद कदम आगे की दो सीड़ियां चड़के इमारत के बंद में डोर पर पहुँची उसने कॉल बैल बचाई और प्रतिक्षा करने लगी हाउस के पर कोटर ने दर्वासा खोला उसने सामने खड़ी खूब सूरत नौजवान लड़की पर निगार डाली तो उसके चेहरे पर उल्चन के भाव आई कौन थी वो लड़की पहले तो कभी नहीं देखी थी हाँ वो बोला साहब घर पर है क्या हिला ने अधिकार पूर्ण स्वर में पूछा कौन साहब यहाँ कोई 150 साहब रहते हैं क्या MP साहब और कौन साहब क्या काम है मेरे को उन से नहीं उनको मेरे से काम है ऐसा क्या हाँ जाके बोलो हिला आई है अभी उसे दर्वाजे पर खड़ा छोड़ कर कोटक भीतर हॉल में एक उन्चे स्टैंड पर रखे फोन पर पहुँचा उसने कहीं फोन किया दबिस्वर में माउथ पीस में कुछ बोला और फिर फोन रखकर वापिस लोटा आओ वो बोला हिला भीतर धाकिल हुई वो सामने लिफ्ट है कोटक बोला टॉप फ्लोर पर जाने का है ठीक है लिफ्ट द्वारा वो टॉप फ्लोर पर पहुँची लिफ्ट का दर्वाजा खुलने का इंतिजार में पहले ही उसने सामने मौजूद था दर्वाजा खुला तो उसने हिला का सादर अभी बादन किया और संकेत से अपने साथ आने को बोला हिला उसके साथ थो ली लहोटी उसे स्टडी के बंद दर्वाजे पर लाया उसने दर्वाजा आधा खोला और स्वयम एक तरफ फट गया हिला बेतर दाखिल हुई लहोटी ने उसके पीछे दर्वाजा बंद कर दिया हिला ने सामने निगा दोड़ाई एक विशाल ओफिस टेबल के पीछे राज सिहासन जैसी एग्जेक्यूटिव चेयर पर नेता जी विराज मान था उसे हिला के आगमन की खबर की जा चुकी थी फिर भी उसके चेहरे पर ऐसे भाव आए जैसे देख कर ही यकीन आया हो की खबर सही थी हिला उसने उठकर उसका स्वागत किया इधर इधर पास आ मेरे हिला ने आदेश का पालन किया नेता जी बहुत प्रेम भाव से उससे बगल गेर होकर मिला फिर उसने अपने करीब एक कुर्सी खेंच कर उसे बिठाया सुना तो यकीन नहीं आया कि हिला आई थी वो बोला उसने आँखे भर कर उसे देखा कितनी बड़ी हो गई है बड़ी और सयानी हिला बड़े संकोश पूर्ण भाव से मुस्कुराई कैसे आई नेता जी बोला सोचिये मैं क्या सोचूँ मेरा सोचा ठीक ना निकला तो मुझे दुख होगा तो ही बता आपने अभी बोला ना कि मैं बड़ी हो गई हूँ सयानी हो गई हूँ हाँ उम्र के साथ साथ बहुत तबदीलिया आती है खास तोर से खयालात में वो तो है तो समझ लीजिए पिशली बार आखरी बार आप से मिलने के बाद से मेरे खयालात में भी बहुत तबदीलिया आई है ऐसा क्या हाँ कभी आपने मुझे अपनी बेटी बनाने की ओफर की थी अगर वो ओफर अभी भी स्टेंड करती तो अरे बेटी कैसी बाते करती है तो तो है ही मेरी बेटी मुझे नहीं मालूम आपको नहीं मालूम जिसे मालूम था वो मर गई मुझे मालूम है जमाने को यकीन दिलाना मुश्किल होगा मुझे जमाने की परवा नहीं लेकिन मुझे है तो फिर आपको मुझे अडॉप्ट करना होगा अडॉप्ट करना होगा हाँ अपनी ही बेटी को गोद लेना होगा हाँ मुझे मन्जूर है इससे तुझे खुशी होती है तो मुझे खुशी होती है तो फिर मुझे मन्जूर है हलो डेडी हलो माई धियर हेलो माई हनी चाइल्ट शुकरवार 23 जनवरी अगले रोज सुबह जालानी की जमानत हो गई वकिल सतारावाला उस रोज बहस के लिए भरपूर तयारी करके आया था और उस प्रकार के जमानत के कई पुराने मुकदमों के हवाले नोट करके लाया था लेकिन उस रोज उसकी तयारी किसी काम नहीं आई जज ने उस वावत पहले ही हुक्म सुना दिया ये सुनश्चित कर लिया गया है कि पुलिस को जमानत से कोई अतरास नहीं है जज बोला और मुल्जिम एक प्रतिष्टित अकवार का प्रतिष्टित प्रतिनिधी है इसलिए पुलिस की राजी को मद्दे नजर रखते हुए ये अदालत उसे नीजी मुछलके पर रहा किये जाने का हुक्म देती है पुलिस के रवये में आई वो अप्रत्याशित तब्दिली सतारा वाला को हैरान करने वाली थी उसकी कोई वज़ा कोई जानता था तो खुद जालानी जानता था बाली करणे अपने करार पर ख़रा उतर कर दिखाया था कैसा आजात मुल्क था वो जिसका निजाम मवालियों के हाथ में था ग्यारा बजे जीत सिंग तारदेव थाने पहुँचा और इंस्पेक्टर गोविलकर के हुचूर में पेश हुआ मैं तेरा ही इंतिजार कर रहा था गोविलकर बोला बैट शुक्रिया बाप जीत सिंग उसके सामने एक कुरसी पर बैट कया उसने दराज से गन निकाली मैंने इसे पूरी तरह से चेक कर लिया है जो तेल वेल देना था वो देकर इसे चोकस कर दिया है चोकस करने में दो गोलिया चलानी पड़ी अब इसमें आठ की जगत छे गोलिया है और छे भी कोई कम नहीं ठीक से जिम्मेदारी से चोकसी से काम करेगा तो एक ही गोली चलानी पड़ेगी पंड तेरे को दो चलाने का है ताकि पूरी गैरंटी हो कि भिडू मर गया गन पर फिंगर प्रिंट्स नहीं छोड़ने का है और उसे उधर इच फैंक देने का है सब याद मेरे को साहब वो भी याद जो कॉमरेट साहब बोला हाँ फिर भी बोलता हूँ ताकि कोई बात भूल गई हो तो याद आ जाए उसको वाच करके देखा गिया है कि कांदी वली के कब्रिस्तान में अपनी मा की कब्र पर वो हमेशा शाम 5 बजे पहुचता है तेरे को शाम 5 बजे से पहले उदर होने का है और कहीं छुब कर वेट करने का है वो 8-10 मिनट कब्र पर ठेहरता है 5 मिनट से कम तो हर्कीस नहीं इसलिए अपना निशाना वगेरा सेट करने के लिए तेरे पास भरपोर टैम होगा छीक है ना छीक है साहब इतने बड़े कब्रिस्तान में तेरे को कैसे मालूम होगा कि वो कहां पहुंचेगा और तूने किधर उसका इंतिजार करना है मैं पूछने ही वाला था तो पूछा क्यों नहीं अभी तो तेरे को यही नहीं मालूम होगा कि कांदी वेली में कब्रिस्तान किधर है वो तो मालूम है उधर एक ही चर्च है जो कि कब्रिस्तान से 10 मिनट के पैदल के फासले पर है चार बजे उधर पहुंच जाना वहां तुझे कोई मिलेगा जो तुझे funeral पार्लर के रास्ते चुप चाप कब्रिस्तान में दाकिल होना भी बताएगा और जोर्च डेविस की मा की कब्र भी बताएगा किधर है मैं उसे पहचानू का कैसे सहब वो तेरे को पहचानेगा पहले से पहचानता है कोई हवलदार है क्या पागल है इधर के किसी भेड़ो को मैं कतल का गवा होना नहीं मांगता कोई गवा होगा जीत सिंग के नेत्र फैले अरे उधर कोई तेरे को ये गन देगा या नहीं देगा गन आप मुझे अभी नहीं दे रहे क्या नहीं अभी शाम होने में बहुत टैम बाकी है तो गन के साथ कहीं पकड़ा गया या हाथ में हत्यार आते ही कोई और वार्दात करने का होसला कर बैठा तो सब चोपट हो जाएगा पन बाप गवां कोई वांदा नहीं वो भेड़ो खलास वो कामरेट को मालूम तो किया मेरे को तो मालूम है ही पन बाप चश्म दिद गवां बोला ना कोई वांदा नहीं है ना बाप अरे और कोई तरीका नहीं गन तेरे को अभी नहीं दी जा सकती तो साहब उसको बोला कि चार बजे अपना काम करके वो उधर से नक्की करे वो ना उधर ठेहरे ना मेरी निगा भी नहीं करे उसके पीट फेरते ही तुने काम को नक्की किया तो साहब उसके वहां होते भी मैं काम को नक्की किया तो शाना है छीक है वो तेरे को रास्ता दिखाएगा कब्र दिखाएगा गन सौंबेगा और लौट आएगा अब राजी है ना? हाँ और कुछ पूछना मांगता है मैं उस भीडु को पहचानता तो होएंगा नहीं अगर उस वज़ा से कोई लोचा नहीं होगा वो सूरज डूपने का वक्त होता है तब कब्रिस्तान में कोई नहीं जाता कोई नया मुर्दा दिन में दफनाया जाता है फिर भी फिर भी ऐसा कुछ होगा तो कब्रिस्तान के खाली हिस्से में होगा ना कि वहाँ होगा जहां कब्रे पहले ही बनी हुई है साहब कामरिट साहब बोले मा तीन महीना पहले मरी इस लिहाजा से ताजा कबर तो किसी खाली हिस्से में ही होगी नहीं होगी जॉर्ज डेवस घटिया आदमी निकला पर उसके पूरवज खांदानी थे उधर उसका फैमली वाल्ट है और फैमली वाल्ट है जो कि कहते हैं डेट सो साल से चला आ रहा है उसकी मा की कबर वहाँ है इसलिए उधर किसी के आने जाने का कोई मतलब नहीं मेरे को खाली यहिछ शिनात की जो उस खास कबर पर पहुंचे उसी को टपकानी का है क्या हाँ इतने शिनात काफी है सहब प्रॉबलम होईंगा कोई प्रॉबलम नहीं होगी सब पहले ही सोचा विचारा जा चुका है फिर भी कोई प्रॉबलम होगी तो तब ही होगी जब तू अपना काम ठीक से नहीं करेगा ऐसा नहीं होगा सहब तो फिर बहस मत कर यह सोच के काम को ठीक करके दिखा कि यूँ तो नहीं अपनी आजादी खरी दी वादा नहीं सहब मैं अपना काम एंट ठीक करेंगा अब निकल ले ही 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 क्या है दान क्यों निकालता है सहब कुछ भूल रहे हो क्या गन के साथ आज आज आप मेरे को कुछ और भी देने का था अबे क्या सहब वो दो सर्टिफिकेट ओ हाँ सच में ही भूल गया था सर्टिफिकेट तयार है तेरे उसने मेज का एक दरास खोल कर उसमें से एक लंबा लिफाफा बरामत किया और उसे जीत सिंग के सामने डालता बोला चोकस कर जीत सिंग ने लिफाफा उठा लिया उसने देखा उसका मुँख खुला था उसने भीतर मौजूद दो तैस शुदा फुल स्केप कागस बाहर खींचे और उन्हें कोल कर बड़ी बारी किसे बारी बारी उनका मौईना किया दोनों कागसों पर उसकी हासरी की तस्दीक एन वैसी ही थी जैसी कि वो चाहता था दोनों सर्टिफिकेट की तहरीर जामुनी रंगत वाली काली सिहाई ही से हस्त लिखित थे और नीचे गोविलकर के हस्ताक्षर पद और थाने के पते की मोहर लगी हुई थी उसने दोनों कागस तै किये और वापिस उन्हें लिफाफे में रख लिया राजी गोविलकर बोला हा सहब शुक्रिया सहब अब फोट यहां से सलाम सहब जीत सिंग शिवाजी पार्क पहुँचा वहाँ बड़ी सहूलियत से उसने विलास राओ मेमोरियोर नर्सिंग होम तलाश कर लिया वहाँ पहुँचने से पहले उसने तार देव से नवलानी के घर का फोन लगाया था तो कोई जवाब नहीं मिला था हिच किचाते हुए उसने मोबाइल बजाया था तो बीवी बोली थी जिसने बताया था की पिछली रात को नवलानी को आई सी उसे निकाल कर कमरे में पहुचा दिया गया था और कमरे का नंबर 307 था जिजगते हुए उसने कमरे में कदम रखा तो दर्वाजे पर ही थमक कर खड़ा हो गया नवलानी के पास एक स्चोल पर एक्सप्रेस वाला जालानी बैठा नवलानी से बात कर रहा था नवलानी तकियों के सहारे अद लेटा सा पड़ा था उसके जेद सिंग पर निगाप पड़ी तो वो प्षेंट स्वर में बोला आओ भाई जेद सिंग जिजगता सा आगे बढ़ा बैठो ऐसे श्ठीक है सहब जेद सिंग बोला अरे बैठो बैठता है सहब खबर लग गई सहब छापे से भी लगी घर पर फोन लगाने से भी लगी ओ अभी पता चला कि आप अब रूम में है तो इधर आया हम ये मेरा दोज जलानी है एक्सप्रेस का रिपोर्टर मेरे को मालूम सहब कैसे मालूम जलानी बोला चापे में फोटो चपाना आपकी खबर के साथ और बिग बॉस में भी देखा इतवार को आप बार मैन को बोला आप एक्सप्रेस का रिपोर्टर जलानी मैं सुना क्योंकि तुम उधर बार पर मौजूद थे काला सूट पहने लाल टाई लगाए हाँ सहब जीत सिंग ऑल्सो नोन एस बद्रीनात सहब घबराने की कोई बात नहीं जीत सिंग नवलानी आश्वासन भरिस्वर में बोला समझो हम तीनों एक है ऐसा क्या हाँ जलानी से अब छुपा नहीं है कुछ कि उसे गुमनाम कॉल लगाने वाले तुम थे ओ सहा कुछ मालुम हुआ आप पर कौन हमला किया अब ना मालुम हुए भी सब मालुम है भाई जलानी की गिरफतारी और मेरी ये हालत एक ही शड्यंत्र का हिस्सा है कोई नहीं चाहता कि केकी मिस्त्री के कतल के केस को कुरेदा जाए या उस गोवानी लड़की की तलाश की कोशिश की जाए जो शनिवार रात को केकी के साथ और ऐसा कौन नहीं चाहता ये हम तीनों जानते हैं जीत सिंग ने सहमती में सेर हिलाया दीदा दिलेरी देखो उन लोगों की जिनोंने मेरी ये गत बनाई एक बकाईदा घंटी बचा कर मुझे फ्लैट से बुलाने आया और दूसरा सोसाइटी की एक एस्चीम कार को जो की पार्किंग में बिलकुल पीछे बाउंडरी वॉल के साथ नी मंधेरे में खड़ी थी खोल कर भीतर बैठा हुआ था मुझे बाद में बीवी से मालुम हुआ था कि वो कार उनकी नहीं किसी रेजिडेंट की थी मेरे को खामोशी से अदमरी हालत में पहुंचा कर कार के पास गिरा कर वो टहलते हुए वहां से निकले और बाहर सडक पर खड़ी अपनी किसी गाड़ी में सवार होकर चलते बने बीवी कहती है कि वो मुझे ढूडने ना निकली पड़ी होती तो कोई बड़ी बात नहीं कि किसी डॉक्टरी इमराथ इमदात के बिना मैं वहां पार्किंग में पड़ा-पड़ा ही मर गया होता थोबा जीत सिंग अच्छा हुआ तुम आ गए और ऐसे वक्त पर आए जबकि जलानी भी यहां मौजूद है क्योंकि हम दोनों ने एक ही बात तुम्हें कहनी है क्या सहक मौजूदा हालात कुछ हैसे बन गए है कि वो हम दोनों की कलपना से परे थे जो काम हम दोनों कर रहे थे अगर उसे अब भी जारी रखेंगे तो यकीनन जान से जाएंगे नहीं सहक ऐसा नहीं होना मांगता ऐसा ही होगा जलानी को क्लियर वार्निंग है कि ये केकी के केस से हाथ खींच ले वरना पर लोग जाने के लिए तयार रहे मेरे को जुबानी कोई नहीं बोला कि मैं गवानी लड़की की तलाश से हाथ खींच लूँ लेकिन मेरे पर हुए नियर फेटल अचैक की और कोई वज़ा भी नहीं है साहब आप उस लड़की को मेरे बोलने पर तलाश कर रहे थे जालानी साहब केकी के मर्डर पर मेरे टिप पर काम कर रहे थे ऐसे तो कोई मेरे को भी टपकाने आता ही होगा जरूरी नहीं क्योंकि जालानी ने उन्हें कहा है कि मैं जो कर रहा था इसके कहने पर कर रहा था और इसने गुमनाम कॉल वाली बात तो बताई है लेकिन ये नहीं बताया है कि इसे ये भी मालुम हो चुका है कि वो कॉल करने वाले तुम थे इस लिहाद से तुम अभी सेफ हो ओ, अब तुम्हारे सामने दो चॉइस हैं क्या साहब? या तु केकी के कतल के बाद बने विस फोटक हालत से किनारा कर लो या जो करना है खुद करो मैं क्या करूं साहब? तुम्हारा सवाल ही बता रहा है कि हालात से किनारा करने का तुम्हारा कोई इरादा नहीं अब नहीं साहब तो तुम ये करो कि लारा रिबेलो नाम की गोवानी लड़की की तलाश में खुद निकलो क्या मैं तलाश कर पाऊंगा साहब? हो सकता है कर लो लड़की की मा एक बड़ा जरिया है उसकी तलाश का हो सकता है वो जरिया तुम्हारे मिशन की काम्याबी का जरिया बन जाए निकल कर कहां जाऊं साहब? गोवा आगे वहां के डिस्ट्रिक पैरनिम जहां की लड़की की मा रहती है मैंने तुम्हें मंगलवार शाम को यॉट कलब में इतना कुछ बताया तो था बताया था साहब जीत सिंग खेद पूर्ट स्वर में बोला पंजो करना था आपने करना था इसलिए याद रखने की कोशिश नहीं की कोई प्रॉब्लम नहीं मैं सब तुम्हें एक कागस पर लिखके दे देता हूँ तुम चाहो तो प्लेन से आज ही पंजी पहुंच सकते हो और आगे पेरनेम का रुख कर सकते हो आज कैसे होईगा साहब आज तो स्पेशल डे है स्पेशल डे है एक कुर्बानी के पकरे की कुर्बानी का साहब शुक्रवार है ना आज साहब ओ तुम्हारे उस फंदे को तो मैं भूल ही गया था कैसा फंदा जालानी उत्सुभाव से बोला बोलूंगा नवलानी बोला और फिर जीत सिंग्स से सम्बोदित हुआ तो फिर आज तो इमتेहान का दिन है साहब फिर हो गया तो मैं नहीं पास भी हो गया तो पता नहीं आगे क्या होगा तो आप मेरे को जो लिखना है लिख के दो जो समझाना है समझाओ आगे जैसे हालात बनेंगे मैं वैसा कदम उठाऊंगा छीक है तुम्हें हम दोनों से कोई गिला तो नहीं नहीं सहब तुम हमारी मच्पूरी समझते हो ना हाँ मैं तो डॉक्टर कहता है कि एक महीने के बाद कहीं जाकर चलने फिरने के काबिल बनूगा लेकिन जालानी मेरे से ज्यादा फसा होने के बावजूद तुम्हारे काम आ सकता है वो कैसे बताओ भाई मुझे मेरी जाती हैसियत में मजबूर किया गया है जालानी बोला कि मैं केकी मिस्त्री के केस पर काम करना बंद कर दूँ लेकिन एक मुँ बंद करने से तमाम मुँ बंद नहीं हो जाते अगर तुम उस गोवानी लड़की का कोई सुराग निकाल पाए तो एक जालानी नहीं एक हजार जालानी तुम्हारे साथ होंगे खौफ ने बीवी बच्चे की सलामती की खौइश ने मेरी जुबान को ताला लगाया है ऐसा ताला एक्सप्रेस पर मुंबई के सारे मवाली मिलकर नहीं लगा सकते सारे हिंदुस्तान के मवाली मिलकर नहीं लगा सकते लड़की का सुराग निकालो फिर जो काम एक जालानी ने करना था वो पूरा मीडिया करेगा और फिर देखेंगे फिर देखेंगे कि जोश कितना बासुए कातिल में है जालानी की आवास भर रा गई जिन्दगी भर मुझे ये गम सताता रहेगा वो बड़ी कठीनाई से बोल पाया कि मैं उस राह से भटक गया जो एक निष्टावान पत्रकार की राह होती है मैंने खौफ खाकर अपने फर्स से मूँ मोड़ा मैंने अपने बीवी बच्चे की सलामती को अपने फर्स पर तरजी दी मैं तुम से नहीं, अपने अकबार से नहीं अपने आप से शर्मिन्दा हूँ उसकी आँखे डब डबा आई डोंट वरी, डोंट वरी, माई डियर फ्रेंड नवलानी सांतवना पूंट स्वन में बोला ये एक फेज है, जो गज़र जाएगा सूरज के सामने बादलों की क्या मजाल होती है लेकिन जब वो घुमरते हैं तो उसके तेश को धूमिल कर देते हैं लेकिन बादल चंड चाते हैं सूरज फिर निकलाता है जस्टिस विल प्रिवेल, टूथ विल इन बड़े लोगों की बड़ी बाते हैं वहां से रुकसत होता जीत सिंग सोच रहा था उसकी समझ में कहां आने वाली थी शाम होने से पहले जीत सिंग ने जो चिट पूट काम किये वो थे फिल्म वालों को कॉस्ट्यूम सप्लाई करने वाले एक डीलर से पादरी का लिबास हासिल किया ये उसकी खुद की सोच का नतीज़ा था कि फ्यूनरल पारलर में या इसाई कब्रिस्तान में वो पादरी के लिबास में देखा जाता तो किसी की उसकी तरफ तवज्यों तक न जाती बह मैं टोपी गाईलों की एक वर्दी हासिल की और उसकी टैक्सी हासिल की साथ में नर्सिंग होम में अभी भी खस्ता हाल पड़े गाईलों को समझाया कि दो घंटे शाम और दो घंटे अगली सुभा पर देशी उसके पास नहीं होने वाला था अगले रोज सुभा साथ बजे की सहारा एरलाइन्स की फ्लाइट का पंची का टिकट हासिल किया फिर वो कमाठी पुरा पहुचा मिश्री अपने घर पर मौजूद थी वो उसे आया देख कर बहुत हैरान हुई उमीद नहीं थी कभी आएगा वो बोली बोला था कभी मिलने आऊंगा जीत सिंग बोला क्यूंकि मैं तेरे को पसंद आई हाँ अभी इसी लिए आया सच बोलूं क्या ना भी बोले तो सच मेरे को मालूम भीतर कौन है कोई नहीं तो मेरे को भीतर आने देना वो दर्वाजे पर से हटी जीत सिंग भीतर दाकिल हुआ तो उसने उसके पीछे दर्वाजा बंद कर दिया बैट वो बोली मेरे को जाने का है तो आया क्यूँ लोट के आने का है पहली करता है मिश्री मैं गरच से आया मालूम तभी तो बोला सच ना भी बोले तो मेरे को मालूम बोल अपनी गरच मैं रात को इधर तेरे पास रहना मानता है उसके चेहरे पर हैरानी के भाव वाई अभी किधर रहता है? होटल में पक्का किधर रहता है? चिंच पोकली में उधर क्या है? मेरे को आज रात किधर छुपके रहना मांगता है उधर ये मुम्किन नहीं क्या कोई लफड़ा किया? अभी नहीं क्या करेगा हाँ लेकिन मर्जी से नहीं मजबूरी से तेरे लफ़डे ने मेरे को लपेट लिया तो ऐसा नहीं होगा मेरे को तेरी बात पर यकीन आ जाना वो वो तागडे इधर नहीं होएंगा उपर से आ गया तो दर्वाजे से नक्की करेंगा वो ना हुआ तो होगा होगा मैं बोली होगा तो होगा चीक है अभी जाता हूँ शुक्रिया बोलके चार बजे से थोड़ा पहले गाईलो की टेक्सी पर जिसे की ड्राइवर की वर्दी पहन के डेविट परदेसी चला रहा था जीद सिंग कांदी वली पहुँचा वहाँ चर्च कहा थी परदेसी पहले से जानता था जीद सिंग चर्च से परे ही उतर गया और पैदल उसकी तरफ बढ़ा चर्च के बाहर फुट पार पर टेहलता जो शक्स उसे दिखाई दिया वो चकोर था चकोर कामरेट का ड्राइवर जो सोमवार रात को उसे बिग बॉस से बुलाने आया था जीद सिंग करीब पहुँचा तो वो दांत निकाल कर हसा काफी पाखंडी है तेरा सहब जीद सिंग अप्रसन भाफ से बोला जब तू इतना भरोसे का है तो उधर ग्रांट रोड पर तेरे को सेर करने क्यूं भेजा तो सब सून लेता तो कौन सी आफ़त आ जाती उसने दांत फिर निकाले अब काम पर कर अपना जीद सिंग डपट कर बोला पहले ये देख चकोर बोला उसने अकबार में से निकाली एक कत्रन जीद सिंग की तरफ बढ़ाई ये क्या है देख जीद सिंग ने कत्रन लेकर उस पर निगाह डाली तो उस पर एक तस्वीर चापी पाई जिसमें माइक्रोफोन पर भाशन देते एक व्यक्ति का चाती से उपर का हिस्सा चपा था कौन है ये मुझे क्यूं दिखा रहा है वही है इसे लिए दिखा रहा हूँ जॉश डेविस हाँ तो बोला ना किसी को तेरे को इसको पहचानने का कोई जरिया मांगता था ये है जरिया थोबरा अच्छी तरह से याद कर और तस्वीर फाड के फैंक जीत सिंग ने वैसा ही किया फिर उसने एक काले कपड़े में लिप्टी गर्न उसे थमाई अब चल तुझे कब्र दिखा के आऊं ये काम एक दिन पहले करने का था अब सूझा क्या जीत सिंग खामोश रहा तो बोला काहे को नहीं साहब को चल पैदल चलते दोनों फ्यूनरल पारलर पर पहुँचे जीत सिंग के पोव निर्देशा नुसार परदेशी उधर पहले ही पहुँचा हुआ था उसने टैक्सी सडक से पार पारलर से थोड़ा परे खड़ी की हुई थी और उसका हुड उठा दिया हुआ था ताकि कोई पैसेंजर उसे कहीं चलने को ना बोलने लगता जीत सिंग और चकोर फ्यूनरल पारलर के कमपाउंड में दाखिल हुए कमपाउंड में कुछ कारे और दो पहिया वहन खड़े थे भीतरी हौल का दर्वाज़ा शीशे का था जिसमेंसे हौल में मौजूद कुछ लोग दिखाई दे रहे थे सबकी दर्वाज़े की तरफ पेट थी और वहां मुकमल खामोशी थी जरूर कोई मुर्दा लाया गया था चकोर ने इमारत के पहलू में इशारा किया जहां पिछवाड़े को जाती एक चौड़ी राहदारी थी वो उधर बढ़े राहदारी के बाएं भाजू में एक कमर तक कुगी और करीने सितराशी जाड़ियों की बार थी जिसके बीच में जाकर पार जाने का रास्ता था जिस पर गोल घूमने वाली चर्की लगी हुई थी दोनों आगे पीछे चलते चर्की में से गुसरे और आगे विशाल कब्रिस्तान में कदम रखा कब्रिस्तान में जगा जगा सरु के, सफेदे के और देवदार के पेड उगे हुए थे और जमीन घास से अटी हुई थी घास में पत्थ्रों से जड़ी कई राधारियां बनी हुई थी इधर चकोर बोला जीत सिंग ने सहमती में सिर हिलाया तभी सूरश की रौशनी मध्धम पढ़ने लगी जीत सिंग ने आसमान की तरफ से रुठाया तो सलेटी रंग के बादल उड़ते पाए कही बारिश ना आ जाए चकोर बोला तो क्या होगा? अरे भिडू, अंधेरा जल्दी हो गया तो तेरे को प्रॉब्लम होगी तो तेरे को क्या? हाँ, मेरे को क्या? दोनों खामोशी से पत्रीली राधारी पर चलने लगे काफी दूर चले आने पर चकोर एक जगा ठिटका वो, उसने आगे एक कबर की तरफ इशारा किया जिसके सिरहाने लाल रंग का पत्थर खड़ेला है वही है हम, क्या हूँ? ठीक से देख ली क्या? पैचान ली ना? हाँ, तू किधर ठेहरेगा? तेरे को क्या मतलब? ठीक है, जाता है मैं तेरे को बाहर छोड़के आता है काहे, मैं रास्ता भटक जाएंगा क्या? मैं, मैं रास्ता भटक जाएंगा तेरे साथ दो बार गुजरने से रास्ता मेरे को ठीक से याद हो जाएंगा चल पन अरे चल ना, क्यों हुज़त करता है इतनी सी बात पर? छीक है, दोनों उसी रास्ते से वापिस सड़क पर लाटे फूट अब यहां से जीत सिंग बोला चकोर सड़क पर एक तरफ चल दिया जीत सिंग उसे तब तक जाता देखता रहा तब जब तक वो निगाहों से ओजल नहीं हो गिया जीत सिंग ने घड़ी देखी तो पाया अभी चार पच्चिसी हुए थे वो टैक्सी की तरफ बढ़ा करीब पहुचा तो परदेसी ने भवे उठा कर उसकी तरफ देखा अभी टैम है जीत सिंग बोला जवाब में परदेसी ने केवल सेहमती में सिर हिलाया जीत सिंग टैक्सी में जा बैठा उसने एक सिगरेट सुलखा लिया और उसके कश लगाता वक्त काटने लगा पौने पांच बजे तक पारलर का कमपाउंड वाहनों से खाली हो गया शव के साथ जो लोग वहां पहुचे थे वो उसे ठिकाने लगा कर वहां से चले गए थे जीत सिंग ने कार में ही अपने कपड़े बिना उतारे उन पर पादरी की पोशाप पहनी हातों में महीन रबड के सर्जिकल गलफ पहने और गन को काले कपड़े में से निकाल कर पोशाप में छुपाया दस्ताने हातों से एक दम चिक्के हुए थे और चमड़ी की ही रंगत के थे इसलिए फासले से नहीं दिखाई देते थे वो टैक्सी में से निकला तो टब से पानी की एक बूंद उसकी नाक पर पड़ी उसने पादरी की वर्दी का हुट अपने सिर के उपर ओड लिया और फ्यूनरल पार्लर की तरफ कदम बढ़ाया आधे रास्ते में ही बूंदा बांदी होने लगी हल्की बारिश से उसे कोई एतरास नहीं था यू रास्ते की हल्चल घट सकती थी वो सुनसान तक हो सकता था वो पार्लर के कमपाउंड में दाखिल हुआ तो वहां उसे देखने वाला कोई नहीं था नीशब चलता वो अपनी रा लगा बूंदा बांदी में ही उसने कब्रिस्तान में कदम रखा और तब तक दो बार टै कर ली हुई राधारी पर आगे बढ़ा उसने कब्र तक पहुँचने की जान बुश कर कोशिश नहीं की वो परे ही ठिटक गया एक पेड की ओट में खड़े होकर उसने घड़ी पर निगार डाली पांच बजने में पांच मिनट अभी इंतिजार आंधी हो या तुफान वो पूरे पांच बजे कब्र पर पहुँचता था और आट दस मिनट वह ठेरता था पांच मिनट से कम तो हरकिस नहीं वो अपने स्थान पर ठिटका खड़ा रहा पूरे पांच बजे उसने आगे कदम बढ़ाया कब्र जब दस गज दूर रह गई तो वो ठिटका कब्र पर उसी क्षन फूल चड़ा कर एक आदमी पीछे हटा था और अब दोनों हाथ बांधे सिल जुकाए प्रातना की मुद्रा में कब्र के सामने खड़ा था उसने रिवॉल्वर वाला हाथ सीधा किया और निशाना साधा माफ करना बात वो होंटों में बुद्बुदाया मेरे तुम्हारे से कोई अदावत नहीं पढ़ मजबूरी है मैं तेरे को नहीं मारेंगा तो कोई मेरे को मारेंगा गाईलों को मारेंगा दो जान के बदले में एक जान का सौदा है बाप माफ करना वो आदमी कब्र के सामने बुद्ध बना खड़ा रह था और उसे बारिश की कोई परवार नहीं जान पड़ती थी जीत सिंग ने बाल-बाल करके ट्रिगर खींचना शुरू किया एका एक वो शक्स जीत सिंग की दिशा में घूमा जीत सिंग ने ट्रिगर पूरा खींचा गण में से गोली निकली एक हलकी सी पिट की आवाज हुई और गोली जाकर उसके माथे में लगी उसके मुँ से कराब भी नहीं निकली उसके गुटने मुड़े और वो मुँ के बल जमीन पर किरा तेरे को दो गोली चलाने का है ताकि पूरी गैरंटी हो कि भीडू मर गया उसने दूसरी गोली नहीं चलाई वो मर चुका था इस बात में उसको कोई शक नहीं था भैसे का भेजा फार्ट देने में समर्थ उस खतरनाग गन की गोली खा कर बला कैसे कोई बच सकता था वो वापिस गूमा तो एका एक उसे अपने दिल की धड़कन रुकती महसूस हुई सामने एक पादरी खड़ा था असली पादरी उम्रदरास असली पादरी जो फटी फटी आँखों से उसकी तरफ देख रहा था उस घड़ी पोड में खाज की तरह बादल फट गए थे और डूपते सूरज की आकरी किड़ने वातावरण को आलोकित करने लगी थी जीत सिंग का गण वाला हाथ उठा उसने गण पादरी की तरफ तानी और ट्रिगर पर उंगली रखी पादरी ने आँखे बंद कर ली और होटों में बुदबुदाया ए परम पिता परमात्मा मैं तेरी शरन में आता हूँ सननाटे में वो शब जीत सिंग को साफ सुनाई दिये उन्होंने उसकी चेतना को बुरी तरह से जग जोरा उसका गण वाला हाथ जुग गया गोली ना चलती पाकर पादरी ने आँखे खोली और सामने निगा दोड़ाई तो उसे गण अपनी और तनी नहीं दिखाई दी आस्मानी बाप पापियों को माफ करता है वो धेमे सु सैयत स्वर में बोला क्योंकि वो नहीं जानते वो क्या करते हैं फिर वो घूमा और जीत सिंग से विप्रे दिशा में चल दिया उसकी चाल ही बता रही थी कि उसे इस बात का कोई अंदेशा नहीं था कि अभी पेट पीछे से गोली चली उसे आकर लगेगी जीत सिंग बुद्ध बना उसे जाता देखता रहा ये तुने क्या किया उसने चौंक कर आवाज के दिशा में देखा चकोर उसके बाजू में खड़ा था तु इधर क्या कर रहा है जीत सिंग कहर भरे स्वन में बोरा अरे फादर डिसूजा तेरे को मर्डर करते देखा तुने उसको एक गवा को चश्मदित गवा को जाने दिया तु उसे जानता है शकल पहचानता है उसी चर्च का पादरी है जिसके सामने तु मेरे को मिला था जो उसने देखा वो तुने भी देखा क्या हाँ क्यूँ? मैं तो तेरे को चलता करकी आया था वापिस क्यूँ लौट आया मेरे को होकम आंखों से देखने का था कि मैं अपना काम किया हाँ अब आके रिपोर्ट किसको देगा कामरेट को या इंस्पेक्टर को तेरे को क्या हे रे तु बहुत मिस्चेक किया जीत सिंग कोई पंगा हुआ तो खाली तेरे को झेलना पड़ेगा मेरा नाम भी जानता है अब गन फैंक और निकल ले अब ही पहने में तेरे को बड़ा साहब के पास भेजने का है जिसको तु सबसे पहले रिपोर्ट करेंगा बड़ा साहब? सबसे बड़ा साहब कौन? जीत सिंग ने खाली हाथ की उंगली आसमान की तरफ उठाई और उसे शूट कर दिया गन फैकने का उसका शुरू से ही कोई इरादा नहीं था बाकी बची चार गोलियों के उसके जहन में कई इस्तिमाल थे वो फ्यूनरल पारलर में पहुँचा वहाँ शीशे के दरवाजे के बाजू में एक कॉल बेल लगी थी जिसके उपर लिखा था रिंग फॉर दर डारेक्टर उसने कॉल बेल बजा दी भीतर हॉल जहां उसने लोगों का जमगट देखा खाली था और दरवाजे के करीब एक बत्ती को छोड़ कर भीतर की तमाम बत्तियां बुचाई जा चुकी थी दोसरी तरफ एक सूट धारी अधेड दुबला पतला व्यक्ति प्रकट हुआ जीत सिंग ने मुस्कुराते हुए अभिवादन में हाथ उठाया उसने मुस्कुराते हुए अभिवादन सुविकार किया और दरवाजा खोला जीत सिंग ने भीतर कदम रखा हलो पधेड व्यक्ति बोला I am funeral director what can I do for you इधर का कारोबार तुम देखता है बीडू वो हड बड़ाया पादरी कैसी जुबान बोल रहा था उसने मन ही मन सोचा और फिर बोला हाँ मैंने कहा ना मैं funeral director एक मुर्दा भट्टी में डालने का है सर आप तो खुदा के बंदे हैं कम से कम आपको तो जाने वाले का जिक्र इज़त से करना चाहिए तब कहीं जाकर जीत सिंग को याद आया कि वो पादरी की पोशाक में था सर सौरी जीत सिंग बोला किधर है dead body उसको funeral के लिए तयार करना होगा कैसे breath up करके ताबूत में लिटाना होगा और नहीं मांगता सर आप वो अभी जैसा है वैसा इच भटी में डालने का है body किधर है इधर ही है कब्रिस्तान में उसको उधर से उठाने का है और भटी में डालने का है कब्रिस्तान में कब्र नहीं खोद डाली कोई जिन्दा था मर गया कैसे बुलिट को body से रोकता था ओ तो ये बात है क्या बात है तुम पादरी नहीं हो तुम पादरी के लिबास में कोई कातिल हो और यूँ अपनी कर्तूद छुपाना चाहते हो अब मगच से काम लिया भिडू यूँ लास जलाना गैर कानूनी है कतल भी गैर कानूनी है पर तुभाव नहीं देंगा तो अभी करेंगा ना किसका जीज सिंग ने पेट पीछे चुपा गन वाला हाथ सामने किया और गन की नाल को उसके माते से सटा दिया क्या वो बोला डारेक्टर के चक्के छूट गए उसने बोलने की कोशिश की तो मुझ से बोल नहीं फूटा ए इलेक्रिक्स फार्निस को वो हकलाता हुआ बोला तद तपाना पड़ता है बहुत टाइम लगता है वो पहले से तपी हुई है जीद सिंग नाल का दबाव बढ़ाता बोला अभी इदर जो लोगों का जमगट था वो इसी काम के वास्ते था क्योंकि कब्रिस्तान का रुख तो उन लोगों ने किया नहीं था बटी तपाने में टैम लगता है तो ठंडी पढ़ने में भी टैम लगता होईगा अभी वो तपी हुई ही होगी खाली तेरे को स्विच को दुबारा से आन करने का है जो बोडी पहले जली उसकी एशिस कलेक्ट करके उसके सगे वालों को देना होता है क्या बोला हिंदुस्तानी में बोल राक हिकटी करके कलश में डालके रिष्टेदारों को सौंपना होता है अभी एक और डेड बोडी बटी में डालने से राक डबल रिष्टेदार खुश सॉलिड बोडी किधर वांदा है लेकिन मैं भटी का स्विच खुद धून लेंगा और खुद चालू कर लेंगा एक सेकिंड में फैसला कर मेरे को उसमें एक मुर्दा जोंपने का है या दो दो एक तयार है दूसरा अभी बनेंगा क क क कौन अरे भिडू तू और कौन नहीं गगोली मत चलाना तो तो जैसा बोलता है मैं करता है बढ़िया जीप सिंग वापिस सड़क पर लोटा उसने परदेशी को एका एका टपके पादरी और चकोर की बाबत बताया चकोर को ठीक हैंडल किया जीते परदेशी चिंतिद भाफ से बोला पन पादरी को छोड़ कर गलती की मैं क्या करता अरे जैसे दो भिडू टपकाए वैसे एक और टपकाता कोई आम आदमी होता तो यही करता फौरण से पहले करता पन वो तो खुदा का बंदा था गले में प्रॉस पर टंगा तेरा इसा मसी लटकाए था और ऐसे करने मरने को तयार खड़े ला था मेरे से गोली चलाते नहीं बना गन वाला हाथ अपने आप ही जुग गया जजबाती होकर गवाद छोड़ दिया जीते मैं सिर पर इस वर्दी का हुट चड़ाए था उमेद नहीं उसने ठीक से मेरी सूरत देखी होगी हाँ उमेद ही कर सकता है तू तो और क्या करूँ पहले तो ये पादरी के चोगे का पीछा छोड़ ओ उसने चोगा उतारा और वहीं करीबी जाड़ियों में फैंक दिया नीचे वो अपने आम कपड़े जीन्स जैकेट और टी शट पहने था एक काम कर एका एक परदेसी बोला क्या उसके चर्च में जा काहे को हर चर्च में एक कनफेशनल होता है क्या होता है कनफेशनल एक ऐसा बूत जिसमें एक तरफ पादरी बैठता है और दूसरी तरफ अपने गुना बक्षवाने का तमनाई भीडू दोनों के बीच में एक ग्रिल होती है जिससे आर पार आवाज जा सकती है पन पादरी भीडू की सूरत नहीं देख सकता आम गिर्जों में कनफेशनल में हाजरी का एक टैम मुकररर होता है पन छोटे गिर्जों में जहाँ ऐसा पापी कभी कभी कोई कोई ही आता है कोई मुकररर टैम नहीं होता उदर एक डोरी लगी होगी जिसे खीचने से चर्च का घंटा बचता है और फिर कन्फेशन सुनने के लिए पादरी बूत के अपने हिस्से में आ जाता है जाके पता कर उधर क्या इंतिजाम है अगर डोरी घंटे वाला इस्तेमाल इंतिजाम हुआ तो तेरा काम अभी भी बन सकता है कैसे? परदेशी ने समझाया जीत सिंग चर्च में पहुँचा वो कन्फेशनल बूत के एक पबलिक वाले हिस्से में दाखिल हुआ डोरी वहां लटक रही थी वहां एक कुर्सी पड़ी थी जिस पर वो बैट गया और फिर उसने डोरी खींची कहीं घंटा बचने की आवास हुई थोड़ी देर बाद उसे करीब आती कदमों की आहट सुनाई थी फिर बूत का परली तरफ का दर्वासा कुला किसी ने उधर भीतर कदम रखा और फिर दर्वासा बंध हुआ गुरेल में से जीत सिंग को अपनी तरह ही एक कुर्सी पर बैठा पादरी दिखाई दिया गुरेल ऐसी थी कि उसमें से उसकी सूरत देखना मोहाल था येस माई सन पादरी की धीर गंभीर आवास आई I am here मैं पापी हूँ जीत सिंग बोला मैंने पाप किया है क्या पाप किया है बोलने से पहले मैं कुछ जानना चाहता हूँ क्या क्या यहां उन्हीं लोगों की सुनी जाती है जो इसाई हो जरूरी नहीं लेकिन जिस धर्म के द्वारे कोई आता है उसमें उसकी आस्ता होना जरूरी होता है तुमारी आस्ता है ना धर्म संग्दुवती की राह होता है इसलिए मेरी हर धर्म में आस्ता है इश्वर एक है उसके रूप अनेक है एक रूप वो है जिसकी मैं इस घड़ी शरन में हूँ क्या शरनागत को शरन मिलेगी मिलेगी मिल चुकी है आगे बढ़ो आगे बढ़ने से पहले अभी मेरा एक और सवाल है वो भी बोलो क्या ये सच है कि यहां आकर मेरे जैसा पापी अधर्मी जो कनफेस करता है उसे सीक्रेट रखा जाता है उस घड़ी जेत सिंग को जो कुछ भी बोल रहा था सब उसको पर्देसी ने रटा कर भेजा था हाँ यहां जो कुछ मैं कहूंगा उसे आप आगे किसी के सामने नहीं दोहराएंगे नहीं हरकिस नहीं कनफेशन को सीक्रेट रखने के लिए मैं वचन बद हूँ यहां मैं जो कुछ सुनता हूँ आश्मानी बाप का दूद अपने वचन से नहीं फिर सकता अब बोलो तुमने क्या पाप किया है मैंने खून किया है क्या खून खून किया है मैंने यू में मर्डर हाँ कब कह आज शाम पांच बजे कबरिस्तान में तुम तुम वो शक्स हो जो हाँ फादर मैं वही शक्स हूँ जिससे आपने अपनी आँखों से खून करते देखा था सन्नाटा च्छा किया फिर एका एक दूसरी तरफ दर्वाजा कुला फर्श पर धम धम करते कदमों की आवास होई वो बोद के जेद सिंग की और के दर्वाजे पर पहुँचा और उसने एक छटके से दर्वाजा खोला खुदा की माट तुम पर फादर गुसे से कामता हुआ बोला बाहर निकलो और निगा से निगा मिला कर मेरे से बात करो जो हुकम फादर जेद सिंग कुर्सी से उठा बाहर निकला और खामोशी से फादर डिसूजा के सामने जा खड़ा हुआ फादर ने सेर से पाउट तक उसे देखा फिर उसकी निगा जेद सिंग के चेहरे पर आकर स्थेर हो गई हिंदू हो वो बोला इंसान हूँ जेद सिंग धीरे से बोला लेकिन कृष्यन नहीं हो कैफोलिक चर्च में खड़े हो कैफोलिक नहीं हो क्या इनसान होना काफी नहीं फादर काफी है लेकिन इनसानों के बनाए ही कुछ काईदे है कुछ दस्तूर है मिरी समझ में नहीं आता कि जो पाप तुमने किया है उसे तुम मेरे से कैसे बक्षवा सकते हो तुमने मेरी आँखों के सामने एक डिफेंस लेस आदमी को पॉइंट ब्लैक शूट कर दिया तुमने घोर पाप किया एक आदमी से तुमने उसकी ऐसी चीज छीन ली जो तुमसे लोटा नहीं सकते सूजा ही कैसे तुम्हें यहां आना अपना वो पाप बक्षवाने के लिए किस सुमिद से आई थे यहां क्या चाहते थे फादर जीत सिंग शांती से बोला जो मैं चाहता था वो मुझे मिल चुका है क्या आपका आश्वासन कि आप मेरा रास फाश नहीं करेंगे जो मैंने कनफेशनल में कहा उसे आगे नहीं दहराने के लिए आप वचन बद है ऐसा खुद आपने कहा बेटा तुमने मेरा बेजा इस्तेमाल किया पादरी आहत भाफ से बोला तुमने खुदा के घर का बेजा इस्तेमाल किया तुमने मुझे ऐसे धरम संकट में डाल दिया है जिससे अब मैं नहीं उबर सकता अब मैं क्या करूँ अपना धरम निभाईए फादर और ये न भूलिये कि एक गोली में आपको भी मार सकता था शायद वही ठीक होता अब मेरे लिए क्या हुक्म है मैं चिंता का बोच यहां से लेकर जाऊं या समझूं कि मेरी चिंता हरन हुई फादर ने तकार उत्तर नहीं दिया जब कोई कनफेशनल में आता है फिर वो बोला तो अपने आपको आस्मानी बाप के हवाले करता है फिर डिसाइपल और गौड भग्त और भगवान एक हो जाते हैं तो दूई का भेट मिट जाता है बगवान भग्त को अपना ही सुरूप मानकर उसके पश्चाताब को स्विकार करता है और उसे माफ करता है लेकिन तुम्हें तो कोई पश्चाताब जान ही नहीं पड़ता तुम तो यहां आए ही चल के मकसद के साथ और काम्याब हुए अपने मकसद में मुझे माफी नहीं चाहिए मैं नरक का केड़ा हूँ और अपने कुकर्मों की वज़ा से नरक का ही भागी बनूँगा मुझे आपका कॉल करार चाहिए कि आप अपनी बात पर खरे उतरेंगे और मेरे रास को रास रखेंगे नाम क्या है तुम्हारा? बदरीनाथ क्या ये तुम्हारा असली नाम है? जीत सिंग जीत विट्री को फता को कहते हैं सिंग शेर को कहते हैं तुम कैसे शेर हो? एक खोन करके क्या जीता तुमने? क्या फते किया? कुछ नहीं तो खोन क्यूं किया? हर भला बुरा काम किसी हासिल के लिए किया जाता है क्या हमेशा अपने हासिल के लिए फादर? ओ, अपनी मरजी से नहीं किया ये काम? नहीं अपनी मरजी से कभी मैने मکھی नहीं मारी क्या किसी ने मजबूर किया? हाँ तो फिर वो तुम्हारे से बड़ा अधर्मी है तो फिर कातिल वो है जिसने अपने हासिल के लिए तुम्हारे हाथ में गन धमा दी। फादर इन बातों से दिल बहलता है मुल्क का काईदा कानून नहीं बदलता मैं कहूं कि जिस आदमी को मैंने मारा वो मौत के ही काबिल था तो क्या मुल्क का काईदा कानून मुझे माफ कर देगा नहीं माफ माफ नहीं करेगा बोलेगा किसी का इंसाफ करना उसे सजा देना का कानून का काम है ठीक तो बोलेगा पन किधर देता है कानून सजा कानून और मुझरिम के बीच दिवार बनकर पैसा खड़ा हो जाता है नेता खड़ा हो जाता है बड़ा वकील खड़ा हो जाता है सजा सिर्फ गरीब को होती है जिसके पास ना पैसा है ना नेता है ना वकील है अदालत में गुनेगार साबित हो जाने पर जिस गुना की गरीब को छे महीने की सजा मिलनी होती है उसके बिना सजा मिले ही वो छे साल जेल में काड़ता है क्यूंकि उसे कोई जमानती नहीं मिला काड़े कानून करीब का गला घूणते हैं और अमीर रुत्मे रसूख वालों की हिफासत करते हैं वैसे ही जैसे तेज हवा दिये को बुछा देती है परनात को और भड़का देती है माई सन मुल्क की बड़ी से बड़ी अदालत से बड़ी एक अदालत और होती है और उसके इंसाफ में खोट नहीं होती धांदली नहीं होती परनुस अदालत का इंसाफ होता दिखाई किसे देता है फादर कतल करने के लिए मुझे जिस शक्स ने मजबूर किया क्या उस पर आस्मानी बाप की अदालत ने बिजली गिरा दी उसके पैरों के नीचे से जमीन धसका दी उसका कलेजा उकर के हाथ में आ गया क्या कुछ नहीं हुआ उसे अभी जाके देखिए किसी बाई की गोद में लेके बैठा होगा तंदूरी चिकन खा रहा होगा और बाटली मार रहा होगा गरीब आदमी को ये जूटी तसली है कि इंसाफ होगा इंसाफ के किये नहीं होता तो भगवान के किये होगा तो वो यहीच सोचता मर जाता है कि अब इंसाफ होगा अब इंसाफ होगा किदर है इंसाफ नहीं है है तो गरीब के लिए नहीं है क्योंकि करप्शन ने ये नारा ही गलत कर दिया है कि भगवान एक है नहीं है भगवान एक अमीरों का भगवान जुदा है और गरीबों का भगवान गरीबों जैसा ही दीन हीन और लाचार है वो ना उसे रोटी दे सकता है ना रोजी दे सकता है और ना जुल्म से बचा सकता है जैसे दो तरह के भगवान हैं, वैसे इच दो तरह के खाइदे कानून लागू हैं इस मुल्क में एक अमीरों के लिए, एक गरीबों के लिए बोलते हैं खुदाने जन्नत बनाई, जहन्नुम बनाया, किस लिए? ताकि जो भला है वो जन्नत में जाए और जो बुरा है वो जहन्नुम में जाए पर ये बात नहीं है उसने जन्नत इसलिए बनाई ताकि अमीरों को उपर पहांच कर कोई पिराबलम ना हो जाए वो खुदा को ये कहकर शर्मिनदा ना करने लगे कि उससे बढ़िया जन्नत तो वो थी जो उन्होंने खुद बना ली थी गरीब का क्या है वो तो पहले से जहन्नुम में है वो एक जहन्नुम से ट्रांसफर होगा और दोसरे जहन्नुम में पहुँच जाएगा बहुत करवाहट है तुमारे मन में, My Son बहुत शिकायते हैं तुम्हें आस्मानी बाप से जो फरेब करता है उससे शिकायत होती ही है फरेब आप खुदा के करीबी हैं चर्च में भाषन करते हैं लोगों को बोलते हैं कि खुदा ने सब इंसान बराबर बनाई है कहां है बराबरी कोई जनम से अंधा है काना है भैंगा है पोलियों का मारा है किसी के भेजा नहीं किसी के दिल नहीं किसी के फेफ़रे नहीं और कोई जनम से राजा है कामदेव का अफ़तार है, शक्ति का प्रतीक है, कुबेर का वारिस है, कोई गटर का कौक्रोच है, कोई राज हनस है, किसी को सुखा टुकडा नसीब नहीं, कोई सोने का निवाला खाता है कोई ठर्ड में फुट पात पर अकड जाता है कोई आस्ट्रेलिया जाता है कोई लू से मर जाता है कोई स्विजर लेंड जाता है कहां है बराबरी आप और चर्च में जाडू लगाने वाला जमादार बराबर है क्या मैं मजलूम और मजबूरन हूँ कतल करने वाला और वो हाकिम जिसने मेरे हाथ में गन थमाई बराबर है क्या जिस मा की बच्ची उसके पेट में मर गई और जो मा कहती है गर में लक्ष्मी पैदा हुई वो बराबर है क्या दारावी के जोंपर पट्टे में हजार गरीब डेंगू से मर गए मालाबार हिल पर एक अमीर को एक मच्चर ने काट खाया तो उसने नौकर की मार मार के चमड़ी उधेर दी क्यूंकि वो उसके बैटरूम में फ्लेट छिड़कना भूल गया ये बराबरी है क्या कहीं बराबरी नहीं कहीं इंसाफ नहीं हर तरफ जुल्म की आंधी चलती है जो गरीब को तिनके की तरह उड़ा कर ले जाती है और समरत को चू कर गुज़र जाती है समरत जमानत होने के इंतजार में दो दिन हवालात में बंद रहे तो इंसाफ की जैजेकार हो जाती है काईदे कानून की वावा हो जाती है विश्व के सबसे बड़े प्रजातंतर के माथे पर तिलक लग जाता है एक बेगुना फांसी पर टांग दिया जाता है तो किसी के कान पर जू नहीं रेंगती कमेटी का कलट किसी से 50 रुपई ले ले तो उसे रिश्वत खोरी का गंभीर अपराधी करार दिया जाता है और 5 साल के लिए जेल में बंद कर दिया जाता है मंतरी अर्बो के घोटाले में शामिल पाया जाता है तो उसकी कुर्सी तक नहीं हिलती बेटा पादरी दबे स्वर में बोला ये यहां करने लायक बाते नहीं तो कहां करने लायक बाते हैं? कहां जाऊं मैं? किसे सुनाऊं? तुम में एक संतब तात्मा हो मैं तुमारे मन की शांती के लिए दूआ करूंगा मुझे आपकी दूआ की नहीं आपके आश्वासन की जरूरत है वो आश्वासन तो तुमने खुदी बोला कि तुम्हें मिल ही चुका है? तस्दीक केजिए मैं तस्दीक करता हूँ मैं तुमारा पाप अपने सिर लेता हूँ मैं आस्वानी बाप से दूआ करता हूँ कि तुमारे कर्म की जो सजा उसने तुम्हें देनी है वो सजा मुझे दे अब जाओ और कभी लौट कर नहीं आना भारी मन और भारी कदमों से जेत सिंग वहां से रुकसत हुआ फादर डिसूजा का आवास चर्च के ही एक बाजू में बने एक छोटे से कॉटेश में था रात दस बचे जब वो सोने की तयारी कर रहा था तो एका एक कॉल बेल बजी उसने खोडोट कर दर्वाजा खोला चौकट पर एक वर्दी धारी पुलिस इंस्पेक्टर खड़ा था पीछे सड़क पर एक पुलिस की जीब खड़ी थी जिसमें दो पुलिस ये बैठे दिखाई दे रहे थे फादर डिसूजा इंस्पेक्टर अदब से बोला येस मैं इंस्पेक्टर शंभर कर लोकल थाने का धाना ध्यक्षूं आपसे दो मिनट बात करना चाहता हूँ पादरी ने सेमती में सेर हिलाया और एक तरफ फटा इंस्पेक्टर भीतर दाखिल हुआ पादरी ने उसे छोटे से ड्राइंग रूम में ले जाकर बिठाया आपको खबर लगी होगी इंस्पेक्टर बोला कि करीबी कबरिस्तान में आग्शाम एक मर्डर हो किया था लगी है मरने वाले का नाम जॉर्ज डेविस था हाली में उसकी मा की मौत होई थी जिसकी कबर पर फूर चड़ाने वो आया था कि किसी ने उसे पॉइंट ब्लैंक शूट कर दिया था पादरी खामोश था इस काम के लिए खास कबरिस्तान किसी ने इसी लिए चुना था क्योंकि बाकी हर जगा वो दो सर्श शस्त्र बॉडी गार्डों के साथ जाता था कबरिस्तान ही एक जगा थी जहां वो बॉडी गार्डों को कबरिस्तान के दर्वाजे पर छोड़ कर अकेला भीतर जाता था पिशले तीन महीने से हर शुक्रवार शाम पांच बजे उसका कब्रिस्तान में आना उसकी स्थापित रूटीन थी जिसकी की कातिल को खबर थी और इसी जानकारी को उसने कैश किया और अपना काम कर डाला ये सब आप मुझे क्यूं बता रहे हैं पादरी बोला वज़ा है यकीन जानिये रापकी इस घड़ी में आपको काम कर डिस्टरब करने नहीं आया आई सी आप कई सालों से इस चर्च के पादरी है और इलाके में बखुबी पहचाने जाते हैं उपर से आपकी पादरी की पोशाक ही आपकी बहुत बड़ी पहचान है जिसकी वज़ा से किसी की तवज्जो आपकी तरफ ना भी जानी हो तो जाती है मेरे को पता लगा था कि आज शाम आप कब्रिस्तान से गुजरे थे परली तरफ से इधर मेरे चर्च वाली सड़क पर आने के लिए वो बहुत शॉर्टकट है इसलिए वहां से मैं अक्सर गुजरता हूँ कई बार तो एक दिन में कई कई बार लेकिन शाम की बाबत आपको कैसे पता लगा कतल एक बड़ा वाक्या होता है इसलिए वह जहां हुआ हो उसके आसपास व्यापक पूश्टाच की जाना पुलिस की रूटीन होती है बात किसी आम आदमी की होती तो किसी ने ध्यान भी ना दिया होता कि कब्रिस्तान में कौन उधर से दाखिल हुआ या कौन इधर से निकला इतिफाक से आपको किसी ने परली तरफ से कब्रिस्तान में दाखिल होते देखा था और किसी और ने इधर से बाहर निकलते देखा था हमने देखा हैं कि जो शॉर्टकर्ट आप इस्तेमाल करते हैं उसी के रास्ते में मरने वाली की मा की कब्र आती है मक्तूल के बॉडी गार्डों का बयान है कि वो उन्हें कब्रिस्तान के इधर के गेट पर छोड़ कर पांच बजे के करीब भीतर गया था और वो दस मिनट में हर हाल में वापिस लौट आता था यूँ कतल का वक्त एन पिन पॉइंट हो जाता है कब्र पर फूल सरीके से चड़ाई गए पाई गए थे इसका मतलब है कि वो निर्विग्न वहां पहुँचा था और पहुँचते ही शूट नहीं कर दिया गया था इस लिहाद से हमारा अंदाजा है कि उसको पांच बज़ कर पांच मिनट पर शूट किया गया था और हमारा दूसरा अंदाजा है कि एन उसी वक्त आप कब्र के करीब से गुजरे थे इससे जो नतीजा हमने निकाला है वो ये है कि आपने ना सिर्फ कातिल को देखा है बलकि उसको कतल को अंजाम देते भी देखा हो सकता है अब बताईए आप इस बारे में क्या कहते हैं क्या आपने कातिल को देखा था क्या आपने उसे गोली चलाते देखा था पादरी ने जवाब नहीं दिया ए आस्मानी बाप ये कैसा इम्तिहान है मैंने तो जिंदगी भर कभी जोट नहीं बोला अब क्या करूँ जवाब दीजिए इंस्पेक्टर बे सब्रेपन से बोला मैं कुछ नहीं जानता अपने स्वर को भरसक संतूलित रखता पादरी बोला फादर आपने मेरा सवाल गौर से नहीं सुना मैंने आपसे ये नहीं पूछा आप क्या जानते हैं मैंने आपसे पूछा है आपने क्या देखा आपने कातिल को देखा क्या या उसे गोली चलाते देखा आपने उसकी सूरत की तरफ तवज़ो दी दी तो क्या आप दुबारा दिखाई देने पर वो सूरत पहचाननेंगे आइम सौरी इंस्पेक्टर मैं इस बारे में आपकी कोई मदद नहीं कर सकता इंस्पेक्टर ने अप अलग पादरी की तरफ देखा पादरी निगाहे चुराने लगा सर इंस्पेक्टर गंभेता से बोला लुक एट मी पादरी ने बड़े यतन से उसकी तरफ देखा आप खुदा के बंदे हैं और खुदा का बंदा खुदा के इलावा किसी से खौफ नहीं खाता फिर आप इतने विचलित क्यूं है मैं तो नहीं हूँ आप हैं और हैं तो कोई वज़ा भी होगी सच बताईए क्या आपको किसी ने धमकाया है क्या कातिल को अंदेशा है कि आप उसकी शिनात कर सकीते हैं इसलिए वो इस बाबत आपको खामोश रहने को मजबूर करने के लिए यहाँ पहुँच गया तो नो कमेंट्स ऐसा है तो साफ बोलिए वो चुटकियों में गिरफतार होगा मुझे इस बारे में कुछ नहीं कहना फादर आपका रवय्या मुझे हैरानी में डाल रहा है आप ही की कम्यूनिटी के एक व्यक्ति का ऐसी बेरहमी से तब कतल हुआ जब वो बिचारा कब्रिस्तान में अपनी मा की कब्र पर फूल चड़ा रहा था क्या आप नहीं चाहते कि उस शक्स का कातिल गिरफतार हो मैं जरूर चाहता हूँ लेकिन इस सिलसिले में मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता कर नहीं सकते या करना नहीं चाहते नो कॉमेंट्स ओके मदद ना कीचिए आप खुदा के बंदे हैं आपके मन में बहुत दया भाव है आप सब का भला चाहते हैं कातिल का भी लेकिन एक सिंपल सवाल का सिंपल जवाब तो आप फिर भी दे सकते हैं सिर्फ हा या ना में जवाब दीजिए आप कमाल है, कातिल क्या कोई आपका सगे वाला है? कोई ऐसा शक्त से जिसके पकड़े जाने से आपको दुख होगा? नो कोमेंट्स मुझे आपकी हर जबरदस्ती कुबूल होगी, लेकिन, लेकिन क्या? हाथ फिर भी कुछ नहीं आएगा, इंस्पेक्टर मूब आए पादरी की तरफ देखता रहा, अब आप जा सकते हैं, या मुझे भी साथ ले जा सकते हैं, इंस्पेक्टर ने असहाए भाव से गर्दन हिल और फिर उट खड़ा हुआ, फादर यूर कंड़क्ट इस बियोंड माई कॉम्प्रिहेंशन, वो बोला, पादरी खामोश रहा, ओके, आई विल से यू अगेन, यू विल वेस्ट यूर टाइंग, इंस्पेक्टर चला गया, दोस्तों इसी के साथ इस कहानी को यहीं पॉस देते हैं, इसका लास पार्ट बहुत जल्दी अप्लोड हो जाएगा, आपको वीडियो पसंद आए, तो लाइक और शेयर जरूर करें, कॉमेंट करें, आपको कहानी कैसी लगी, चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का बहुत सारा ख याल रखें, थांक यू